भजन सहिंता कुल भजन एक सो पचास भजन एक कुल पद छे क्या ही धन्या है वे पुरिश जो दुष्टों की युक्ति पर नहीं चलता और ना पापियों के मार्ग में खड़ा होता और ना ठठठा करने वालों की मंडली में बैठता है प्रन्तु वे तो यहोवा की विवस्था से प्रसन रहता और उसकी विवस्था पर रात दिन ध्यान करता रहता है वे उस व्रिक्ष के समान है जो बहती नालियों के किनारे लगाया गया है और अपनी रितू में फलता है और जिसके पत्ते कभी मुर्जाते नहीं इसलिए जो कुछ वे पुरुष करे वे सफल होता है दुष्ट लोग ऐसे नहीं होते वे उस भूती के समान होते हैं जो पवन से उड़ाई जाती है इस कारण दुष्ट लोग अदालत में स्थिर ना रह सकेंगे और ना पापी धर्मियों की मंडली में ठहरेंगे क्योंकि यहोवा धर्मियों का मार्क जानता है प्रन्तु दुष्टों का मार्क नाश हो जाएगा जाती-जाती के लोग क्यों हुलड मचाते हैं और देश-देश के लोग व्यर्थ बाते क्यों सोच रहे हैं यहोवा के और उसके अभिशिक्त के विरुद पृत्वी के राजा मिलकर और हाकिम आपस में समती करके कहते हैं कि आओ हम उनके बंधन तोड़ डालें और उनकी रस्यों को अपने उपर से उतार फिंके वे जो स्वर्ग में विराजमान है हसेगा प्रभू उनको ठटों में उड़ाएगा तब वे उनसे क्रोध करके बातें करेगा और क्रोध में कहकर उन्हें घबरा देगा कि मैं तो अपने ठहराए हुए राजा को अपने पवित्र परवत सियोन की राजगदी पर बैठा चुका हूँ मैं उस वचन का प्रचार करूँगा जो यहोवा ने मुझसे कहा तू मेरा पुत्र है आज तू मुझसे उत्पन हुआ मुझसे मांग और मैं जाती-जाती के लोगों को तेरी संपत्ती होने के लिए और दूर-दूर के देशों को तेरी निजभूमी बनने के लिए दे दूँगा तू उन्हें लोहे के डंडे से टुकड़े टुकड़े करेगा तू कुमहार के बरतन की नाई उन्हें चकना चूर कर डालेगा इसलिए अब हे राजाओ बुद्धिमान बनो हे पृत्वी के नियाईो यह उपदेश ग्रहन करो दरते हुए यहोवा की उपास्ता करो और कामते हुए मगन हो पुत्र को चूमो ऐसा नहो कि वे क्रोध करे और तुम मार घही में नाश हो जाओ क्योंकि शन भर में उसका क्रोध भड़कने को है धन्य है वे जिनका भरोसा उस पर है भजन तीन कुलपद आठ हे यहोवा मेरे सताने वाले कितने बढ़ गए हैं वे जो मेरे विरुद उठते हैं बहुत हैं बहुत से मेरे प्रान के विशे में कहते हैं कि उसका बचाव परमेश्वर की ओर से नहीं हो सकता परंतु हे यहोवा तू तो मेरे चारों और मेरी ढाल है तू मेरी महिमा और मेरे मस्तिश्क का उंचा करने वाला है मैं उंचे शब्द से यहोवा को पुकारता हूँ और वे अपने पवित्र परवत पर से मुझे उत्तर देता है मैं लेट कर सो गया फिर जाग उठा क्योंकि यहोवा मुझे संभालता है मैं उन दस हजार मनुश्यों से नहीं डरता जो मेरे विरुद्चारों और पांती बांदे खड़े हैं हे यहोवा हे मेरे परमेश्वर मुझे बचा ले क्योंकि तूने मेरे सब शत्रों के जबड़ों पर मारा है और तूने दुष्टों के दान तोड़ डाले हैं उध्धार यहोवा ही की और से होता है हे यहोवा तेरी आशीश तेरी प्रजा पर हो भजन चार कुलपद आठ हे मेरे धर्मे परमेश्वर जब मैं पुकारूं तब तू मुझे उत्तर दे जब मैं सकेती में पड़ा तब तूने मुझे विस्तार दिया मुझे पर अनुग्रह कर और मेरी प्रात्ना सुन ले हे मनुश्यों के पुत्रों कब तक मेरी महिमा के बदले अनादर होता रहेगा तुम कब तक वेर्थ बातों से प्रिती रखोगे और जूटी युक्ती की खोज में रहोगे यह जान रखो कि यहोवा ने भक्त को अपने लिए अलग कर रखा है जब मैं यहोवा को पुकारूंगा तब वे सुन लेगा कामते रहो और पाप मत करो अपने अपने भी छोने पर मन ही मन सोचो और चुपचाप रहो धर्म के बलिदान चड़ाओ और यहोवा पर भरोसा रखो बहुत से हैं जो कहते हैं कि कौन हमको कुछ भलाई दिखाएगा हे यहोवा तु अपने मुक का प्रकाश हम पर चमका तुने मेरे मन में उससे कहीं अधिक आनन्द भर दिया है जो उनको अन और दाकमदू की बढ़ती से होती थी मैं शान्ती से लेट जाऊँगा और सो जाऊँगा क्योंकि हे यहोवा केवल तु ही मुझको एकांत में निश्चिन्त रहने देता है भजन पांच कुलपद बारा हे यहोवा मेरे वच्चनों पर कान लगा मेरे ध्यान करने की और मन लगा हे मेरे राजा हे मेरे परमेश्वर मेरी दोहाई पर ध्यान दे क्योंकि मैं तुझी से प्रात्ना करता हूँ हे यहोवा भोर को मेरी वानी तुझे सुनाई देगी मैं भोर को प्रात्ना करके तेरी बाट चोहूंगा क्योंकि तू ऐसा इश्वर नहीं जो दुश्टता से प्रसन हो बुराई तेरे साथ नहीं रह सकती घमंडी तेरे समुग खड़े होने ना पाएंगे तुझे सब अनर्थकारियों से घ्रिना है तु उनको जो जूट बोलते हैं नाश करेगा यहोवा तो हत्यारे और छली मनुश्य से घ्रिना करता है प्रन्तु मैं तो तेरी अपार करुणा के कारण तेरे भवन में आऊंगा मैं तेरा भई मानकर तेरे पवित्र मंदिर की ओर दन्वत करूंगा हे यहोवा मेरे शत्रों के कारण अपने धर्म के मार्ग में मेरी अगवाई कर मेरे आगे आगे अपने सीधे मार्ग को दिखा क्योंकि उनके मूँ में कोई सच्चाई नहीं उनके मन में निरी दुष्टता है उनका गला खुली हुई कबर है वे अपनी जीब से चिकनी चुपड़ी बातें करते हैं हे परमेश्वर तू उनको दोशी ठहरा वे अपनी ही युक्तियों से आप ही गिर जाए उनको उनके अपराधों की अधिकाई की कारण निकाल बाहर कर क्योंकि उन्होंने तुझ से बलवा किया है प्रन्तु जितने तुझ पर भरोसा रखते हैं वे सब आनंद करें वे सर्वदा उन्चे स्वर से गाते रहें क्योंकि तू उनकी रक्षा करता है और जो तेरे नाम के प्रेमी हैं तुझ में प्रफुलित हो क्योंकि तू धर्मी को आशीश देगा हे यहुवा तू उसको अपने अनुग्रय रूपी ढाल से घेरे रहेगा भजन छे कुलपद दस हे यहुवा तू मुझे अपने क्रोध में ना डाट और ना जुझलाहट में मुझे ताड़ना दे हे यहुवा मुझ पर अनुग्रह कर क्योंकि मैं कुमला गया हूं हे यहुवा मुझे चंगा कर क्योंकि मेरी हडियों में बेचैनी है मेरा प्रान भी बहुत खेदित है और तू हे यहुवा कब तक लाटा हे यहुआ और मेरे प्रान बचा अपनी करुणा के निमित मेरा उधार कर क्योंकि मृत्यों के बाद तेरा समर्ण नहीं होता अधलोक में कौन तेरा धन्यवात करेगा मैं कराते कराते ठक गया मैं अपनी खाट आसूं से भी गोता हूँ प्रती रात मेरा बिचोना भीगता है मेरी आँखें शोक से बैठी जाती है और मेरे सब सताने वालों के कारण वे धुंदला गई है हे सब अनर्थकारियों मेरे पास से दूर हो क्योंकि यहोवा ने मेरे रोने का शब्द सुन लिया है यहोवा ने मेरा गिड़गिडाना सुना है यहोवा मेरी प्रातना को ग्रहन भी करेगा मेरे सब शत्रू लज्जित होंगे और बहुत ही घबराएंगे वे लोट जाएंगे और एका एक लज्जित होंगे भजन साथ कुलपद सत्रा हे मेरे परमेश्वर यहोवा मेरा भरोसा तुझ पर है सब पीछा करने वालों से मुझे बचा और चुटकारा दे ऐसा नहो कि वे मुझे को सींगी नाइ फाड़ कर टुक्डे टुक्डे कर डाले और कोई मेरे छुडाने वाला ना हो हे मेरे परमेश्वर यहोवा यदि मैंने यह किया हो यदि मेरे हाथों से कुटल काम हुआ हो यदि मैंने अपने मेल रखने वालों से भलाई के बदले बुराई की हो वरन मैंने उसको जो अकारण मेरा बैरी था बचाया है तो शत्रू मेरे प्रान का पीछा करके मुझे आपकड़े वरन मेरे प्रान को भूमी पर रौन दे और मेरी महमा को मिट्टी में मिला दे ए यहोवा क्रोध करके उठ मेरे क्रोध भरे स्थाने वालों के विरुद तू खड़ा हो जा मेरे लिए जाग तूने न्याय की आग्या तो दे दी है देश-देश के लोगों की मंडली तेरे चारो और हो और तू उनके उपर से होकर उचे स्थानों पर लाट जा यहोवा समाज समाज का न्याय करता है यहोवा मेरे धर्म और खराई के अनुसार मेरा न्याय चुका दे भला हो कि दुष्टों की बुराई का अंत हो जाए यहोवा समाज समाज का न्याय करता है यहोवा मेरे धर्म और खराई के अनुसार मेरा न्याय चुका दे भला हो कि दुष्टों की बुराई का अंत हो जाए प्रंतु धर्म को तुस्थेर कर क्योंकि धर्मी परमेश्वर मन और मर्म का ग्याता है मेरी ढाल परमेश्वर के हाथ में है वे सीधे मनवालों को बचाता है परमेश्वर धर्मी और न्याई है वरन ऐसा इश्वर है जो प्रती दिन क्रोध करता है यदि मनुश्य ना फिरे तो वे अपनी तलवार पर सान चड़ाएगा वे अपना धनुश चड़ाकर तीर संधान चुका है और उस मनिश्य के लिए उसने मृत्यू के हथ्यार तैयार कर लिए है वे अपने तीरों को अगनी बान बनाता है देख दुष्ट को अनर्थ काम की पिड़ाएं हो रही है उसको उतपात का गर्भ है और उससे जूट उतपन हुआ उसने गढ़ा खोदकर उसे गहरा किया और जो खाई उसने बनाई थी उसमें वे आप ही गिरा उसका उतपात पलट कर उसी के सिर पर पड़ेगा और उसका उबद्रप उसी के माथे पर पड़ेगा मैं यहोवा के धर्म के अनुसार उसका धन्यवाद करूँगा और प्रमपरधान यहोवा के नाम का भजन गाऊँगा भजन आठ कुल पद नौ हे यहोवा हमारे प्रभु तेरा नाम सारी प्रिथ्वी पर क्या ही प्रताप मैं है तुने अपना विभव स्वर्ग पर दिखाया है तुने अपने बैरियों के कारण बच्चों और दूद पियाऊं के द्वारा सामर्थ की नेव डाली है ताकि तू शत्रू और पल्टा लेने वालों को रोक रखे जब मैं आकाश को जो तेरे हाथों का कार्य है और चंद्रमा और तारागन को जो तूने नियुक्त किये हैं देखता हूँ तो फिर मनुश्य क्या है कि तू उसका समर्ण रखे और आदमी क्या है कि तू उसकी सुधी ले क्योंकि तू ने उसको परमेश्वर से थोड़ा ही कम बनाया है और महिमा और प्रताप का मुकट उसके सिर पर रखा है तू ने उसे अपने हाथों के कारें पर प्रभुता दी है तू ने उसके पाम तले सब कुछ कर दिया है सब भेड बक्री और गाए बैल और जितने वनपशू है आकाश के पक्षी और समुंदर की मचलिया और जितने जीव जन्तू समुंदरों में चलते फिरते हैं हे यहोवा हे हमारे प्रभु तेरा नाम सारी प्रिथ्वी पर क्या ही प्रताप मैं है भजन नौ कुलपद 20 हे यहोवा प्रमेश्वर मैं अपने पूर्ण मन से तेरा धन्यवाद करूँगा मैं तेरे सब आश्चरे कर्मों का वर्णन करूँगा मैं तेरे कारण आनंदित और प्रफुलित होँगा हे परंपरधान मैं तेरे नाम का भजन गाऊँगा जब मेरे शत्रू पीछे हटते हैं तो वे तेरे सामने से ठोकर खाकर नाश होते हैं क्योंकि तूने मेरा न्याए और मुकदमा चुकाया है तूने सिहासन पर विराजमान होकर धर्म से न्याए किया तूने अन्यजातियों को जिड़का और दुष्ट को नाश किया है तूने उनका नाम अनंत काल के लिए मिटा दिया है शत्रू जो हैं वे मर गए वे अनंत काल के लिए उजड़ गए हैं और जिन नंगरों को तूने ढ़ा दिया उनका नामवा निशान भी मिट गया है प्रन्तु यहोवा सदैव सिहासन पर विराजमान है उसने अपना सिहासन नयाय के लिए सिद्ध किया है और वे आप ही जगत का नयाय धरम से करेगा वे देश-देश के लोगों का मुकदमा खराई से निपटाएगा यहोवा पिसे हुओं के लिए उंचा गड़ ठहरा है वे संकट के समय के लिए भी उंचा गड़ ठहरेगा और तेरे नाम के जानने वाले तुझ पर भरोसा रखेंगे क्योंकि है यहोवा तुने अपने घोजियों को त्याग नहीं दिया यहोवा जो सियोन में विराजमान है उसका भजन गाओ जाती जाती के लोगों के बीच में उसके महा कर्मों का प्राचार करो क्योंकि खून का पल्टा लेने वाला उनको समर्ण करता है वे दीन लोगों की दुहाई को नहीं भूलता इह यहोवा मुझे पर अनुग्रै कर तु जो मुझे मृत्यू के फाटकों के पास से उठाता है मेरे दुख को देख जो मेरे बैरी मुझे दे रहे हैं ताकि मैं सियोन के फाटकों के पास तेरे सब गुणों का वर्णन करूँ और तेरे किये हुए उद्धार से मगन हो अन्य जाती वालों ने जो गढ़ा खोदा था उसी मेवे आप किर पड़े जो जाल उन्होंने लगाया था उसमें उन्ही का पाम फस गया यहवा ने अपने को प्रगट किया उसने न्याय किया है दुष्ट अपने किये हुए कामों में फस जाता है दुष्ट अधलोग में लौट जाएंगे तथा वे सब जातियां भी जो परमेश्वर को भूल जाती ह क्योंकि दरिद्र लोग अनंतकाल तक बिसरे हुए ना रहेंगे और ना तो नम्र लोगों की आशा सरवदा के लिए नाश होगी उट, हे परमेश्वर, मनुष्य प्रबल ना होने पाए जातियों का न्याए तेरे समुक किया जाए हे परमेश्वर, उनको भय दिला, जातियां अपने को मनुष्य मात्र ही जाने हे यहोवा, तू क्यों दूर खड़ा रहता है, संकट के समय में क्यों छिपा रहता है दुष्टों के अहंकार के कारण दीन मनुष्य खदेड़े जाते हैं, वे अपनी ही निकाली हुई में फस जाते हैं क्योंकि दुष्ट अपनी अभिलाशा पर घमंड करता है, और लोभी परमेश्वर को उक्तियाग देता है और उसका तिरसकार करता है दुष्ट अपने अभिमान के कारण कहता है कि वह लेखा नहीं लेने का उसका पूरा विचार यही है कि कोई परमेश्वर है ही नहीं वह अपने मार्क पर द्रिड़ता से बना रहता है तेरे न्याय की विचार ऐसे उंचे पर होते हैं कि उसकी दृष्टी वहां तक नहीं पहुँचती जितने उसके विरोधी हैं उन पर वे फुंकारता है वे अपने मन में कहता है कि मैं कभी टलने का नहीं मैं पीडी से पीडी तक दुख से बचा रहूंगा उसका मूँ शाप और छल और अंधेर से भरा है उत्पात और अनर्थ की बातें उसके मुह में हैं वे गावों के घातों में बैठा रहता है और गुप्त स्थानों में निर्दोश को घात करता है उसकी आँखे लाचार की घात में लगी रहती है जैसा सी अपनी जाड़ी में वैसा ही वे भी चिपकर घात में बैठा करता है वे दीन को अपने जाल में फंजा कर घसी टलाता है तब उसे पकड़ लेता है वे जुक जाता है और वे दबक कर बैठता है और लाचार लोग उसके महाबली हाथों से पटके जाते है वे अपने मन में सोचता है कि ईश्वर भूल गया वे अपना मूँ छिपाता है वे कभी नहीं देखेगा उठ हे यहुवा हे ईश्वर अपना हाथ बढ़ा और दीनों को ना भूल परमेश्वर को दुष्ट क्यों तुछ जानता है और अपने मन में कहता है कि तू लेखा ना लेगा तूने देख लिया है क्योंकि तू उतपात और कलपाने पर दृष्टी रखता है ताकि उसका पलटा अपने हाथ में रखे लाचार अपने को तेरे हाथ में सौपता है अनाथों का तू ही सहायक रहा है दुष्ट की भुजा को तोड़ डाल और दुर्जन की दुष्टता को धून धून कर निकाल जब तक कि सब उसमें से दूर ना हो जाए यहोवा अनंतकाल के लिए महराज है उसके देश में से अन्य जाती लोग नाश हो गए है हे यहोवा तूने नम्र लोगों की अभिलाशा सुनी है तू उनका मन तैयार करेगा तू कान लगा कर सुनेगा कि अनाथ और पिसे हुए का नयाय करे ताकि मनिश्य जो मिट्टी से बना है फिर भय दिखाने ना पाए भजन ग्यारा कुलपद साथ मेरा भरोसा परमेश्वर पर है तुम क्यों कर मेरे प्रांच से कहते हो कि पक्षी किनाई अपने पहाड पर उड़ जा क्योंकि देखो दुष्ट अपना धनुष चड़ाते हैं और अपना तीर धनुष की डोरी पर रखते हैं कि सीधे मनवालों पर अंध्यारे में तीर चलाएं यदि नेवे ढादी जाएं तो धर्मी क्या कर सकता है परमेश्वर अपने पवित्र भवन में है परमेश्वर का सिहासन स्वर्ग में है उसकी आखे मनुष्य की संतान को नित देखती रहती है और उसकी पलके उनको जाचती है यहोवा धर्मी को परकता है परंतु वे उनसे जो दुष्ट है और उपद्रव से प्रिती रखते है अपनी आत्मा में घ्रेणा करता है वे दुष्टों पर फंदे बरसाएगा आक और कंधक और प्रचन लू उनके कटोरों में बांट दी जाएगी क्योंकि यहोवा धर्मी है वे धर्म ही के कामों से प्रसन रहता है धर्मी जन उसका दर्शन पाएगे भजन बारा कुलपद आठ ये परमेश्वर बचा ले क्योंकि एक भी भक्त नहीं रहा मनुष्यों में से विश्वास योग्यों लोग मर मिटे हैं उन में से प्रतेक अपने पडोसी से जूटी बाते कहता है वे चापलूसी के हूटों से दो रंगी बाते करते हैं प्रभू सब चापलूस होटों को और उस जीब को जिससे बड़ा बोल निकलता है काट डालेगा वे कहते हैं कि हम अपनी जीब ही से जीतेंगे हमारे हूट हमारे ही वश्च में है हमारा प्रभू कौन है दीन लोगों के लुट जाने और दरिद्रों के कराहने के कारण परमेश्वर कहता है अब मैं उठूंगा जिस पर वे फुंकारते हैं उसे मैं चैन विश्राम दूंगा परमेश्वर का वचन पवित्र है उस चांदी के समान जो भटी में मिट्टी पर ताई जाती जो भटी में मिट्टी पर ताई गई और साथ बार निर्मल की गई हो तू ही है परमेश्वर उनकी रक्षा करेगा उनको इस काल के लोगों से सर्वदा के लिए बचाए रखेगा जब मनुष्य में नीचपन का आदर होता है तब दुष्ट लोग चारों और अकड़ते फिरते हैं भजन तेरा कुलपत छे हे परमेश्वर तू कब तक क्या सदैप मुझे भूला रहेगा तू कब तक अपना मुखड़ा मुझ से चिपाये रहेगा मैं तक अपने मन ही मन में जुक्तियां करता रहूं और दिन भर अपने हिर्दे में दुखित रहा करूं कब तक मेरा शत्रू मुझे पर प्रबल रहेगा है मेरे परमेश्वर यहोवा मेरी ओर ध्यान दे और मुझे उत्तर दे मेरी आँखों में ज्योती आने दे नहीं तो मुझे मृत्यू की नीद आ जाएगी ऐसा नहो कि मेरा शत्रू कहे कि मैं उस पर प्रबल हो गया और ऐसा नहो कि जब मैं डगमगाने लगूं तो मेरे शत्रू मगन हो परन्तु मैंने तो तेरी करुणा पर भरोसा रखा है मेरा हिर्दे तेरे उध्धार से मगन होगा मैं परमेश्वर के नाम का भजन गाऊंगा क्योंकि उसने मेरी भलाई की है भजन चौदा कुलपद साथ मूर्ख ने अपने मन में कहा है कोई परमेश्वर है ही नहीं वे बिगड़ गए उन्होंने घिनाने काम किये हैं कोई सुकर्मी नहीं परमेश्वर ने स्वर्ग में से मनुष्यों पर द्रिष्टी की है कि देखे कि कोई बुद्धिमान कोई परमेश्वर का खोजी है या नहीं वे सब के सब भटक गए वे सब भरष्ट हो गए कोई सुकर्मी नहीं एक भी नहीं क्या किसी अनर्थकारी को कुछ भी ग्यान नहीं रहता जो मेरे लोगों को ऐसे खा जाते हैं जैसे रोटी और परमेश्वर का नाम नहीं लेते वहाँ उन पर भाय छा गया क्योंकि परमेश्वर धर्मी लोगों के बीच में निरंतर रहता है तुम तो दीन की युक्ती की हसी उड़ाते हो इसलिए कि यहोवा उसका शरंस्थान है भला हो कि इस्राइल का उद्धार सियोन से प्रगट होता जब यहोवा अपनी प्रजा को दासत्व से लटा ले आएगा तब याकूब मग्न और इस्राइल आनन्दित होगा भजन पंद्रा कुलपद पांच हे परमेश्वर तेरे तंबू में कौन रहेगा तेरे पवित्र परवत पर कौन बसने पाएगा वह जो खुराई से चलता और धर्म के काम करता है और हिर्दे से सच बोलता है जो अपनी जीब से निंदा नहीं करता और ना अपने मित्र की बुराई करता और ना अपने पडोसी की निंदा सुनता है वह जिसकी दृष्टी में निकम्मा मनुश्यत तुछ है और जो यहोवा के डरवईयों का आदर करता है जो शप्त खाकर बदलता नहीं चाहे हानी उठानी पड़े जो अपना रुप्या ब्याज पर नहीं देता और निर्दोश की हानी करने के लिए घूस नहीं लेता है जो कोई ऐसी चाल चलता है वह कभी ना डगमागाएगा भजन सोला कुलपद दस हे ईश्वर मेरी रक्षा कर क्योंकि मैं तेरा ही शरनागत हूँ मैंने परमेश्वर से कहा है कि तू ही मेरा प्रभू है तेरे सिवाई मेरी भलाई कहीं नहीं पृत्वी पर जो पवित्र लोग है वे ही आदर के योग्य है और उन्हीं से मैं प्रसन रहता हूँ जो पराई देवता के पीछे भागते हैं उनका दुख बढ़ जाएगा मैं उनके लहू वाले तपावन नहीं तपाऊंगा और उनका नाम अपने होटों से नहीं लूँगा यहोवा मेरा भाग और मेरे कटोरे का हिस्सा है मेरे बांट को तु स्थिर रखता है मेरे लिए माप की डोरी मन भावने स्थान में पड़ी और मेरा भाग मन भावना है मैं यहोवा को धन्य कहता हूँ क्योंकि उसने मुझे सम्मत्ती दी है परन मेरा मन भी रात में मुझे शिक्षा देता है मैंने यहोवा को निरंतर अपने समुख रखा है इसलिए कि वे मेरे दाने हाथ रहता है मैं कभी न डगमगाऊंगा इस कारण मेरा हिर्दे आनंदित और मेरी आत्मा मगन हुई मेरा शरीर भी चैन से रहेगा क्योंकि तू मेरे प्रान को अधलोक में न छोड़ेगा ना अपने पवित्र भक्त को सरने देगा तू मुझे जीवन का रास्ता दिखाएगा तेरे निकट आनंद की भरपूरी है तेरे दाने हाथ में सुक सर्वदा बना रहता है भजन सत्रा कुलपद पंद्रा हे यहोवा परमेश्वर सच्चाई के वचन सुन मेरी पुकार की ओर ध्यान दे मेरी प्रात्ना की ओर जो निश्कप्ट मूझ से निकलती है कान लगा मेरे मुकदमे का निर्ने तेरे समुख हो तेरी आँखे न्याय पर लगी रहें तूने मेरे हिर्दे को जाचा है तूने रात को मेरी देख भाल की तूने मुझे परखा प्रंतु कुछ भी खोटा पन नहीं पाया मैंने ठान लिया है कि मेरे मुझ से अब रात की बाद नहीं निकलेगी मानवी कामों में मैं तेरे मूग के वचन के द्वारा क्रूरों की सी चाल से अपने को बचाए रहा मेरे पाउं तेरे पथों में स्थर रहे फिसले नहीं है इश्वर मैंने तुझ से प्रातना की है क्योंकि तू मुझे उत्तर देगा अपना कान मेरी और लगाकर मेरी विंती सुन ले तू जो अपने दाने हाथ के द्वारा अपने शर्णागतों को उनके विरोधियों से बचाता है अपनी अद्भूत करूना दिखा अपने आँखों की पुतली की नाई सुरक्षित रख अपने पंखों के तले मुझे चिपा रख उन दुष्टों से जो मुझे पर अत्याचार करते हैं मेरे प्राण के शत्रों से जो मुझे घेरे हुए हैं उन्होंने अपने हिर्दों को कठोर किया है उनके मुँ से घमंड की वाते निकलती हैं उन्होंने पगपग पर हमको घेरा है वे हमको भूमी पर पटक देने के लिए घात लगाए हुए हैं वे उस सीख की नाई है जो अपने शिकार की लालसा करता है और जवान सीख की नाई घात लगाने के स्थानों में बैठा रहता है उठ हे यहोवा उसका सामना कर और उसे ले अपना हाथ बढ़ा कर हे यहोवा मुझे मनुश्यों से बचा अर्थात संसारी मनुश्यों से जिनका भाग इसी जीवन में है और जिनका पेट तु अपने भंडार से भरता है वे बाल बच्चों से संतुष्ठ है और शेष संपत्ति अपने बच्चों के लिए छोड़ हो जाते हैं परन्तु मैं तो धर्मी होकर तेरे मुख का दर्शन करूँगा जब मैं जागूँगा तब तेरे स्वरूप से संतुष्ठ हूँगा भजन अठारा कुलपद पचास हे परमेश्वर हे मेरे बल मैं तुझ से प्रेम करता हूँ यहोवा मेरी चटान और मेरा गड़ और मेरा छुडाने वाला है मेरा ईश्वर मेरी चटान है जिसका मैं शर्नागत हूँ वै मेरी ढाल और मेरी मुक्ती का सिंग और मेरा उंचा गड़ है मैं यहोवा को जो स्टूती के योग्य है पुकारूँगा इस प्रकार मैं अपने श्यत्रों से बचाया जाऊंगा मृत्यू की रस्यों से मैं चारो और घिर गया हूं और अधरम की बार्ड ने मुझे को भैबीत कर दिया पाताल की रस्यां मेरे चारो और थी और मृत्यू की फंदे मुझे पर आय थे अपने संकत में मैंने यहोवा परमेश्वर को पुकारा मैंने अपने परमेश्वर की दोहाई दी और उसने अपने मंदिर में से मेरी बाते सुनी और मेरी दोहाई उसके पास पहुंचकर उसके कानों में पड़ी तब पृत्वी हिल गई और काम पुठी और पहाडों की नेवे कमपित होकर हिल गई क्योंकि वे अतिक रोधित हुआ था उसके नथनों से धुआ निकला और उसके मूँ से आग निकल कर भस्म करने लगी जिससे कोईले दहक उठे और वे स्वर्ग को नीचे जुका कर उतर आया उसके पावों तले गोर अंधकार था और वे करूब पर सवार होकर उड़ा वरण पवन के पंखो पर सवारी करके वेग से उड़ा उसने अंध्यारे को अपने छिपने का स्थान और अपने चारों ओर मेखों के अंधकार और आकाश की काली घटाओं का मंडब बनाया उसकी उपस्तिती की जलक से उसकी काली घटाओं फट गए ओले और अंगारे तब यहोवा आकाश में गरजा और परंपरधार ने अपनी वानी सुनाई ओले और अंगारे उसने अपने तीर चला चला कर उनको तितर बितर किया वरन बिजलियां गिरा गिरा कर उनको परास्त किया तब जल के नाले देख पड़े और जगत की नेवे प्रगट हुई यह तो हे यहुआ तेरी दांट से और तेरे नत्रों की सास की जोग से हुआ उसने उपर से हाथ बढ़ा कर मुझे थाम लिया और गहरे जल में से खीच लिया उसने मेरे बलवंथ शत्रू से और उन से जो मुझे से घ्रेना करते थे मुझे छुडाया क्योंकि वे अधिक सामर्थी थे मेरी विपत्ती के दिन वे मुझे पर आ पड़े परंतु यहोवा मेरा आश्रेय था और उसने मुझे निकाल कर चौड़े स्थान में पहुँचाया उसने मुझे को छुडाया क्योंकि वे मुझे से प्रसंद था यहोवा ने मुझे से मेरे धर्म के अनुसार विवार किया और मेरे हाथों की शुड़ता के अनुसार उसने मुझे बदला दिया क्योंकि मैं यहोवा के मारगों पर चलता रहा और दुश्टता के कारण अपने परमेश्वर से दूर ना हुआ क्योंकि उसके सारे निर्णे मेरे समुक बने रहे और मैंने उसकी विधियों को ना त्यागा और मैं उसके समुक सिद्ध बना रहा और अधरम से अपने को बचाए रहा यहोवा ने मुझे मेरे धरम के अनुसार बदला दिया और मेरे हाथों की उस शुड़ता के अनुसार जिसे वै देखता था देयावंत के साथ तु अपने को देयावंत दिखाता और खरे पुरिश के साथ तु अपने को खरा दिखाता है शुद्ध के साथ तु अपने को शुद्ध दिखाता और टेड़े के साथ तु तिर्चा बनता है क्योंकि तू दीन लोगों को तो बचाता है परन्तू घमंड भरी आँखों को नीची करता है हाँ तू ही मेरे दीपक को जलाता है मेरा परमेश्वर यहोवा मेरे अंध्यारे को उज्याला कर देता है क्योंकि तेरी सहायता से मैं सेना पर धावा करता हूँ और अपने परमेश्वर की सहायता से शहर पना को लांग जाता हूँ इश्वर का मार्क सचाई यहोवा का वचन ताया हुआ है वे अपने सब शरनागतों की ढाल है यहोवा को छोड़ क्या कोई इश्वर है हमारे परमेश्वर को छोड़ क्या और कोई चटान है यह वही इश्वर है जो सामर्ट से मेरा कटी बंद बांधता है और मेरे मार्ग को सिद्ध करता है वही मेरे पैरों को हर्णियों के पैरों के समान बनाता है और मुझे मेरे उंचे स्थानों पर खड़ा करता है वह मेरे हाथों को युद्ध करना सिखाता है इसलिए मेरी बाहों से पीतल का धनुश छुक जाता है तूने मुझको अपने बचाव की ढाल दी है तू अपने दाइने हाथ से मुझे संभाले हुए है तेरी नमर्ता ने महत्व दिया है तूने मेरे पैरों के लिए स्थान चौड़ा कर दिया और मेरे पैर नहीं फिसले मैं अपने शत्रों का पीछा करके उन्हें पकड़ लूँगा और जब तक उनका अंत ना करूँ तब तक ना लोटूँगा मैं उन्हें ऐसा बेदूँगा कि वे उठना सकेंगे वे मेरे पावों के नीचे गिर पड़ेंगे क्योंकि तूने युद के लिए मेरी कमर में शक्ति का पटुका बांधा है और मेरे विरोधियों को मेरे समुख नीचा कर दिया तूने मेरे शत्रों की पीठ मेरी और फेर दी ताकि मैं उनको काट डालू जो मुझ से द्वेश रखते हैं उन्होंने दोहाई तो दी परन्तु उन्हें कोई भी बचाने वाला ना मिला उन्होंने यहोवा की भी दोहाई दी परन्तु उसने भी उनको उत्तर ना दिया तब मैंने उनको कूट कूट कर पवन से उड़ाई हुई धूली के समान कर दिया मैंने उनको गली कूचों की कीचड के समा निकाल फिंका तूने मुझे प्रजा के जगड़ों से भी छुडाया तूने मुझे अन्यर्जातियों का प्रधान बनाया है जिन लोगों को मैं जानता भी ना था वे मेरे अधीन हो गए मेरा नाम सुनते ही वे मेरी आग्या का पालन करेंगे परदेशी मेरे वश में हो जाएंगे परदेशी मुर्जा जाएंगे और अपने किलों में से थर्थराते होए निकलेंगे यहोवा परमेश्वर जीवित है मेरी चटान धन्य है और मेरे मुक्ति दाता परमेश्वर की बढाई हूँ धन्य है मेरा पल्टा लेने वाला ईश्वर जिसने देश-देश के लोगों को मेरे वक्ष में कर दिया है और मुझे मेरे शत्रों से छुड़ाया है तुम मुझ को मेरे विरोधियों से उंचा करता और उपद्रवी पुरिश से बचाता है इस कारण मैं जाती जाती के सामने तेरा धन्यवाद करूँगा और तेरे नाम का भजन गाऊँगा वे अपने ठहराए हुए राजा का बड़ा उधार करता है वे अपने अभी शिक्त दाउद पर और उसके वंश पर युगानु युग करना करता रहेगा भजन उन्निस कुलपद चौदा आकाश इश्वर की महिमा वर्णन कर रहा है और आकाश मंडल उसकी हस्तकला को प्रगट कर रहा है दिन से दिन बाते करता है और रात को रात क्यान सिखाती है ना तो कोई बोली है और ना कोई भाशा जहां उनका शब्द सुनाई नहीं देता है उनका स्वर सारी प्रिथ्वी पर गूंज गया है और उनके वचन जगत की छोड तक पहुँच गए है उनमें उसने सूर्य के लिए एक मंडब खड़ा किया है जो दूले के समान अपने महल से निकलता है वे शूरवीर की नाई अपनी दौड दौडने को हर्शित होता है वे आकाश की एक छोड से निकलता है और वे उसकी दूसरी छोड तक चक्कर मारता है और उसकी गर्मी सब को पहुँचती है यहोवा की विवस्ता खरी है वे प्रान को बहाल कर देती है यहोवा के नियम विश्वास योग्य हैं साधारन लोगों को बुद्धिमान बना देते हैं यहोवा के उपदेश सिद्ध हैं हिर्दे को अनंदित कर देते हैं यहोवा की आग्या निर्मल है वे आँखों में जोती ले आती है यहोवा के भाय पवित्र है वे अनंत काल तक स्थर रहता है यहोवा के नियम सत्य और पूरी रिती से धर्माएं हैं वे तो सोने से और बहुत कुंदन से भी बढ़कर मनोहर हैं वे मदू से और टपकने वाले छट्टे से भी बढ़कर मदूर हैं और उन्हीं से तेरा दास चिताया जाता है उनके पालन करने से बड़ा ही प्रतिफल मिलता है अपनी भूल चुक को कौन समझ सकता है मेरे गुप्त पापों से मुझे पवित्र कर तू अपने दास को धिटाई के पापों से बचाये रख वे मुझ पर प्रभुता करने ना पाएं तब मैं सिध हो जाऊंगा और बड़े अपराधों से बचा रहूंगा मेरे मुझ के वचन और मेरे हिर्दे का ध्यान तेरे समुग ग्रहन योगे हों हैं यहवा परमेश्वर मेरी चटान और मेरे उधार करने वाले भजन बीस कुलपध नौ संकट के दिन यहवा तेरी सुन ले याकूब के परमेश्वर का नाम तुझे उँचे स्थान पर न्यूट करे वे पवित्र स्थान से तेरी सहायता करे और सियोन से तुझे संभाल ले वे तेरे सब अनबलियों को समर्ण करे और तेरे होंबली को ग्रहन करे वे तेरे मन की इच्छा पूरी करे और तेरी सारी युक्ति को सुफल करे तब हम तेरे उधार के कारण उंचे स्वर से हर्शेत होकर गाएंगे और अपने परमेश्वर के नाम से जंडे खड़े करेंगे यहोवा तुझे मूँ मांगा वर्दान दे अब मैं जान गया कि यहोवा अपने अभिशिक्त का उधार करता है वे अपने दायने हाथ के उधार के करने वाले प्राक्रम से अपने प्रवित्र स्वर्ग पर से सुनकर उसे उत्तर देगा किसी को रथों का और किसी को घोडों का भरोसा है प्रन्तु हम तो अपने परमेश्यर यहोवा ही का नाम लेंगे वे तो जुग गए और गिर पड़े प्रन्तु हम उठे और सीधे खड़े हैं हे यहोवा बचाले जिस देन हम पुकारें तो माहराजा हमें उत्तर दे भजनिकिस कुल पद तेरा हे यहोवा तेरी सामर्थ से राजा आनिदित होगा और तेरे किये हुए उध्धार से वे अतिमगन होगा तुने उसके मनुरत को पूरा किया है और उसके मूँ की विंती को तुने असविकार नहीं किया क्योंकि तु उत्तम आशिशे देता हुआ उससे मिलता है और तु उसके सिर पर कुंदन का मुकट पहनाता है उसने तुझ से जीवन मांगा और तुने जीवन दान दिया तुने उसको युगानयुग का जीवन दिया है तेरे उधार के कारण उसकी महिमा अधिक है तु उसको वेभव और एश्वरे से आभुशित कर देता है क्योंकि तुने उसको सर्वदा के लिए आशिशित किया है तु अपने समुख उसको हर्ष और आनन से भर देता है क्योंकि राजा का भरुसा यहुवा के उपर है और परमपरधान की करुणा से वे कभी नहीं टलने का तेरा हाथ तेरे सब शत्रूओं को ढून निकालेगा तेरा दाहिना हाथ तेरे सब बैरियों का पता लगा लेगा तु अपने मुख के समुख उन्हें जलते हुए भटे की नाई जलाएगा यहुवा अपने क्रोध में उन्हें निगल जाएगा और आग उनको भस्म कर डालेगी तु उनके फलों को प्रिथ्वी परसे और उनके वंश को मनुश्य में से नश्ट करेगा क्योंकि उन्होंने तेरी हानी ठानी है उन्होंने ऐसी युक्ति निकाली है जिसे वे पूरी ना कर सकेंगे क्योंकि तु अपना धनुश्य उनके विरुद चड़ाएगा और वे पीट दिखा कर भागेंगे हे यहुवा अपनी सामर्थ में महान हो और हम गा गा कर तेरे प्राक्रम का भजन सुनाएंगे भजन 22, कुलपद 31 हे मेरे परमेश्वर, तूने मुझे क्यों छोड़ दिया तू मेरी पुकार से और मेरी सहायता करने से क्यों दूर रहता है मेरा उध्धार कहा है हे मेरे परमेश्वर, मैं दिन को पुकारता हूँ प्रंतु तू उत्तर नहीं देता और रात को भी मैं चुप नहीं रहता प्रंतु हे, तू जो इस्राइल की स्तूती के सिहासन पर विराजमान है तू तो पवित्र है हमारे पुर्खा तुझी पर भरोसा रखते थे वे भरोसा रखते थे और तू उन्हें चुडाता था उन्होंने तेरी दोहाई दी और तू ने उनको चुडाया वे तुझी पर भरोसा रखते थे और कभी लजजित ना हुए परन्तु मैं तो कीड़ा हूँ, मनुश्य नहीं, मनुश्यों में मेरी नाम धराई है और लोगों में मेरा अपमान होता है वे सब जो मुझे देखते हैं, मेरा ठठा करते हैं और होन बिच काते, और यह कहते हुए सिरह लाते हैं कि अपने को यहवा के वश में कर दे, वही उसको छुड़ाए वे उसको उबारे, क्योंकि वे उससे परसन है प्रन्तु तू ही ने मुझे घर्ब से निकाला, जब मैं दूद प्याओ बच्चा था तब ही से तूने मुझे भरुसा रखना जिखलाया मैं जनमते ही तुझी पर छोड़ दिया गया माता के गर्ब ही से तू मेरा ईश्वर है मुझ से दूर ना हो, क्योंकि संकट निकट है और कोई सहायक नहीं बहुत से सांडों ने मुझे घेर लिया है बाशान के बलबंच संड मेरे चारों और मुझे घेरे हुए है विफाडने और गर्जने वाले सींग की नाई मुझ पर अपना मुँ पसारे हुए है मैं जल की नाई बह गया और मेरी सब हड़ियों के जोड उखड गए मेरा हिर्दे मौम हो गया वे मेरी देख के बितर पिगल गया मेरा बल तूट गया मैं ठीकरा हो गया और मेरी जीब मेरे तालू से चिपक गई और तू मुझे मार कर मिट्टी में मिला देता है क्योंकि कुट्टों ने मुझे खेर लिया है कुकर्मियों की मंडली मेरी चारों और मुझे घेरे हुए है वे मेरे हाथ और मेरे पैस छेटते है मैं अपनी सब हड़ियां गिन सकता हूँ वे मुझे देखते और निहारते है वे मेरे वस्त्र आपस में बांडते है और मेरे पहरावे पर चित्थी डालते है प्रंतु हे यहवा तू दूर ना रह हे मेरे सहायक मेरी सहायता के लिए फुर्ती कर मेरे प्राण को तलवार से बचा मेरे प्राण को कुत्ते के पंजे से बचा ले मुझे सींग के मुझे से बचा हे यहवा के डरवईयों, उसकी स्तूती करो, हे याकूब के वंश, तुम उसकी महिमा करो, और हे इस्राइल के वंश, तुम उसका भाय मानो, क्योंकि उसने दुखी को तुछ नहीं जाना, और ना उससे घ्रेणा करता है, और ना उससे अपना मूँ छिपाता है, पर जब उसन सुन ली, बड़ी सभा में मेरा स्तूती करना तेरी ही ओर से होता है, मैं अपने प्राण को उससे भए रखने वाले के सामने पूरा करूंगा, नम्र लोग भजन करके त्रिप्त होंगे, जो यहवा के खोजी हैं, वे उसकी स्तूती करेंगे, तुम्हारे प्राण सरवदा प्रित्वी के सब दूर दूर देश के लोग उसको समर्ण करेंगे और उसकी ओर फिरेंगे, और जाती-जाती के सब कुल तेरे सामने दंडवत करेंगे, क्योंकि राज्य यहोवा ही का है, और सब जातियों पर वही प्रभुता करता है, प्रित्वी के सब हश्ट- भोजन करके दंडवत करेंगे, वे सब जितने मिट्टी में मिल जाते हैं और अपना अपना प्रान नहीं बचा सकते, वे सब उसी के सामने घुटने टेकेंगे, एक वंश उसकी सेवा करेगा, दूसरी पीडी से प्रभु का वर्णन किया जाएगा, वे आएंगे और उसके धर भजन तईस, कुलपद छे यहोवा मेरा चर्वाहा है, मुझे कुछ घटी ना होगी वे मुझे हरी हरी चराईयों में बठाता है, वे मुझे सुकदाई जल के जरने के पास ले चलता है वे मेरे जी में जी ले आता है, धर्म के मारगों में वे अपने नाम के निमत मेरी अगवाई करता है चाहे मैं घोर अंदकार से भरी हुई तराईयों में होकर चलूं, तो भी हानी से ना डरूंगा क्योंकि तू मेरे साथ है तेरे सोटे और तेरी लाठी से मुझे शान्ती मिलती है तू मेरे सताने वालों के सामने मेरे लिए मेच बिछाता है तूने मेरे सिर पर तेल मला है मेरा कटोरा उमड रहा है निश्चे भलाई और करुणा जीवन भर मेरे साथ साथ बनी रहेंगी और मैं यहोवा के धाम में सर्वदावास करूँगा भजन 24, कुलपद 10 पृत्वी और जो कुछ उसमें है यहोवा ही का है जगत और उसमें निवास करने वाले भी क्योंकि उसी ने उसकी नीव समुंद्रों के उपर द्रिड करके रखी और महानदों के उपर स्थेर किया है यहोवा के परवत पर कौन चड़ सकता है और उसके पवितर स्थान में कौन खड़ा हो सकता है जिसके काम निर्दोश और हिर्देशुद है जिसने अपने मन को वियर्थबात की ओर नहीं लगाया और ना कपट से शपत खाई है वे यहोवा की ओर से आशीश पाएगा और अपने उधार करने वाले परमेश्वर की ओर से धर्मी ठहरेगा ऐसे ही लोग उसके खोजी है वे तेरे दर्शन के खोजी या कूब वन्शी है हे फाट को अपने सिर उँचे करो हे सनातन के द्वारो उँचे हो जाओ क्योंकि ये प्रतापी राजा प्रवेश करेगा वे प्रतापी राजा कौन है परमेश्वर जो सामर्थी और प्राक्रमी है परमेश्वर जो युद्ध में प्राक्रमी है हे फाट को अपने सिर उँचे करो हे सनातन के द्वारो तुम भी खुल जाओ क्योंकि प्रतापी राजा प्रवेश करेगा वे प्रतापी राजा कौन है सेनाओं का यहुवा वही प्रतापी राजा है भजन 25 कुलपध 22 हे यहुवा मैं अपने मन को तेरी ओर उठाता हूं हे मेरे परमेश्वर मैंने तुझी पर भरोसा रखा है मुझे लज़ित होने ना दे मेरे शत्रू मुझे पर जैजयकार करने ना पाए वरन जितने तेरी बाट जोते हैं उन में से कोई लज़ित ना होगा परन्तु जो आकारन विश्वास खाती हैं वे ही लज़ित होंगे हे यहोवा अपने मार्क मुझे को दिखला अपना पत्थ मुझे बता दे मुझे अपने सत्ते पर चला और शिक्षा दे क्योंकि तू मेरा उधार करने वाला परमेश्वर है मैं दिन भर तेरी ही बाट जोता हूँ हे यहोवा अपनी दिया और करुणा के कामों को समर्ण कर क्योंकि वे अनंतकाल से होते आएं है हे यहोवा अपनी भलाई के कारन मेरी जवानी के पापों और मेरे अपराधों को समर्ण ना कर अपनी करुणा ही के अनुसार तू मुझे समर्ण कर यहवा भला और सीधा है इसलिए वे पापियों को अपना मार्क दिखलाएगा वे नम्र लोगों को न्याय की शिक्षा देगा हाँ वे नम्र लोगों को अपना मार्क दिखलाएगा जो यहोवा की वाचा और चितानियों को मानते हैं उनके लिए उसके सब मार्क करुणा और सचाई है हे यहोवा अपने नाम के निमित मेरे अधर्म को जो बहुत है शमा कर वे कौन है जो यहोवा के भई मानता है यहोवा उसको उसी मार्ग पर जिससे वे प्रसन होता है चलाएगा वे कुशल से टिका रहेगा और उसका वंच प्रित्वी का अधिकारी होगा यहोवा के भेद को वही जानते हैं जो उससे डरते हैं और वे अपनी वाचा उन पर प्रगट करेगा मेरी आँखें सदैव यहोवा पर टक्टकी लगाए रहती हैं क्योंकि वही मेरे पावों को जाल में से छुडाएगा हे यहोवा मेरी और पिरकर मुझ पर अनुग्रे कर क्योंकि मैं अकेला और दीन हूँ मेरे हिर्दे का कलेश बढ़ गया है तु मुझ को मेरे दुखों से छुडा ले तु मेरे दुख और कश्ट पर द्रिष्टी कर और मेरे सब पापों को शमा कर मेरे शत्रों को देख कि वे कैसे बढ़ गए हैं और मुझ से बड़ा बैर रखते हैं मेरे प्राण की रक्षा कर और मुझे छुडा, मुझे लज्जित ना होने दे, क्योंकि मैं तेरा शर्णागत हूँ, खराई और सिधाई, मुझे सुरक्षित रखे, क्योंकि मुझे तेरी ही आशा है, हे परमेश्वर, इस्राइल को उसके सारे संक्टों से छुडा ले. भजन 26, कुलपद 12, हे यहोवा, मेरा न्यायकर, क्योंकि मैं खराई से चलता रहा हूँ, और मेरा भरोसा यहोवा पर अटल बना है, हे यहोवा, मुझे को जाच और परक, मेरे मन और हिर्दे को परक, क्योंकि तेरी करुणा तो मेरी आँखों के सामने है, और मैं तेरे सत्यमा पर चलता रहा हूँ, मैं निकम्मी चाल चलने वालों के संग नहीं बैठा, और ना मैं कप्टियों के साथ कहीं जाओंगा, मैं कुकर्मियों की संगती से घ्रेना रखता हूँ, और दुष्टों के संग ना बैठूँगा, मैं अपने हाथों को निर्दोष्टा के जल से धो तब हे यहुवा मैं तेरी वेदी की प्रदक्षिना करूँगा ताकि तेरा धन्यवाद उच्छे शब्द से करूँ और तेरे सब आश्चरे कर्मों का वर्णर करूँ यहुवा मैं तेरे धाम से तेरी महिमा के निवास्थान से प्रीती रखता हूँ मेरे प्राण को पापियों के साथ और मेरे जीवन को हत्यारों के साथ ना मिला वे तो उच्छा पन करने में लगे रहते हैं और उनका दाइना हाथ घूस से बरा रहता है परन्तु मैं तो से चलता रहूंगा तू मुझे छुडा ले और मुझ पर अनुग्रे कर मेरे पाव चौरस स्थान में स्थिर हैं सभाव में मैं यहुवा को धन्य कहा करूंगा भजन सताइस कुलपद चौदा यहुवा परमेश्वर मेरी जोती और मेरा उधार है मैं किस से डरूं यहुवा मेरे जीवन का द्रेड़ गर ठहरा है मैं किसका भाय खाऊंग जब कुकर्मियों ने जो मुझे सताते और मुझी से बैर रखते थे मुझे खा डालने के लिए मुझे पर चढ़ाई की तब वे ही ठोकर खाकर गिर पड़े चाहे सेना भी मेरे विरुद शावनी डाले तो भी मैं ना डरूंगा चाहे मेरे विरुद लड़ाई ठन जाए उस तशा में भी मैं यह बादे निश्चित रहूँगा एक वर मैंने यहवा से मांगा है उसी के यत्न में लगा रहूंगा कि मैं जीवन भर यहवा के भवन में रहने पाऊं जिससे यहवा की मनोहरता पर द्रिष्टी लगाए रहूं और उसके मंदिर में ध्यान किया करूं क्योंकि वे तो मुझे विपत्ति के दिन में अपने मंडप में छिपा रखेगा अपने तंबू के गुप्त स्थान में वे मुझे छिपा लेगा और चत्तान पर चड़ाएगा अब मेरा सिर मेरे चारों ओर की शत्रों से उंचा होगा और मैं यहोवा के तंबू में जैजेकार के साथ बलीदान चड तुने कहा है की मेरे दर्शन के खोजी हो इसलिए मेरा मन तुझ से कहता है की है यहोवा तेरे दर्शन का मैं खोजी रहूंगा अपना मुख मुझ से ना चिपा अपने दास को करोध करके ना हटा तू मेरा सहायक बना है हे मेरे उधार करने वाले परमेश्वर मुझे त्याग ना दे और मुझे छोड़ ना दे मेरे माता पिता ने तो मुझे छोड़ दिया है रद्धु यहुवा मुझे संभाल लेगा हे यहुवा अपने मार्ग में मेरी अगवाई कर और मेरे द्रोहियों के कारण मुझको चौरस रास्ते पर ले चल मुझको मेरे स्ताने वालों के इच्छा पर ना छोड़ क्योंकि जूटे साक्षी जो उपत्रव करने की धुन में हैं मेरे विरुद उठे हैं यदि मुझे विश्वास ना होता कि जीवतों की पृत्वी पर यहोवा की भलाई को देखूंगा तो मैं मुर्चित हो जाता यहोवा की बाट जोता रहे याव बाद और तेरा हिर्दे द्रिड रहे हाँ यहोवा ही की बाट जोता रहे भजन अठाइस कुलपद नौ हे यहोवा मैं तुझी को पुकारूंगा हे मेरी चटान मेरी सुनी अनसुनी ना कर ऐसा न हो की तेरे चुप रहने से मैं कब्र में पड़े हूँ के समान हो जाओं जो पाताल में चले जाते हैं जब मैं तेरी दोहाई दूँ और तेरे पवितर स्थान की भीतरी कोठरी की और अपने हाथ उठाओं तब मेरी गिरगडाहट की बात सुन ले उन दुष्टों और अनर्थकारियों के संग मुझे ना घसीट जो अपने पडोसियों से बाते तो मेल की बोलते हैं परंतु हिर्दे में बुराई रखते हैं उनके कामों के और उनकी करनी की बुराई के अनुसार उनसे बरताव कर उनके हाथों के काम के अनुसार उन्हें बदला दे उनके कामों का पल्टा उन्हें दे वे यहुवा के कामों पर और उसके हाथ के कामों पर ध्यान नहीं करते इसलिए वे उन्हें बच्छाड़ेगा और फिर ना उठाएगा यहुवा धन्य है क्योंकि उसने मेरी गिड़ गिड़ाहुट को सुना है यहुवा मेरा बल और मेरी धाल है उस पर भरोसा रखने से मेरे मन को सहायता मिली है इसलिए मेरा हिर्दे प्रफुलित है और मैं गीत काकर उसका धन्यवाद करूँगा यहोवा उनका बल है वै अपने अभिशिक्त के लिए उद्धार का द्रेड कर है हे यहोवा अपनी प्रजा को उद्धार कर और अपने निज भाग के लोगों को आशीश दे और उनकी चरवा ही कर और सदैव उन्हें संभाली रहे भजन 29, कुलपध 11 हे यहोवा के पुत्रो, यहोवा का हाँ यहोवा ही का गुनानुवात करो यहोवा की महिमा और सामर्थ को सरा हो यहोवा के नाम की महिमा करो पवित्रता से शोभायमान होकर यहोवा को दन्वत करो यहोवा की वानी मेगों के उपर सुन पड़ती है प्रतापी इश्वर गरजता है यहोवा घने मेगों के उपर रहता है यहोवा की वानी शक्तिशाली है यहोवा की वानी प्रतापमय है यहोवा की वानी देवदारों को तोड़ डालती है यहोवा लबानोन की देवदारों को भी तोड़ डालता है वे उन्हें बच्छडे की नाई और लबानोन और शिरियोन को जंगली बच्छडे के समान उच्छालता है यहोवा की वानी आग की लप्टों को चीरती है यहोवा की वानी वन को हिला देती है यहोवा कादेश के वन को भी कमपाता है यहोवा की वानी से फिर्णियों का गरब बात हो जाता है और अरण्यम में पत जड़ होती है और उसके मंदिर में सब कोई महिमा ही महिमा बोलता रहता है जल प्रले के समय यहोवा विराचमान था और यहोवा सर्वदा के लिए राजा होकर विराचमान रहता है यहोवा अपनी प्रजा को बल देगा यहोवा अपनी प्रजा की शान्ती की आशीश देगा भजन 30, कुलपद 12 हे यहोवा, मैं तुझे सरा हूँगा क्योंकि तुने मुझे खींच कर निकाला है और मेरे शत्रों को मुझे पर आनंद करने नहीं दिया हे मेरे परमेश यहोवा, मैंने तेरी दोहाई दी और तुने मुझे जंगा किया है हे यहोवा, तुने मेरा प्रान अधलोक में से निकाला है तुने मुझको जीवित रखा और कब्र में पढ़ने से बचाया है हे यहोवा के भगतो उसका भजन का आओ और जिस पवित्र नाम से उसका समर्ण होता है उसका धन्यवाद करो क्योंकि उसका क्रोध तो शन भर का होता है प्रन्तु उसकी प्रसंता जीवन भर की होती है कदाचित रात को रोना पड़े प्रन्तु सबेरे आनंद पहुंचेगा मैंने तो अपने चैन के समय कहा था कि मैं कभी नहीं तलने का हे यहोवा अपनी प्रसंता से तुने मेरे पहाड को द्रड अस्थिर किया था जब तुने अपना मुख फेल लिया तब मैं घबरा गया हे यहोवा मैंने तुझी को पुकारा और यहोवा से गिड़ गिड़ा कर यह विंति की कि जब मैं कबर में चला जाऊंगा तब मेरे लोहू से क्या लाब होगा क्या मिट्टी तेरा धन्यवाद कर सकती है क्या वे तेरी सच्चाई का प्रचार कर सकती है हे यहोवा सुन मुझ पर अनुग्रै कर हे यहोवा तू मेरा सहाइक हो तूने मेरे लिए विलाप को निर्ते में बदल डाला तूने मेरा टाट उतरवा कर मेरी कमर में आनन्द का पटका बांधा है ताकि मेरी आत्मा तेरा भजन गाती रहे और कभी चुप ना हो हे मेरे परमेश्यो यहोवा मैं सर्वदा तेरा धन्यवाद करता रहूँगा भजन 31, कुलपद 24 हे यहोवा मेरा भरुसा तुझ पर है मुझे कभी लचित होना ना पड़े तो अपने धर्मी होने के कारण मुझे छुडा ले अपना कान मेरी ओड लगाकर तुरंत मुझे छुडा ले क्योंकि तू मेरे लिए जटान और मेरा गड़ है इसलिए अपने नाम के निमत मेरी अगवाई कर और मुझे आगे ले चल जो जाल उन्होंने मेरे लिए बिछाये है उससे तू मुझे को छुडा ले क्योंकि तू ही मेरा द्रिड़ गड़ है मैं अपनी आत्मा को तेरे ही हाथ में सौप देता हूँ हे यहवा हे सत्यवादी ईश्वर तूने मुझे मोल लेकर मुक्त किया है जो वियर्थ वस्तूओं पर मन लगाते हैं उनसे मैं घ्रिणा करता हूँ प्रन्तु मेरा भरुसा यहवा ही पर है मैं तेरी करुणा से मगन और आनंदित हूँ क्योंकि तूने मेरे दुख पर द्रिष्टी की है मेरे कश्ट के समय तूने मेरी सुद्धी ली है और तूने मुझे शत्रू के हाथ में पढ़ने नहीं दिया तूने मेरे पावों को चौड़े स्थान में खड़ा किया है है यहोवा, मुझ पर अनुग्रह कर, क्योंकि मैं संकट में हूँ, मेरी आँखे, वरन मेरा प्राण, और मेरा शरीर, सब शोक के मारे घुल जाते हैं, मेरा जीवन, शोक के मारे, और मेरी अवस्था, कराते कराते घट चली है, मेरा बल, मेरे अधरम के कारण जाता रहा, और मे पहचान वालों के लिए डर का कारण हूं जो मुझको सड़क पर देखते हैं वैं मुझसे दूर भाग जाते हैं मैं मृतक की नाई लोगों के मन से बिसर गया मैं तूटे वासन के समान हो गया हूं मैंने बहुतों के मुझ से अपना अपवाद सुना चार और भय ही भय है जब उन्होंने मेरे विरोध आपस में सम्मत्ति की तब मेरे प्राण लेने की युक्ति की परंतु हे यहवा मैंने तो तुझी पर भरोसा रखा है मैंने कहा तू मेरा परमेश्वर है मेरे दिन तेरे हाथ में है तू मुझे मेरे शत्रूं और मेरे सताने वालों के हाथ से छुड अपने दास पर अपने मूँ का प्रकाश्चम का अपनी करुणा से मेरा उधार कर हे यहवा मुझे लज्जित ना होने दे क्योंकि मैंने तुछ को पुकारा है दुष्ट लज्जित हो और वे पाताल में चुपचाप पड़े रहें जो अहकार और अपमान से धर्मी की निंदा करते हैं उनके जूट बोलने वाले मूँ बंद किये जाए आहा तेरी भलाई क्या ही बड़ी है जो तुने अपने डर्वईयों के लिए रख छोड़ी है और अपने शर्णागतों के लिए मनुश्यों के सामने प्रगट भी की है तु उन्हें दर्शन देने के गुप्त स्थान में मनुश्यों की बुरी गोश्टी से गुप्त रखेगा तु उनको अपने मंडम में जगड़े रगड़े से चिपा रखेगा यहोवा धन्य है क्योंकि उसने मुझे गड़वाले नगर में रखकर मुझ पर अद्भुत करुणा की है मैंने तो घबराकर कहा था कि मैं यहोवा की दृष्टी से दूर हो गया तो भी जब मैंने तेरी दोहाई दी तब तु ने मेरी गिड़गिडाहट को सुन लिया है यहोवा के सबबगतो उससे प्रेम रखो यहोवा सचे लोगों की तो रक्षा करता है पर अंकार करता है उसको वैभली बांती बदला देता है है यहोवा पर आशा रखने वालों ही आव वांधो और तुम्हारे हिर्दे द्रिड रहें भजन बतिस कुलपद ग्यारा क्या ही धन्य है वै जिसका प्राज शमा किया गया और जिसका पाप धापा गया है क्या ही धन्य है वै मनुष्य जिसके अधरम का यहोवा लेखा ना ले और जिसकी आत्मा में कपट ना हो जब मैं चुप रहा तब दिन भर कहरते कहरते मेरी हड़ियां पिघल गई क्योंकि रात दिन मैं तेरे हाथ के नीचे दबा रहा और मेरी तरावट धूपकाल की सी जुराहट बनती गई जब मैंने अपना पाप तुझ पर प्रगट किया और अपना अधर्म ना चिपाया और कहा मैं यहोवा के सामने अपने अपराधों को मान लूँगा तब तुने मेरे अधर्म और पाप को शमा कर दिया इस कारण हर एक भक्त तुझ से ऐसे समय में प्रातना करे जबकि तु मिल सकता है निश्चे जब जल की बड़ी बाड आए तो भी उस भक्त के पास ना पहुँचेगी तु मेरे चिपने का स्थान है तु संकट से मेरी रक्षा करेगा तु मुझे चारों ओर से चुटकारे के गीतों से घेर लेगा मैं तुझे बुद्धी दूँगा और जिस मार्ग में तुझे चलना होगा उसमें तेरी अगवाई करूँगा मैं तुझ पर कृपद्रिष्टी रखूँगा और समत्ती दिया करूँगा तुम घोडे और खचर के समान ना बनो जो समझ नहीं रखते उनकी उमंग लगाम और बाग से रोकनी पड़ती है नहीं तो वे तेरे वश में नहीं आने के दुष्ट को तो बहुत पीड़ा होगी परन्तु जो यहोवा पर भरोसा रखता है वे करूणा से घिरा रहेगा हे धर्मियों यहोवा के कारण आनंदित और मगन हो और हे सब सीदे मनवालों आनंद से जैजैकार करो भजन 33, कुलपध 22 हे धर्मियों यहोवा के कारण जैजैकार करो क्योंकि धर्मी लोगों को स्तूती करनी सोहती है वीना बजा बजाकर यहोवा का धन्यवात करो दस तारवाली सारंगी बजा बजाकर उसका भजन गाओ उसके लिए निया गीत काओ जैजैकार के साथ भली बांती बजाओ क्योंकि यहोवा का वचन सीधा है और उसका सब काम सच्चाई से होता है वे धर्म और नयाय से प्रिती रखता है यहोवा की करुना से प्रित्वी भरपूर है आकाश मंडल यहोवा के वचन से और उसके सारे गण उसके मूँ की श्वास से बने वे समुद्र का जल धेर की नाई कठा करता वे गहरे सागर को अपने भंडार में रखता है सारी पृत्वी के लोग यहोवा से डरें जगत के सब निवासी उसका भाय माने क्योंकि जब उसने कहा तब हो गया जब उसने आग्या दी तब वास्त में वैसा ही हो गया यहोवा अन्य जातियों की युक्ति को व्यर्थ कर देता है वे देश-देश के लोगों की कलपनाओं को निश्वल करता है यहोवा की युक्ति सर्वदा स्थिर रहेगी उसकी मन की कलपनाओं पीडी से पीडी तक बनी रहेंगी क्या ही धन्य है वे जाति जिसका परमेश्वर यहोवा है और वे समाज जिसे उसने अपना निश भाग होने के लिए चुन लिया है यहोवा स्वर्ग से द्रिश्टी करता है वे सब मनुश्यों को निहारता है अपने निवास के स्थान से वे पृथ्वी के सब रहने वालों को देखता है वही जो उन सबों के हिर्द्यों को गरता और उनके सब कामों का विचार करता है कोई ऐसा राजा नहीं जो सेना की बहतायत के कारण बच सके वीर अपनी बड़ी शक्ती के कारण छूट नहीं जाता बच निकलने के लिए घोड़ा वियर्थ है वे अपने बड़े बल के द्वारा किसी को नहीं बचा सकता है देखो यहोवा की दृष्टी उसके डरवईयों पर है और उन पर जो उसकी करुणा की आशा रखते हैं बनी रहती है कि वे उनके प्राण को मृत्यों से बचाए और आकाल के समय उनको जीवित रखे हम यहोवा का आस्रा देखते आएं है वे हमारा सहायक और हमारी ढाल ठहरा है हमारा हिर्दे उसके कारण आनंदित होगा क्योंकि हमने उसके पवित्र नाम का भरुसा रखा है हे यहोवा जैसी तुझ पर हमारी आशा है वैसी ही तेरी करुणा भी हम पर हो भजन 34, कुलपद 22 मैं हर समय यहोवा को धन्य कहा करूँगा उसकी स्तूती निरंतर मेरे मुक से होती रहेगी मैं यहोवा पर घमंड करूँगा नम्र लोग यह सुनकर आनंदित होंगी मेरे साथ यहोवा की बढ़ाई करो और आओ हम मिलकर उसके नाम किस्तूती करें मैं यहोवा के पास गया तब उसने मेरी सुन ली और मुझे पूरी रिती से निर्भ़य किया जीनों ने उसकी ओर द्रिष्टी की उन्होंने जोती पाई और उनका मुँ कभी काला ना होने पाया इस दीन जन ने पुकारा तब यहोवा ने सुन लिया और उसको उसके सब कष्टों से छुडा लिया यहोवा के डर्वईयों के चारों और उसका दूत छावनी किये हुए उनको बचाता है परक कर देखो कि यहोवा कैसा भला है क्या ही धन्य है वे पुरश जो उसकी शरण लेता है यहोवा के पवित्र लोगों उसका भाय मानो क्योंकि उसके डर्वईयों को किसी बात की घटी नहीं होती जवान सीहों को तो घटी होती और वे भूखे भी रह जाते हैं परन्तु यहोवा के खोजियों को किसी भली वस्तू की घटी ना होवेगी हे लड़को आओ मेरी सुनो मैं तुमको यहोवा का भय मानना सिखाऊंगा वे कौन मनुश्य है जो जीवन की इच्छा रखता है और देर का आयू चाता है ताकि भलाई देखे और उसी का पीछा कर यहोवा की आँखे धर्मियों पर लगी रहती है और उसके कान भी उनकी दोहाई की ओर लगे रहते हैं यहोवा बुराई करने वालों के भी मुख रहता है ताकि उनका समर्ण परिस्थ्वी पर से मिटा डाले धर्मी दोहाई देते हैं और यहोवा सुनता है और उनको सब विपत्तियों से छुडाता है यहोवा तूटे मनवालों के समीप रहता है और पिसे हुओं का उध्धार करता है धर्मी पर बहुत सी विपत्तियां पढ़ती तो है परन्तु यहोवा उसको उन सब से मुक्त करता है वे उसकी हड़ी हड़ी की रक्षा करता है और उन में से एक भी तूटने नहीं पाती दुष्ट अपनी बुराई के द्वारा मारा जाएगा और धर्मी के बैरी दोशी ठहरेंगे यहोवा अपने दासों का प्राण मोल लेकर बचा लेता है और जितने उसके शर्णागत हैं उन में से कोई भी दोशी ना ठहरेगा भजन 35, कुलपद 28 हे यहोवा जो मेरे साथ मुकदमा लड़ते हैं उनके साथ तू भी मुकदमा लड़ जो मुझसे युद करते हैं उनसे तू युद कर धाल और भाला लेकर मेरी सहायता करने को खड़ा हो बर्ची को खींच और मेरा पीछा करने वालों के सामने आकर उनको रोक और मुझसे कै कि मैं तेरा उधार हूँ जो मेरे प्राण के ग्रहक हैं वे लजजित और निरादर हूँ जो मेरी हानी की कल्पना करते हैं वे पीछे हटाए जाएं और उनका मूँ काला हो, वेवाजू से उड़ जाने वाली भूसी के समान हो, और यहोवा का दूत उन्हें हांकता जाए, उनका मार्ग अंध्यारा और फिसलाहा हो, और यहोवा का दूत उनको खदेरता जाए, क्योंकि आकारण उन्होंने मेरे लिए अपना जाल गढ़े में बिचाया, अकारण ही उन्होंने मेरा प्राण लेने के लिए गढ़ा खोदा है, अचानक उन पर विपत्ती आ पड़े, और जो जाल उन्होंने बिचाया है, उसी में वे आप ही फसें, और उसी विपत्ती में वे आप ही पड़ें, परंतु में यहोवा के कारण अपने मन मे मगन होंगा और मैं उसके किये हुए उधार से हर्शित होंगा मेरी हड़ी हड़ी कहेगी है यहोवा तेरे तुले कौन है जो दीन को बड़े-बड़े बलवंतों से बचाता है और लुटेरों से दीन दरीदर लोगों की रक्षा करता है जूटे साक्षी खड़े होते हैं और जो बात मैं नहीं जानता वही मुझसे पूछते हैं वे मुझसे भलाई के बदले बुराई करते हैं यहां तक कि मेरा प्राण उप जाता है जब वे रोगी थे तब तो मैं टाट पहने रहा और उपवास कर करके दुख उठाता रहा और मेरी प्रातना का फल मेरी गोद में मैं ऐसा भाव रखता था कि मानों वे मेरे संगी वह भाई हैं जैसा कोई माता के लिए भी लाप करता हो वैसा ही मैंने शोक का पहरावा पहने हुए सिर जुका कर शोक किया परन्तु जब मैं लंगडाने लगा तब वे लोग आनंदित होकर इकठे हुए नीच लोग और जिने मैं जानता भी ना था वे मेरे विरुद इकठे हुए वे मुझे लगातार फारते रहे उन पाखंडी भाड़ों की नाई जो पेट के लिए उभास करते हैं वे भी मुझे पर दात पीसते हैं हे प्रभू तु कब तक देखता रहेगा इस विपत्ती से जिसमें उन्होंने मुझे डाला है मुझे को छुड़ा जवान सीहों से मेरे प्राण को बचा ले मैं बड़ी सभा में तेरा धन्यवात करूँगा बहत तेरे लोगों के बीच मैं तेरी स्तूती करूँगा मेरे जूट बोलने वाले शत्रू मेरे विरुद आनंद ना करने पाएं जो आकारन मेरे बैरी हैं वे आपस में नैन से सेन ना करने पाएं क्योंकि वे मेल की बाते नहीं बोलते प्रंतु देश में जो चुपचाप रहते हैं उनके विरुद छल की कलपनाईं करते हैं और उन्होंने मेरे विरुद मुँ पसार के कहा आहा आहा हमने अपनी आँखों से देखा है हे यहवा तूने तो देखा है चुप ना रहे हे प्रभू मुझसे दूर ना रहे उठ मेरे न्याय के लिए जाग हे मेरे परमेश्वर हे मेरे प्रभू मेरा मुकदमा निप्टाने के लिए आ हे मेरे परमेश्वर यहवा तू अपने धर्म के अनुसार मेरा न्याय चुका और उन्हें मेरे विरुद आनंद करने ना दे वे मन में ना कहने पाएं कि आहा हमारी तो इच्छा पूरी हुई वे ये ना कहें कि हम उसे निकल गए हैं जो मेरी हानी से आनंदित होते हैं उनके मुँ लज्जा के मारे एक साथ काले हूं जो मेरे विरुद बढ़ाई मारते हैं वे लज्जा और अनादर से ढप जाएं जो मेरे धर्म से प्रसन रहते हैं वे जेजेकार और आनंद करें और निरंतर कहते रहें यहोवा की बढ़ाई हो जो अपने दास के कुशल से प्रसन होता है तब मेरे मूँ से तेरी धर्म की चर्चा होगी और दिन भर तेरी स्तूती निकलेगी भजन 36, कुलपद 12 दुष्ट जन का अपराद मेरे हिर्दे के भीतर यह कहता है कि परमेश्वर का भाई उसकी दृष्टी में नहीं है वे अपने अधरम के प्रकट होने और घ्रिनत ठहरने के विशे अपने मन में चिकनी चुपडी बातें विचारता है उसकी बातें अनर्थ और छल की हैं उसने बुद्धी और भलाई के काम करने से हाथ उठाया है वे अपने बिच्छोने पर पड़े-पड़े अनर्थ की कल्पना करता है वे अपने कुमार पर द्रिड़ता से बना रहता है बुराई से वे हाथ नहीं उठाता हे यहोवा तेरी करुणा स्वर्ग में है तेरी सच्चाई आकाश मंदल तक पहुंची है तेरा धर्ण उठे परवतों के समान है तेरे नियम अथा सागर ठहरे है हे यहोवा तु मनिश्य और पशु दोनों की रक्षा करता है हे परमेश्वर तेरी करुणा कैसी अनमोल है मनिश्य तेरे पंखों के तले शरण लेते है वे तेरे भवन के चिकने भोजन से त्रिप्त होंगे और तू अपनी सुक की नींद में से उन्हें पिलाएगा क्योंकि जीवन का सोता तेरे ही पास है तेरे प्रकाश के द्वारा हम प्रकाश पाएंगे अपने जानने वालों पर करूणा करता रह और अपने धर्म के काम सीधे मनवालों में करता रह एंकारी मुझे पर लात उठाने ना पाएं और नादुष्ट अपने हाथ के बल से मुझे भगाने पाएं वहाँ अनर्थकारी गिर पड़े हैं वे ठकेल दिये गए और फिर उठना सकेंगे भजन 37, कुलपध 40 कुकर्मियों के कारण मत कुड, कुटिल काम करने वालों के विशे डाह ना कर, क्योंकि वे घास की नाई जटकट जाएंगे, और हरी घास की नाई मुर्चा जाएंगे, यहोवा पर भरुसा रख और भला कर, देश में बसा रह और सच्चाई में मन लगाए रह, यहोवा को अपने सुक का मूल जान और वे तेरे मनुर्थों को पूरा करेगा, अपने मार्क की चिंता यहोवा पर छोड़ और उस पर भरुसा रख, वही पूरा करेगा, और वे तेरा धर्म, जोती की नाई और तेरा न्याई दुपहर के उजयाले की नाई प्रगट करेगा, यहोवा के सामने चुक चाप रह और धीरत से उसका आसरा रख, उस मनुष्य के कारण नाकुड जिसके काम सफल होते हैं और वे बुरी युक्तियों को निकालता है, क्रोध से परे रह और जलजलाहट को छोड़ दे, मत कुड उससे बुराई ही निकलेगी, क्योंकि कुकर्मी लोग क दुष्ट रहेगा ही नहीं, और तू उसके स्थान को भली भांती देखने पर भी उसको ना पाएगा, परन्तु नम्र लोग प्रिथ्वी के अधिकारी होंगे, और बड़ी शान्ती के कारण आनंद बनाएंगे, दुष्ट धर्मी के विरुद बुरी युक्ति निकालता है और उस पर दांत पीसता है, परन्तु प्रभू उस पर हसेगा, क्योंकि वे देखता है कि उसका दिन आने वाला है, दुष्ट लोग तलवार खीचे और धनुष चड़ाए हुए हैं, ताकि दीन दरिद्र को गिरा दे और सीधी चाल चलने वालों को वद्ध करे, उनकी दुष्टों की भुजाएं तो तोड़ी जाएंगी, परन्तु यहोवा धर्मियों को संभालता है, यहोवा खरे लोगों की आयू की सुधी रखता है, और उनका भाग सदैव बना रहेगा, विपत्ती के समय उनकी आशा ना तूटेगी, और ना वे लजजित होंगे, और आ वे धुएं की नाई बिलाई जाएंगे, दुष्ट रिर्ण लेता है और भरता नहीं, परन्तु धर्मी अनुग्रय करके दान देता है, क्योंकि जो उससे आशीश पाते हैं, वे प्रिथ्वी के अधिकारी होंगे, परन्तु जो उससे शापित होते हैं, वे नाश हो जाएं मनुष्य की गती यहवा की ओर से द्रिड होती है, और उसके चलन से वे प्रसन रहता है, चाहे वे गिरें, तो भी पड़ा ना रह जाएगा, क्योंकि यहवा उसका हाथ थामे रहता है, मैं लड़कपन से लेकर बुड़ापे तक देखता आया हूं, परन्तु ना तो कभी ध रिंड देता है, और उसके वंश पर आशीश पलती रहती है, बुराई को छोड़ और भलाई कर, और तु सरवदा बना रहेगा, क्योंकि यहवा नयाय से प्रीती रखता, और अपने भक्तों को ना तजेगा, उनकी तो रक्षा सदा होती है, प्रन्तु दुष्टों का रिंदी की बाते करता, और नयाय का वचन कहता है, उसके परमेश्वर की विवस्था, उसके हिर्दे में बनी रहती है, उसके पैर नहीं फिसलते, दुष्ट धर्मी की ताक में रहता है, और उसके मार डालने को यतन करता है, यहोवा उसको उसके हाथ में ना छोड़ेगा, और जब उसका विचार किया जाए, तब वे उसे दोशी ना ठहराएगा, यहोवा की बात जोता रहे, और उसके मार पर बना रहे, और वे तुझे बढ़ा कर पृत्वी का अधिकारी कर देगा, जब दुष्ट काट डाले जाएंगे, तब तु देखेगा, मैंने दुष्ट को बड़ा प्राक्रमी और ऐसा फैलता हुआ देखा, जैसा कोई हरा पेड अपने निज भूमी में फैलता है, परन्तु जब कोई उधर से गया, तो देखा कि वे वहाँ है ही नहीं, और मैंने भी उसे ढूंडा, परन्तु कहीं ना पाया, खरे मनुष्य प्रद्रिष्टी क और धर्मी को देख, क्योंकि मेल से रहने वाले पुरुष्य का अंतुफल अच्छा है, परन्तु अपराधी एक साथ सत्यनाश किये जाएंगे, दुष्टों का अंतुपल सर्वनाश है, धर्मियों की मुक्ती यहोवा की ओर से होती है, संकट के समय वे उनका द्रिड़ करता है, इसलिए कि उन्होंने उसमें अपनी शरण ली है। है यहोवा, क्रोध में आकर मुझे जिड़क ना दे, और ना जलजलाहट में आकर मेरी ताड़ ना कर, क्योंकि तेरे तीर मुझ में लगे हैं, और मैं तेरे हाथों के नीचे दबा हूँ, तेरे क्रोध के कारण मेरे शरीर में कुछ भी आरुग्यता नहीं, और मेरे पाप क कारण मेरी हड्डियों में कुछ भी चैन नहीं क्योंकि मेरे अधर्म के कामों में मेरा सिर डूब गया और वे भारी बोज की नाई मेरे सहने से बाहर हो गए हैं मेरी मूड़ता के कारण से मेरे कोड़े खाने के घाव बसाते हैं और सड़ गए हैं मैं बहुत दुखी हूं और शरीर में आरोग्यता नहीं मैं निर्बल और बहुत ही चूर हो गया हूं मैं अपने मन की घबरहट से कराता हूं हे प्रभू मेरी सारी अभिलाशा तेरे समुक हैं और मेरा कराना तुझ से चिपा है मेरा हिर्दे धड़कता है मेरा बल घटता जाता है और मेरी आखों की जो से अलग हो गए और मेरे कटुमबी भी दूर जा खड़े हुए मेरे प्रान के ग्रहक मेरे लिए जाल बिछाते हैं और मेरी हानी के यतन करने वाले दुष्टता की बाते बोलते और दिन भर छल की युक्ति सोचते हैं परन्तु मैं बहरे की नाई सुनता ही नहीं और मैं से के तुल्य हूं जो कुछ नहीं सुनता और जिसके मूं से विवात की कोई बात नहीं निकलती परन्तु हे यहवा मैंने तुझ ही पर अपनी आशा लगाई है हे प्रभू मेरे परमेश्वर तू ही उत्तर देगा क्योंकि मैंने कहा ऐसा नहो कि वेद मुझ पर आनंद करें जो जब मेरा पाउप फिसल जाता है तब मुझ पर अपनी बड़ाई मारते हैं क्योंकि मैं तो अब गिरने ही पर हूँ और मेरा शोक निरंतर मेरे सामने है इसलिए कि मैं तो अपने अधरुम को प्रगट करूँगा और अपने पाउप के कारण खेदित रहूँगा परन्त जwedव मेरे शत्रू फरतीले और सामर्थी हैं और मेरे विरोधी बैरी पौत हो गए हैं जो भलाई के बदले में बुराई करते हैं वे bी मेरे भलाई के पीछे चलने के कारण मुझ سے विरोध करते हैं हे यहवा मुझे छोड़ ना दे हे मेरे परमेश्वर मुझसे दूर ना हो हे यहवा हे मेरे उधार करता मेरी सहायता के लिए पुर्ती कर भजन 49, कुल्पध 13 मैंने कहा मैं अपनी चालचलन में चौकसी करूँगा ताकि मेरी जीब से पाप ना हो जब तक दुष्ट मेरे सामने है तब तक मैं लगाम लगाए अपना मूबंद किये रहूंगा मैं मौन धारन कर गुंगा बन गया और भलाई की ओर से भी चुप्पी सादे रहा और मेरी पीड़ा बढ़ गई मेरा हिर्दे अंदर ही अंदर जल रहा था सोचते सोचते आग भड़क उठी तब मैं अपनी जीब से बोल उठा हे यहवा ऐसा कर कि मेरा अंत मुझे मालूम हो जाए और यह भी कि मेरी आयू के दिन कितने हैं जिससे मैं जान लूँ कि मैं कैसा अनित्ते हूँ देख तूने मेरे आयू बालिष्थ भर की रखी है और मेरी अवस्था तेरी दृष्टी में कुछ है ही नहीं सच मुझ सब मनुष्य कैसे ही स्थिर क्यों न हूँ तो भी व्यर्थ ठहरे हैं सच मुझ मनुझ मनुष्य छाया सचलता फिरता है सच मुझ वे व्यर्थ घबराते हैं वे धन का संच्य तो करता है परन्तु नहीं जानता कि उसे कौन लेगा और अब हेई प्रभू मैं किस बात की बार जो हूँ मेरी आशा तो तेरी और लगी है मुझे मेरे सब अपरादों के बंधन से चुडा ले मूड मेरी निंदा ना करने पाएं मैं गूंगा बन गया और मू ना खोला क्योंकि ये काम तू ही ने किया है तूने जो भी पत्ती मुझे पर डाली है उसे मुझे से दूर कर दे क्योंकि मैं तो तेरे हाथ की मार से भस्म हुआ जाता हूँ जब तू मनुष्य को अधर्म के कारण दपट दपट कर ताड़ना देता है तब तू उसकी सुंदर्ता को पतिंगे की नाई नाश करता है सच मुझ सब मनुष्य रिधा अभिमान करते हैं हे यहोवा मेरी प्रातना सुन और मेरी दोहाई पर कान लगा मेरा रोना सुनकर शांत ना रह क्योंकि मैं तेरे संग एक परदेशी यात्रे की नाई रहता हूँ और अपने सब पुर्खाओं के समान परदेशी हूँ आह इससे पहले की मैं यहां से चला जाओं और ना रह जाओं मुझे बचा ले जिससे मैं प्रदीप्त जीवन प्राप्त करूँ भजन चालिस कुलपद सत्रा मैं धीरच से यहवा की बाट चोता रहा और उसने मेरी और जुक कर मेरी दोहाई सुनी उसने मुझे सत्यनाश के गड़े और दलदल की कीच में से उबारा और मुझे को चटान पर खड़ा करके मेरे पैरों को द्रिड किया है और उसने मुझे एक निया गीत सिखाया जो हमारे परमेश्वर की स्तूती का है वह तेरे यह देखकर डरेंगे और यहोवा पर भरुसा रखेंगे क्या ही धन्य है वह पुरुष जो यहोवा पर भरुसा करता है और अभिमानियों और मिथ्या की और मुझे वालों की और मुझे ना फेरता हूँ हे मेरे परमेशो यहोवा तुने बहुत से काम किये हैं जो आश्चर कर्म और कल्पनाई तू हमारे लिए करता है वे बहुत सी हैं तेरे तुले कोई नहीं मैं तो चाहता हूँ कि खोल कर उनकी चर्चा करूँ परन्तू उनकी गिंती नहीं हो सकती मेल बली और अन बली से तू प्रसन नहीं होता तूने मेरे कान खोद कर खोले हैं होम बली और पाप बली तूने नहीं चाहा तब मैंने कहा देख मैं आया हूँ क्योंकि पुस्तक पे मेरे विशे ऐसा ही लिखा हुआ है हे मेरे परमेश्वर मैं तेरी इच्छा पूरी करने से और तेरी विवस्था मेरे अंत करण में बनी है मैंने बड़ी सभा में धर्म के शुप समाचार का प्रचार किया है देख मैंने अपना मुँ बंद नहीं किया हे यहुआ तू इसे जानता है मैंने तेरा धर्म मन ही में नहीं रखा मैंने तेरी सच्चाई और तेरे किये हुए उधार की चर्चा की है मैंने तेरी करुणा और सत्यता बड़ी सभा में गुप्त नहीं रखी हे यहोवा तू भी अपनी बड़ी दिया मुझे पर से ना हटा ले तेरी करुणा और सत्यता से निरंतर मेरी रक्षा होती रहे क्योंकि मैं अंगिनित बुराईयों से घिरा हुआ हूँ मेरे अधर्म के कामों ने मुझे आपकड़ा और मैं द्रिष्टी नहीं उठा सकता वे गिंती में मेरे सेर के बालों से भी अधिक है इसलिए मेरा हिर्दे तूट किया हे यहवा किर्पा करके मुझे छुडा ले हे यहवा मेरी साहिता के लिए फुर्ती कर जो मेरे प्राण के खोच में हैं वे सब लज्जित हों और उनके मुझ काले हों और पीछे हटाए और निरादर किये जाए जो मेरी हानी से प्रसन होते हैं जो मुझसे आहा आहा कहते हैं वे अपनी लज्जा के मारे विस्मित हों परन्तु जितने तुझे ढूंडते हैं वे सब तेरे कारण हर्शित और आनंदित हों जो तेरा किया हुआ उधार चाहते हैं वे निरंतर कहते रहें यहोवा की बड़ाई हूँ, मैं तो दीन और दरिद्र हूँ, तो भी प्रभु मेरी चिंता करता है, तू मेरा सहायक और छुडाने वाला है, हे मेरे परमेश्वर विलम ना कर। भजन 41, कुल्पद 13 क्या ही धन्य है वे, जो कंगाल की सुधी रखता है, विपत्ती के दिन यहोवा उसको बचाएगा, यहोवा उसकी रक्षा करके उसको जीवित रखेगा, और वे प्रिथ्वी पर भाग्यवान होगा, तू उसको शत्रों की इच्छा पर ना छोड़, जब वे व्याधी के मारे सेच पर पड़ा हो, तब यहोवा उसे संभालेगा, तू रोग में उसके पूरे बिच्छोने को उलटकर ठीक करेगा, मैंने कहा, हे यहोवा, मुझ पर अनुग्रह कर, मुझ को चंगा कर, क्योंकि मैंने तो तेरे विरुद पाप किया है, मेरे शत्रों यह कहकर मेरी बुरा कि उसका मन अपने अंदर अधर्म की बातें संचे करता है, और बाहर जाकर उनकी चर्चा करता है, मेरे सब बैरी मिलकर, मेरे विरुद काना पूसी करते हैं, वे मेरे ही विरुद होकर, मेरी हानी की कलपना करते हैं, वे कहते हैं कि इसे तो कोई बुरा रोग लग गया है, अ जो मेरी रोटी खाता था उसने भी मेरे विरुदलात उठाई है परंतु हे यहोवा तू मुझ पर अनुग्रय करके मुझ को उठा ले कि मैं उनको बदला दूँ मेरा शत्रू जो मुझ पर जैवंत नहीं हो पाता इससे मैंने जान लिया है कि तू मुझ से प्रसन है और मुझ आदी से अनंतकाल तक धन्य है आमीन फिर आमीन भजन बे आलिस कुलपद ग्यारा जैसे हरनी नदी के जल के लिए हाफती है वैसे ही हे परमेश्वर मैं तेरे लिए हाफता हूँ जीवते ईश्वर परमेश्वर का मैं प्यासा हूँ मैं कब जाकर परमेश्वर को अपना मुझ दिखाऊंगा मेरे आशू दिन और रात मेरा आहार हुए है और लोग दिन भर मुझसे कहते रहते हैं तेरा परमेश्वर कहा है? मैं भीड के संग जाया करता था मैं जैजैकार और धन्यवाद के साथ उत्सव करने वाली भीड के बीच में परमेश्वर के भवन को धीरे धीरे जाया करता था ये समर्ण करके मेरा प्राण शोकित हो जाता है हे मेरे प्राण तू क्यों गिरा जाता है और तू अंदर ही अंदर क्यों व्याकुल है परमेश्वर पराशा लगाए रहे क्योंकि मैं उसके दर्शन से उधार पाकर फिर उसका धन्यवाद करूंगा हे मेरे परमेश्वर मेरे प्राण मेरे भीतर गिरा जाता है इसलिए मैं यर्दन के पास के देश से और हेमरोन के पहाडों और मिसगार की पहाडी के उपर से तुझे समर्ण करता हूँ तेरी जलधाराओं का शब्द सुनकर जल जल को पुकारता है तेरी सारी तरंगों और लहरों में मैं डूब के आ हूँ तो भी दिन को यहोवा अपनी शक्ती और करूना प्रगट करेगा और रात को भी मैं उसका गीत काऊंगा और अपने जीवन दाता ईश्वर से प्रातना करूँगा मैं इश्वर से जो मेरी चक्तान है कहूंगा तू मुझे क्यों भूल गया मैं शत्रू के अंधेर के मारे क्यों शोक का पहरावा पहने हुए चलता फिरता हूं मेरे सताने वाले जो मेरी निंदा करते हैं मानो उससे मेरी हड़ियां चूर चूर होती है मानो कटार से चिदी जाती है क्योंकि वे दिन भर मुझे कहते रहते हैं तेरा परमेश्वर कहा है हे मेरे प्राण तू क्यों गिरा जाता है तू अंदर ही अंदर क्यों व्याकुल है परमेश्वर पर भरोसा रख क्योंकि वे मेरे मुख की चमक और मेरा परमेश्वर है मैं फिर उसका धन्यवाद करूँगा भजन ते आलिस कुलपध पांच हे परमेश्वर मेरा नयाय चुका और विधर्मी जाती से मेरा मुकदमा लड़ मुझको छली और कुटिल पुरिश से बचा क्योंकि हे परमेश्वर तू ही मेरी शर्ण है तूने क्यों मुझे त्याग दिया है मैं शत्रू के अंधेर के मारे शोक का पहरावा पहने हुए क्यों फिरता रहूं अपने प्रकाश और अपनी सच्चाई को भेज वे मेरी अगवाई करें वे ही मुझको तेरे पवित्र परवत पर और तेरे निवास थान में पहुँचाएं तब मैं परमेश्वर की वेदी के पास जाऊंगा उस इश्वर के पास जो मेरे अति आनंद का कुंड है और हे परमेश्वर हे मेरे परमेश्वर मैं वीना वजा बजाकर तेरा धन्यवाद करूँगा हे मेरे प्राण तू क्यों गिरा जाता है तू अंदर ही अंदर क्यों व्याकुल है परमेश्वर पर भरोसा रख क्योंकि वे मेरे मुक की चमक और मेरा परमेश्वर है मैं फिर उसका धन्यवाद करूँगा भजन चुवालिस कुल्पध छबिस ये परमेश्वर हमने अपने कानों से सुना हमारे बाप दादों ने हमसे वर्णन किया है कि तू ने उनके दिनों में और प्रचीन काल में क्या क्या काम किये है तू ने अपने हाथ से जातियों को निकाल दिया और इनको बसाया तू ने देश-देश के लोगों को दुख दिया और इनको चारों और फैला दिया क्योंकि वे ना तो और तेरी भुजा और तेरे प्रसन मुख के कारण जैवंत हुए क्योंकि तू उनको चाहता था हे परमेश्वर तू ही हमारा महराजा है तू याकूब के उधार की आग्या देता है तेरे सहारे से हम अपने द्रोहियों को धकेल कर गिरा देंगे तेरे नाम के प्रताप से हम अपने विरोधियों को रौन देंगे क्योंकि मैं अपने धनुश पर भरोसा ना रखूँगा और ना अपनी तलवार के बल से बचूँगा परन्तु तू ही ने हमको द्रोहियों से बचाया है और हमारे बैरियों को निराश और लज्जित किया है हम पर मेश्वर की बढ़ाई दिन भर करते रहते हैं और सदैव तेरे नाम का धन्यवाद करते रहेंगे तो भी तूने अब हमको त्याग दिया और हमारा अनादर किया है और हमारे दलों के साथ आगे नहीं जाता तू हमको शत्रू के सामने से हटा देता है और हमारे बैरी मन माने लूट मार करते है तूने हमें कसाई के भेडों के समान कर दिया है और हमको अन्य जातियों में तितर बितर किया है तू अपनी प्रजा को सेंत मेंद बेच डालता है प्रन्तु उनके मोल से तू धनी नहीं होता तू हमारे पडोसियों से हमारी नाम धराई कराता है और हमारे चारों ओर के रहने वाले हमसे हसी ठठा करते हैं तू हमको अन्य जातियों के बीच में उपमा ठहराता है और कलंक लगाने और निंदा करने वालों के बोल से और शत्रू और बदला लेने वालों के कारण बुरा भला कहने वालों और निंदा करने वालों के कारण ये सब कुछ हम पर बीता तो भी हम तुझे नहीं भूले ना तेरी वाचा के विशे विश्वास खात किया है हमारे मन ना बहके और ना हमारे पैर तेरी बाट से मुड़े तो भी तू ने हमें गीदरों के स्थान में पीस डाला और हमको घोर अंधकार में छिपा दिया है यदि हम अपने परमेश्वर का नाम भूल जाते या किसी पराई देवता की ओर अपने हाथ फैलाते तो क्या परमेश्वर इसका विचार ना करता क्योंकि वे तो मन की गुप्त बातों को जानता है प्रन्तु हम दिन भर तेरे निमित मार डाले जाते हैं और उन भेडों के समान समझे जाते हैं जो वद होने पर हैं ये प्रभू जाग तू क्यों सोता है उठ हमको सदा के लिए त्याग ना दे तू क्यों अपना मूँ चिपा लेता है और हमारा दुख और सताया जाना भूल जाता है हमारा प्रान मिट्टी से लग गया हमारा पेट भूमी से सट गया है हमारी सहायता के लिए उठ खड़ा हो और अपनी करुणा के निमित हमको छुडा ले भजन पेंटालिस कुलपध सत्रा मेरा हिर्दे एक सुंदर विशे की उमंग में उमड रहा है जो बात मैंने राजा के विशे रची है उसको सुनाता हूँ मेरी चीब निपुन लेखक की लेखनी बनी है तू मनुष्य की संतानों में परम सुंदर है तेरे होंटों में ग्रे भरा हुआ है इसलिए परमेश्वर ने तुझे सदा के लिए आशीश दी है हेवीर तू अपनी तलवार को जो तेरा विभव और प्रताब है अपनी कटी पर बांध सत्यता नमरता और धर्म के निमत अपने एश्वर्य और प्रताब पर सफलता से सवार हूँ तेरा द देश के लोग गिरेंगे राजा के शत्रूओं के हिर्दे उनसे चिदेंगे हे परमेश्वर तेरा सिहासन सदा सरवदा बना रहेगा तेरा राज दंड न्याय का है तूने धर्म से प्रिति और दुष्टता से बैर रखा है इस कारण परमेश्वर ने हां तेरे परमेश्व गंधरस अगर और तेज से सुगंदित है तू हाथी दान्त के मंदिरों में तार वाले बाजों के कारण आनंदित हुआ है तेरी प्रतिष्टित इस्त्रियों में राजकुमारियां भी है तेरी दाहिनी और पट्रानी उपीर के कुंदन से विभूशित खड़ी है हे राजकुमारी सुन और कान लगा कर ध्यान दे अपने लोगों और अपने पिता के घर को भूल जा और राजा तेरे रूप की चाह करेगा क्योंकि वे तो तेरा प्रबु है तू उसे दंडवित कर सोर की राजकुमारी भी भेंट करने के लिए उपस्तित होगी प्रजा के धनवान लोग तुझे प्रसन करने का यत्न करेंगे राजकुमारी महल में अतिश्यो भामान है उसके वस्त्र में सुनहले बूटे कड़े हैं वे बूटे दार वस्त्र पहने हुए राजा के पास पहुँचाई जाएगी जो कुमारिया उसकी सहेलिया है वे उसके पीछे पीछे चलती हुई तेरे पास पहुँचाई जाएगी वे आनन्दित और मगन होकर पहुंचाई जाएंगी और वे राजा के महल में प्रवेश करेंगी तेरे पित्रों के स्थान पर तेरे पुत्र होंगे जिनको तु सारी पृत्वी पर हाकिम ठहराएगा मैं ऐसा करूँगा कि तेरे नाम की चर्चा पीडी से पीडी तक होती रहेगी इस कारण देश देश के लोग सदा सर्वदा तेरा धन्यवाद करते रहेंगे भजन 46 कुलपद 11 परमेश्वर हमारा शरंस्थान और बल है संकट में अति सहच से मिलने वाला सहायक इस कारण हमको कोई भाय नहीं चाहे पृत्वी उलट जाए और पहार समुद्र के बीच में डाल दिये जाए चाहे समुद्र गर्जे और फेन उठाए और पहार उसकी बाड़ से काम पठे एक नदी है जिसकी नहरों से परमेश्वर के नगर में अर्थात परमप्रधान के पवित्र निवास भवन में आनंध होता है परमेश्वर उस नगर के बीच में है वे कभी टलने का नहीं पौफटे ही परमेश्वर उसकी सहायता करता है जाती जाती के लोग ज़ला उठे राज्य राज्य के लोग दगमागाने लगे वे बोल उठा और प्रित्वी पिघल गई सेनाओं का यहोवा हमारे संग है याकूब का परमेश्वर हमारा उंचा गड़ है आओ यहोवा के महाकर्म देखो कि उसने प्रित्वी पर कैसा कैसा उजाड किया है वे प्रित्वी की छोड तक लड़ाईयों को मिटाता है वे धनुष को तोड़ता और भाले को दो टुकड़े कर डालता है और रथो को आग में जोख देता है चुप हो जाओ और जान लो कि मैं ही परमेश्वर हूँ मैं जात्यों में महान हूँ मैं प्रित्वी भर में महान हूँ सेनाओं का यहोवा हमारे संग है याकूब का परमेश्वर हमारा उँचा गड़ है भजन सिंतालिस कुलपध नौ हे देश देश के सब लोगो तालियां बजाओ उँचे शब्द से परमेश्वर के लिए जैजाकार करो क्योंकि यहोवा परमप्रधान और भर योग्य है वे सारी प्रित्वी के उपर महराजा है वे देश के लोगों को हमारे समुख नीचा करता और अन्यजातियों को हमारे पावों के नीचे कर देता है वे हमारे लिए उत्तम भाग चुन लेगा जो उसके प्रिये याकूब के घमंड का कारण है परमेश्वर जैजेकार सहित यहोवा नरसिंगे के शब्द के साथ उपर गया है परमेश्वर का भजन गाउ भजन गाउ अमारे महराजा का भजन गाउ भजन गाउ क्योंकि परमेश्वर सारी प्रित्वी का महराजा है समझ बूज कर बुद्धी से भजन गाउ परमेश्वर जाती जाती पर राज्य करता है परमेश्वर अपने पवित्र सीहासन पर विराजमान है राज्ये राज्ये के रईस इब्राहिम के परमेश्वर की प्रजा होने के लिए कठे होए हैं क्योंकि पृत्वी की ढालें परमेश्वर के वश्च में हैं वै तो शिरोमनी है भजन अर्टालिस कुल्पद चौदा हमारे परमेश्वर के नगर में और अपने पवित्र परवत पर यहोवा माहान और अतिस्तूति के योग्य है सियान परवत उल्चाई में सुन्दर और सारी पृत्वी के हर्ष का कारण है राजा धिराज का नगर उत्री सिरे पर है उसके महलों में परमेश्वर उंचा गड़ माना गया है क्योंकि देखो राजा लोग इकठे हुए वे एक संग आगे बढ़ गए उन्होंने आप ही देखा और देखते ही विस्मित हुए वे घबरा कर भाग गए वहां कपकपी ने उनको आपकड़ा और जच्चा किसी पीडाएं उन्हें होने लगी तुप पूरवी वायू से तरशीश के जहाजों को तोड़ डालता है सेनाओं के यहोवा के नगर में अपने परमेश्वर के नगर में जैसा हमने सुना था वैसा देखा भी है परमेश्वर उसको सदा द्रड और स्थर रखेगा हे परमेश्वर हमने तेरे मंदिर के भीतर तेरी करुणा पर ध्यान किया है हे परमेश्वर तेरे नाम के योग्य तेरी स्तूती पृत्वी की छोड़ तक होती है तेरा दाहिना हाथ धर्म से भरा है तेरे न्याय के कामों के कारण सियोन परवत आनंद करें और यहूदा के नगर की पुत्रियां मगन हो सियोन के चारों ओर चलो और उसकी परिक्रमा करो उसके गुमबटों को गिन लो उसकी शहर पना पर दृष्टी लगाओ उसके महलों को ध्यान से देखो जिससे कि तुम आने वाली पीडी के लोगों से इस बात का वर्णन कर सको क्योंकि यह परमेश्वर्ग सदा सरवदा हमारा परमेश्वर है वे मृत्यों तक हमारी अगवाई करेगा भजन उन्चास कुलपद बीस हे देश-देश के सब लोगों यह सुनो हे संसार के सब निवासियों कान लगाओ क्या उंच, क्या नीच क्या धनी, क्या दरिद्र कान लगाओ मेरे मूँ से बुद्धी की बातें निकलेंगी और मेरे हिर्दे की बातें समझ की होंगी मैं नितिवचन की ओर अपना कान लगाऊंगा मैं वीणा बजाते हुए अपनी गुप्त बात प्रकाशित करूँगा विपत्ती के दिनों में जब मैं अपने अडंगा मारने वालों की बुराई से घिरूं तब मैं क्यों डरूं जो अपनी संपत्ती पर भरोसा रखते और अपने धन की बहतायत पर फूलते हैं उन में से कोई अपने भाई को किसी भांती चुड़ा नहीं सकता और ना परमेश्वर को उसकी संती रियाशित में कुछ दे सकता है क्योंकि उनके पराण की चुड़ाती भारी है वे अंत तक कभी न चुका सकेंगे कोई ऐसा नहीं जो सदैव जिवित रहे और कब्र को ना देखे क्योंकि देखने में आता है कि बुद्धिमान भी मरते हैं और मूर्क और पश्यू सरीखे मनुष्य भी दोनों नाश होते हैं और अपनी संपत्ती आरों के लिए छोड़ जाते हैं वे मन ही मन ये सोचते हैं कि उनका घर सदा स्थर रहेगा और उनके निवास पीडी से पीडी तक बने रहेंगे इसलिए वे अपनी अपनी भूमी का नाम अपने अपने नाम पर रखते हैं प्रन्तु मनुष्य प्रतिष्टा पाकर भी स्थर नहीं रहता वे पश्यों के समान होता है जो मर मिटते हैं उनकी एक चाल उनकी मुर्कता है तो भी उनके बाद लोग उनकी बातों से प्रसन होते हैं वे अधुलोग की मानो भेड बकरिया ठहराए गए हैं मृत्यू उनका गडेरिया ठहरी और बिहान के सीधे लोग उन पर प्रभुता करेंगे और उनका सुन्दर रूप अधुलोग का कौर हो जाएगा और उनका कोई आधार ना रहेगा परंतु परमेश्वर मेरे प्राण को अधुलोग के वश से चुड़ा लेगा क्योंकि वही मुझे ग्रहन कर अपनाएगा जब कोई धनी हो जाए और उसके घर का विभव बढ़ जाए तब तु भई ना खाना क्योंकि वह मर कर कुछ भी साथ ना ले जाएगा ना उसका विभव उसके साथ कब्र में जाएगा चाहे वह जीते जी अपने आपको धन्य कहता रहे जब तु अपनी भलाई करता है तब वह लोग तेरी प्रशंसा करते हैं तो भी वह अपने पुर्खाओं के समाज में मिलाया जाएगा जो कभी उज्याला ना देखेंगे मनुश्य चाहे प्रतिष्टित भी हों प्रंतु यदी वह समझ नहीं रखते तो वह पशों के समान हैं जो मर मिटते हैं भजन पचास कुलपध तईस ईश्वर परमेश्वर यहोवा ने कहा है और उद्याचल से लेकर अस्ताचल तक पृत्वी के लोगों को बुलाया है सियौन से जो परम सुन्दर है परमेश्वर ने अपना तेज दिखाया है हमारा परमेश्वर आएगा और चुपचाप ना रहेगा आग उसके आगे आगे भस्म करती जाएगी और उसके चारों और बड़ी आंधी चलेगी वे अपनी प्रजा का न्याय करने के लिए उपर के आकाश को और प्रित्वी को भी पुकारेगा मेरे भक्तों को मेरे पास इकठा करो जीनों ने बलिदान चड़ाकर मुझसे वाचा बांधी है और स्वर्ग उसके धर्मी होने का प्रचार करेगा क्योंकि परमेश्वर तो आप ही ने आई है हे मेरी प्रजा सुन मैं बोलता हूँ और हे इस्राइल मैं तेरे विशे साक्षी देता हूँ परमेश्वर तेरा परमेश्वर मैं ही हूँ मैं तुझ पर तेरे मेल बलियों के विशे दोश नहीं लगाता तेरे होम बली तो नित्ते मेरे लिए चड़ते हैं मैं ना तो तेरे घर से बैल ना तेरे पशुशालों से बकरे ले लूँगा क्योंकि वन के सारे जीव जन्तू और हजारों पहाडों के जानवर मेरे ही हैं पहाडों के सब पक्षियों को मैं जानता हूं और मैदान पर चलने फिरने वाले जानवर मेरे ही है यदि मैं भूका होता तो तुझ से ना कहता क्योंकि जगत और जो कुछ उसमें है वे मेरा है क्या मैं बैल का मास खाऊं या बक्रों का लहूद प्यूँ पर मेश्वर का धन्यवाद ही का बलिदान चड़ा और प्रमभरधान के लिए अपनी मनते पूरी कर और संकत के दिन मुझे पुकार मैं तुझे चुडाऊंगा और तू मेरी महमा करने पाएगा प्रंतु दुष्ट से परमेश्वर कहता है तुझे मेरी विध्यों का वर्णन करने से क्या काम तू मेरी वाचा की चर्चा क्यों करता है तू तो शिक्षा से बैर करता और मेरे वच्चनों को तुझ जानता है जब तूने चोर को देखा तब उसकी संगती से प्रसन हुआ और पर इस्तरी ग्यामियों के साथ भागी हुआ तूने अपना मुँ बुराई करने के लिए खोला और तेरी जीब चल की बाते गरती है तू बैठा हुआ अपने भाई के विरुद बोलता और अपने सगे भाई की चुगली खाता है ये काम तूने किया और मैं चुप रहा इसलिए तूने समझ लिया कि परमेश्वर बिलकुल मेरे समान है परन्तु मैं तुझे समझाऊंगा और तेरी आँखों के सामने सब कुछ अलग अलग दिखाऊंगा है ईश्वर को भूलने वालो ये बात भली बाती समझ लो कहीं ऐसा नहो कि मैं तुमें फार डालू और कोई छुडाने वाला ना हो धन्यवाद के बलिदान का चड़ाने वाला मेरी महिमा करता है और जो अपना चरित्र उत्तम रखता है उसको मैं परमेश्वर का किया हुआ उध्धार दिखाऊंगा भजन इक्यावन कुलपद उन्निस हे परमेश्वर अपनी करुणा के अनुसार मुझ पर अनुग्रै कर अपनी बड़ी द्या के अनुसार मेरे अपराधों को मिटा दे मुझे भली भाती धोकर मेरा अधरम दूर कर और मेरा पाप छुडा कर मुझे शुद कर मैं तो अपने अपराधों को जानता हूँ और मेरा पाप निरंतर मेरी द्रिष्टी में रहता है मैंने केवल तेरे ही विरुद पाप किया और जो तेरी दृष्टी में बुरा है वही किया है ताकि तू बोलने में धर्मी और न्याय करने में निश्कलंग ठहरे देख मैं अधरम के साथ उत्पन हुआ और पाप के साथ अपनी माता के गरब में पड़ा देख तू हिर्दे की सच्चाई से प्रसन होता है और मेरे मन ही में ग्यान सिखाएगा जूफा से मुझे शुद कर तो मैं पवित्र हो जाऊंगा मुझे धो और मैं हिम से भी अधिक श्वेद बनूँगा मुझे हर्ष और आनंद की बाते सुना जिससे जो हडिया तूने तोड़ डाली है वे मगन हो जाए अपना मुख मेरे पापों की ओर से फेर ले और मेरे सारे अधर्म के कामों को मिटा डाल हे परमेश्वर मेरे अंदर शुद मन उत्पन कर और मेरे भीतर स्थिर आत्मा नए सिरे से उत्पन कर मुझे अपने सामने से निकाल ना दे और अपने पवितर आत्मा को मुझे अलग ना कर अपने किये हुए उधार का हर्ष मुझे फिर से दे और उधार आत्मा दे कर मुझे संभाल तब मैं अपराधियों को तेरा मार्ग सिखाऊंगा और पापी तेरी और फिरेंगे हे परमेश्वर हे मेरे उधार करता परमेश्वर मुझे हत्या के अपराद से छुडा ले तब मैं तेरे धर्म का जैजेकार करने पाऊंगा हे प्रभू मेरा मुँख खोल दे तब मैं तेरा गुनान वाद कर सकूंगा क्योंकि तू मेल बली से प्रसन नहीं होता नहीं तो मैं देता होम बली से भी तू प्रसन नहीं होता तूटा मन परमेश्वर के योग्य बलिदान है हे परमेश्वर तू तूटे और पिसे हुए मन को तुछ नहीं जानता प्रसन होकर सियोन की भलाई कर यरुश्लम की शहरपना को तु बना तब तु धर्म के बलिदानों से अर्थात सरवांग पशों के होंबली से प्रसन होगा तब लोग तेरी वेदी पर बैल चड़ाएंगे भजन बावन कुलपद नौ हे वीर तु बुराई करने पर क्यों खमंट करता है इश्वर की करुणा तो अनन्थ है तेरी जीब केवल दुश्टता गड़ती है सान धरे हुए अस्तुरे की नाई वे चल का काम करती है तु भलाई से बढ़कर बुराई में और अधरम की बात से बढ़कर जूट से प्रिती रखता है हे छली जीब तु सब विनाश करने वाली बातों से प्रसंद रहती है निश्चे ईश्वर तुझे सदा के लिए नाश कर देगा वे तुझे पकड़ कर तेरे डेरे से निकाल देगा और चीवतों के लोग से तुझे उखार डालेगा तब धर्मी लोग इस खटा को देखकर डर जाएंगे और यह कहकर उस पर हसेंगे कि देखो यह वही पुरुष है जिसने परमेश्वर को अपनी शरण नहीं माना परन्तु अपने धन की बहतायत पर भरोसा रखता था और अपने को दुष्टता में दृड़ करता रहा परन्तु मैं तो परमेश्वर के भवन में हरे जलपाई के वरिक्ष के समान हूँ मैंने परमेश्वर की करुणा पर सदा सर्वदा के लिए भरोसा रखा है मैं तेरा धन्यवाद सर्वदा करता रहूंगा क्योंकि तू ही ने यह काम किया है मैं तेरे ही नाम की बाट जोता रहूंगा क्योंकि यह तेरे पवित्र भक्तों के सामने उत्तम है भजन त्रेपन कुलपद छे मूड ने अपने मन में कहा है कि कोई परमेश्वर है ही नहीं वे बिगड गए उन्होंने कुटिलता के गिनाने काम किये हैं कोई सुकर्मी नहीं परमेश्वर ने स्वर्ग पर से मनुश्य के उपर द्रिष्टी की ताकि देखे कि कोई बुद्धी से चलने वाला या परमेश्वर को पूछने वाला है की नहीं वे सब के सब हट गए सब एक साथ बिगड गए कोई सुकर्मी नहीं एक भी नहीं क्या उन सब अनर्थकारियों को कुछ भी ग्यान नहीं जो मेरे लोगों को ऐसे खाते हैं जैसे रोटी और परमेश्वर का नाम नहीं लेते वहां उन पर भाई चा गया जहां भाई का कोई कारण ना था क्योंकि यहोवा ने उनकी हड़ियों को जो तेरे विरुद छावनी डाले पड़े थे तितर बितर कर दिया तू ने तो ने लज्जित कर दिया इसलिए कि परमेश्वर ने उनको निकम्मा ठहराया है भला होता कि इस्राइल का पूरा उध्धार सियोन से निकलता जब परमेश्वर अपनी प्रजा को बंधुआई से लोटा ले आएगा तब याकूब बंगन और इस्राइल आनन्दित होगा भजन चौवन कुलपद साथ हे परमेश्वर अपने नाम के द्वारा मेरा उध्धार कर और अपने प्राक्रम से मेरा न्याय कर हे परमेश्वर मेरी प्रात्ना सुल्ले मेरे मूँ के वच्चनों की और कान लगा क्योंकि परदेशी मेरे विरुद उठे है और बलातकारी मेरे प्रान के ग्रहक होए है उन्होंने परमेश्वर को अपने समुख नहीं जाना देखो परमेश्वर मेरा सहायक है प्रभू मेरे प्राण के संभालने वालों के संग है वे मेरे द्रोहियों की बुराई को उन्ही पर लटा देगा हे परमेश्वर अपनी सच्चाई के कारण उन्हें विनाश कर मैं तुझे स्वेच्छा वली चड़ाऊंगा हे यहोवा मैं तेरे नाम का धन्यवाद करूँगा क्योंकि यह उत्तम है क्योंकि तुने मुझे सब दुखों से चुड़ाया है और मैं अपने शत्रों पर द्रिष्टी करके संतुष्ठ हुआ हूँ भजन पच्पन कुलपध 23 हे परमेश्वर मेरी प्रात्ना की ओर कान लगा और मेरी गिड़गिडाहट से मो ना मोड मेरी ओर ध्यान देकर मुझे उत्तर दे मैं चिंता के मारे छटपटाता हूँ और व्याकुल रहता हूँ क्योंकि शत्रू, कुलाहल और दुष्ट उप्तरव कर रहे हैं वे मुझ पर दोशा रोपन करते हैं और क्रोध में आकर मुझे सताते हैं मेरा मन भीतर ही भीतर संकट में है और मृत्यू के भई मुझ में समा गया है भई और कमकपी ने मुझे पकड़ लिया है और भई के कारण मेरे रोएं रोएं खड़े हो गए हैं और मैंने कहा भला होता कि मेरे कबूतर के से पंक होते तो मैं उड़ जाता और विश्राम पाता देखो फिर तो मैं उड़ते उड़ते दूर निकल जाता और जंगल में बसेरा लेता मैं प्रचंड ब्यार और आंधी के जोंके से बचकर किसी शर्ण स्थान में भाग जाता हे प्रभू उनको सत्यनाश कर और उनकी भाशा में गड़ बड़ी डाल दे क्योंकि मैंने नगर में उप्तरव और जगड़ा देखा है रात दिन वे उसकी शहरपना पर चड़कर चारों ओर गूमते हैं और उसके भीतर दुष्टता और उत्पात होता है उसके भीतर दुष्टता ने बसेरा डाला है और अंधेर अत्यचार और चल उसके चौक से दूर नहीं होते जो मेरी नामधराई करता है वे शत्रू नहीं था नहीं तो मैं उसको सह लेता जो मेरे विरुद बड़ाई मारता है वे मेरा बैरी नहीं है नहीं तो मैं उससे छिप चाता प्रन्तु वे तो तू ही था जो मेरी बराबरी का मनुश्य, मेरा परम्मित्र और मेरी जान पहचान का था हम दोनों आपस में कैसी मीठी-मीठी बाते करते थे हम भीड के साथ परमेश्वर के भवन को जाते थे उनको मृत्यों अचानक आदबाए वे जीवत ही अधलोग में उतर जाएं क्योंकि उनके घर और मन दोनों में बुराईया और उत्पात भरा है परन्तु मैं तो परमेश्वर को पुकारूंगा और यहोवा मुझे बचा लेगा सांच को, भोर को, दो पहर को, तीनों पहर मैं दोहाई दूंगा और कराता रहूंगा, और वे मेरा शब्द सुन लेगा जो लड़ाई मेरे विरुद मची थी, उससे उसने मुझे कुशल के साथ बचा लिया है उन्होंने तो बौतों को संग लेकर मेरा सामना किया था इश्वर जो आदी से विराजमान है, ये सुनकर उनको उत्तर देगा ये वे हैं, जिनमें कोई परिवर्त नहीं, और उनमें परमेश्वर का भए है ही नहीं उसने अपने मेल रखने वालों पर भी हाथ छोड़ा है उसने अपनी वाचा को तोड़ दिया है उसके मूँ की बाते तो मखन सी चिकनी थी, परन्तु उसके मन में लड़ाई की बाते थी उसके वचन तेल से अधिक नरम तो थे, परन्तु नंगी तलवारे थी अपना बोच यहोवा पर डाल दे, वे तुझे संभालेगा, वे धर्मी को कभी तलने ना देगा परन्तु हे परमेश्वर, तु उन लोगों को विनाश के गड़े में गिरा देगा अत्यारे और छली मनुष्य, अपनी आधी आयू तक भी जिवित ना रहेंगे परन्तु मैं तुझ पर भरोसा रखे रहूँगा भजन चपन, कुलपध तेरा हे परमेश्वर, मुझ पर अनुग्रै कर, प्योकि मनुष्य, मुझे निगलना चाहते हैं वे दिन भर लड़कर मुझे सताते हैं, मेरे द्रोही दिन भर मुझे निगलना चाहते हैं क्योंकि जो लोग अभिमान करके मुझ से लड़ते हैं, वे बहुत हैं जिस समय मुझे डर लगेगा, मैं तुझ पर भरोसा रखूँगा परमेश्वर की सहायता से मैं उसके वचन की प्रशंसा करूँगा परमेश्वर पर मैंने भरोसा रखा है, मैं नहीं डरूँगा कोई प्राणी मेरा क्या कर सकता है? वे दिन भर मेरे वचनों को उल्टा अर्थ लगा लगा कर मरोडते रहते हैं उनकी सारी कलपनाएं मेरी ही बुराई करने की होती हैं वे सब मिलकर एककठे होते हैं और चिपकर बैठते हैं वे मेरे कदमों को देखते भालते हैं मानों वे मेरे प्राणों की घात में ताक लगाए बैठे हूं क्या वे बुराई करके भी बच जाएंगे? ये परमेश्वर अपने क्रोध से देश देश के लोगों को गिरा दे तू मेरे मारे मारे फिरने का हिसाब रखता है तू मेरे आसूं को अपनी कुपी में रख ले क्या उनकी चर्चा तेरी पुस्तक में नहीं है तब जिस समय मैं पुकारूंगा उसी समय मेरे शत्रू उल्टे फिरेंगे यह मैं जानता हूँ कि परमेश्वर मेरी ओर है परमेश्वर के सहायता से मैं उसके वचन की प्रशंसा करूंगा यहोवा की सहायता से मैं उसके वचन की प्रशंसा करूंगा मैंने परमेश्वर पर भरोसा रखा है मैं ना डरूँगा मनुष्य मेरा क्या कर सकता है हे परमेश्वर तेरी मनुतों का भार मुझ पर बना है मैं तुझको धन्यवाद बली चड़ाऊंगा क्योंकि तूने मुझको मृत्यों से बचाया है तू ने मेरे पैरों को भी फिसलने से बचाया ताकि मैं इश्वर के सामने जीवतों के उज्जाले में चलू फिरूं। क्योंकि मैं तेरा शर्णागत हूँ और जब तक ये अपतिया निकलना जाएं तब तक मैं तेरे पंखों के तले शर्ण लिये रहूंगा। मैं परमप्रधान परमेश्वर को पुकारूंगा इश्वर को जो मेरे लिए सब कुछ सिद्ध करता है। परमेश्वर स्वर्ग से भेज कर मुझे बचा लेगा। जब मेरा निगलने वाला निंदा कर रहा हो परमेश्वर अपनी करुणा और सच्चाई प्रगट करेगा। मेरा प्राण सीहों के बीच में है। मुझे जलते हों के बीच में लेटना पड़ता है। अर्थात ऐसे मनुष्यों के बीच में जिनके दाथ वर्ची और तीर हैं और जिनकी जीब तेज तलवार है। हे परमेश्वर तु स्वर के उपर अती महान और तेजो मैं है, तेरी महिमा सारी पृत्वी के उपर फैल चाए, उन्होंने मेरे पैरों के लिए जाल लगाया है, मेरा प्राण धला जाता है, उन्होंने मेरे आगे गढ़ा खोदा, परंतु आप ही उसमें गिर पड़े, हे परमेश्वर मेरा मन स्थिर है, मैं गाऊंगा, वरन भजन किर्टन करूँगा, हे मेरी आत्मा जाग जाओ, हे सारंगी और विना जाग जाओ, मैं भी पाफटते ही जाग उठूंगा, हे प्रभु मैं देश के लोगों के बीच तेरा धन्यवाद करूँगा, मैं राज्य रा के लोगों के बीच में तेरा धन्यवाद गाऊंगा तेरा भजन गाऊंगा क्योंकि तेरी करुणा स्वर्ग तक बड़ी है और तेरी सच्चाई आकाश मंडल तक पहुंचती है यह परमेश्वर तू स्वर्ग के उपर अतिमहान है तेरी महिमा सारी प्रित्वी के उपर फैल भजन अठावन कुलपध क्यारा हे मनुष्यों क्या तुम सच्मुच धर्म की बात बोलते हो और हे मनुष्ये वंश्यों क्या तुम सिधाई से नयाय करते हो नहीं तुम मन ही मन में कुटल काम करते हो तुम देश भर में उब्द्रव करते जाते हो दुष्ट लोग जनमते ही पराय हो जाते हैं वे पेट से निकलते ही जूट बोलते हुए भटक जाते हैं उनमें सर्प कासा विश्य है वे उस नाग के समान है जो सुनना नहीं चाहता और इसी ही निपुर्णता से क्यों ना मंतर पड़े तो भी उसकी नहीं सुनता है परमेश्वर उनके मूँ में से दांतों को तोड़ दे है यहुवा उन जवान सीहों की दाड़ों को उखार डाल वे घुलकर बैहते हुए पानी के समान हो जाएं जब वे अपने तीर चड़ाएं तब तीर मानो दो टुकड़े हो जाएं वे घुंगे के समान हो जाएं जो घुलकर नाश हो जाता है और इस्त्री के गिरे हुए गर्ब के समान हो जिसने सूरज को देखा ही नहीं उससे पहले की तुमारी हांडियों में कांटों की आंच लगे हरे वजले दोनों को वे बव भू से धोएगा तब मनुश्य कहने लगेंगे निश्चे धर्मी के लिए फल है निश्चे परमेश्वर है जो प्रिथ्वी पर नयाय करता है भजन उन्सट कुलपद सत्रा हे मेरे परमेश्वर मुझको शत्रों से बचा मुझे उन्चे स्थान पर रखकर मेरे विरोधियों से बचा मुझको बुराई करने वालों के हाथ से बचा और हत्यारों से मेरा उधार कर क्योंकि देख वे मेरी घात में लगे हैं हे यहोवा, मेरा कोई दोश या पाप नहीं है, तो भी बलवन्त लोग मेरे विरुद इकठे होते हैं, वे मुझे निर्दोश पर दोड़ दोड़ कर लड़ने को तयार हो जाते हैं, मुझे से मिलने के लिए जाग उठ और यह देख, हे सेनाओं के परमेश्वर यहोवा, हे इ अन्य जाती वालों को दंड देने के लिए जाग, किसी विश्वास खाती अत्यचारी पर अनुग्रह ना कर, वे लोग सांच को लोटकर कुत्ते की नाई गुराते हैं, और नगर के चारों और घूमते हैं, देख वे डकारते हैं, उनके मुझे भीतर तलवारे हैं, क्योंकि वे कहते हैं, कौन सुनता है, प्रन्तु हे यहवा, तू उन पर हसेगा, तू सब अन्य जातियों को ठट्टों में उड़ाएगा, हे मेरे बल, मुझे तेरी ही आस होगी, क्योंकि परमेश्वर मेरा उंचा गड़ है, परमेश्वर करना करता हुआ मुझ से मिलेगा, परमेश हे हमारी ढाल, अपनी शक्ती से उन्हें तितर बितर कर, उन्हें दबा दे, वे अपने मुझ के पाप और हूंटों के वचन, और शाप देने और जूट बोलने के कारण, अभिमान में फसे हुए पकड़े जाए, जल जलाहट में आकर, उनका अंत कर, उनका अंत कर दे, ताक वे सांज को लोटकर, वे सांज को लोटकर, कुत्ते की नाई गुराएं, और नगर के चारो और घुमें, वे टुकड़े के लिए मारे मारे फिरें, और त्रिप्त ना होने पर रात भर वही ठहरे रहें, परन्तु मैं तेरी सामर्थ का यश्च गाऊंगा, और भोर को तेरी करुणा का जैजेकार करूंगा, क्योंकि तू मेरा उंचा गड़ है, और संकट के समय मेरा शन स्थान ठहरा है, है मेरे बल, मैं तेरा भजन गाऊंगा, क्योंकि है परमेश्वर, तू मेरा उंचा गड़, और मेरा करुणा मैं परमेश्वर है, भजन साथ कुलपध बारा हे परमेश्वर तूने हमको त्याग दिया और हमको तोड़ डाला है तू क्रोधित हुआ फिर हमको ज्यों का त्यों कर दे तूने भूमी को कमपाया और फार डाला है उसके दरारों को भर दे क्योंकि वे डगमगा रही है तूने अपनी प्रजा को कठिन दुख बुकताया तूने हमें लड़ खडा देने वाला दाख मदू पिलाया है तूने अपने डरवाईयों को जंडा दिया है कि वे सच्चाई के कारण फैराया जाए तू अपने दाइने हाथ से बचा और हमारी सुन ले कि तेरे प्रिये छुडाये जाए परमेश्वर पवित्रता के साथ बोलता है मैं प्रुफलित हूँगा मैं शकेम को बांट लूँगा और सुकोत की तराई को नपवाऊँगा गिलाद मेरा है मनश्य भी मेरा है और एप्रेम मेरे सिर का टोप यहूदा मेरा राजदंड है मौाब मेरे धोने का पातर है मैं एदोम पर अपना जूता फेकूंगा हे पलिश्टीन मेरे ही कारण जैजैकार कर मुझे गड़वाले नगर में कान पहुँचाएगा एदोम तक मेरी अगवाई किस ने की है हे परमेश्वर क्या तू ने हमको त्याग नहीं दिया हे परमेश्वर तू अपनी सेना के साथ नहीं जाता द्रोहियों के विरुद हमारी सहायता कर क्योंकि मनुश्य का किया हुआ चुटकारा वियर्थ होता है परमेश्वर की सहायता से हम विर्था दिखाएंगे क्योंकि हमारे द्रोहियों को वही रौन देगा भजन 61 कुलपद 8 हे परमेश्वर मेरा चिल्लाना सुन मेरी प्रातना की और ध्यान दे मूर्चा काते समे मैं पृत्वी की छोड से भी तुझे पुकारूँगा जो चटान मेरे लिए उंची है उस पर मुझको ले चला क्योंकि तू मेरा शर्ण सान है और शत्रू से बचने के लिए उंचा गड़ है मैं तेरे तंबू में युगानु युग बना रहूँगा मैं तेरे पंखो की ओट में शर्ण लिए रहूँगा क्योंकि है परमेश्वर तूने मेरी मनते सुनी जो तेरे नाम के डरवईये है उनका सा भाग तूने मुझे दिया है तू राजा की आयू को बहुत बढ़ाएगा उसके वर्ष पीड़ी-पीड़ी के बराबर होंगे वे परमेश्वर के समुक सदा बना रहेगा तू अपनी करुणा और सच्चाई को उसकी रक्षा के लिए ठहरा रख और मैं सरवदा तेरे नाम का भजन गागा कर अपनी मनतें हर दिन पूरी किया करूँगा भजन बासट कुलपद बारा सच्च मुच मैं चुपचाप होकर परमेश्वर की और मन लगाए हूँ मेरा उधार उसी से होता है सच्च मुच वही मेरी चटान और मेरा उधार है वह मेरा गड़ है मैं बहुत ना डिगूंगा तुम कब तक एक बुरुष पर धावा करते रहोगे कि सब मिलकर उसका खात करो वह तो चुकी हुई भीत या गिरते हुए बाड़े के समान है सच्च मुच वे उसको उसके उँचे पर से गिराने की समत्ती करते है वे जूट से प्रसन रहते है मूँ से तो वे आश्रवा देते पर मन में कोसते है हे मेरे मन परमेश्वर के सामने चुपचाप रह क्योंकि मेरी आशा उसी से है सच्च मुच वे ही मेरी चटान और मेरा उधार है वे मेरा गड़ है इसलिए मैं ना डिगूंगा मेरा उधार और मेरी महिमा का आधार परमेश्वर है मेरी द्रिड चटान और मेरा शरंस्थान परमेश्वर है हे लोगो हर समय उस पर भरुसा रुखो, उससे अपने अपने मन की बातें खोल कर कहो, परमेश्वर हमारा शरंस्थान है, सचमुच नीच लोग तो अस्थाई और बड़े लोग मिथ्या ही है, तौल में वे हलके निकलते हैं, विस सब के सब सांस से भी हलके हैं, अंधेर करने पर भरुसा मत रखो, और लूट पाट करने पर मत फुलो, चाहे धन संपती बड़े, तो भी उस पर मन ना लगाना, परमेश्वर ने एक बार कहा है, और दो बार मैंने ये सुना है, कि सामर्थ परमेश्वर का है, और हे प्रभू करुना भी तेरी है, क्योंकि तू एक एक उसके काम के अनुसार फल देता है, भजन 63, कुलपद 11, हे परमेश्वर, तू मेरा इश्वर है, मैं तुझे यत्म से ढूंडूंगा, सूखी और निर्जल उसर भूमी पर मेरा मन तेरा प्यासा है, मेरा शरीर तेरा अतिय भिलाशी है, इस प्रकार से मैंने पवित्र स्थान में तुझ पर दृष्टी की, कि तेरी सामर्थ और महिमा को देखूं, क्योंकि तेरी करुणा जीवन से भी उत्तम है, मैं तेरी प्र शंसा करूंगा, इसी प्रकार मैं जीवन भर तुझे धन्य कहता रहूंगा, और तेरा नाम लेकर अपने हाथ उठाऊंगा, मेरा जीव मानुचर्बी और चिकने भोजन से त्रिप्त होगा, और मैं जैजैकार करके तेरी स्थूती करूंगा, जब मैं बिछोने पर पड़ा तेरा स्मर्ण करूंगा, तब रात के एक-एक पहर में तुझ पर ध्यान करूंगा, क्योंकि तू मेरा सहायक पना है, इसलिए मैं तेरे पंको की छाया में जैजैकार करूंगा, मेरा मन तेरे पीछे-पीछे लगा चलता है, और मुझे तो तू अपने दाहने हाथ से थामे रखता है, परन्तु जो मेरे प्राण के खोजी है, वे पृत्वी के नीचे स्थानों में जा पड़ेंगे, वे तलवार से मारे जाएंगे, और गीद्रों का आहार हो जाएंगे, परन्तु राजा परमेश्वर के कारण आनंदित होगा, जो कोई ईश्वर की शबत खाए, व और तुझ जूट बोलने वालों का मुँ बंद किया जाएगा। समय मेरे प्राण की रक्षा कर, कुकर्मियों की गोश्टी से और अनर्थकारियों के हुलर से मेरी आड़ हो, उन्होंने अपनी जीब को तलवार की नाई तेज किया है, और अपने कड़वे वचनों के तीरों को चड़ाया है, ताकि छिपकर घरे मनुष्यों को मारे, वे न पंदे लगने के विशे बादचीत करते हैं, और कहते हैं कि हमको कौन देखेगा, वे कुटिलता की युक्ति निकालते हैं, और कहते हैं कि हमने पक्की युक्ति खोच कर निकाली है, क्योंकि मनुष्यों का मन और हिर्दे अथा है, प्रन्तु परमेश्वर उन पर तीर चला वे अचानक गायल हो जाएंगे, वे अपने ही वचनों के कारण ठोकर खाकर गिर पड़ेंगे, जितने उन पर दृष्टी करेंगे, वे सब अपने अपने सिर हिलाएंगे, तब सारे लोग डर जाएंगे और परमेश्वर के कामों का बखान करेंगे, और उसके कारे क्रम को भल भानती समझेंगे, धर्मी तो यहोवा के कारण आनन्दित होकर उसका शर्नागत होगा, और सब सीधे मनवाले बढ़ाई करेंगे। भजन पैंसट कुलपध तेरा यह परमेश्वर सियौन में तेरी स्तूती बाट जोती है और तेरी लिए मनतें पूरी की जाएंगी, यह प्रात्ना के सुनने वाले सब प्राणी तेरे ही पास आएंगे, अधरम के काम मुझ पर प्रबल हुए हैं, हमारे अपराधों को तू ढाम देगा, क्या ही धन्या है वह जिसको तू चुनकर अपने समीप आने देता है, कि वह तेरे आंगनों में वास करे, हम तेरे भवन के अठार तेरे पवित्र मंदिर के उत्तम उत्तम प्रदार्थों से त्रिप्त होंगे, है हमारे उधार करता परमेश्वर, है प्रित्वी के सब दूर दूर देशों के, और दूर के समुद्र पर के रहने वालों के आधार, तू धर्म से किये हुए, भ्यानक कामों के द्वारा, हमारा मुँ मांगा वर देगा, तू जो प्राकरम का फेंटा कसे हुए, अपनी सामर्थ से परवतों को स्थेर करता है, तू जो समुद्र का महाशब्द, उसकी तरंगों का महाशब्द, और देश-देश के लोगों का को लाहल शांत करता है, इसलिए दूर दूर देशों के रहने वाले, तेरे चिन देखक दर दर गए हैं, तू उद्याचल और अस्तचल दोनों से जैजेकार कराता है, तू भूमी की सुद्धी लेकर उसको सीचता है, तू उसको बहुत फलदायक करता है, परमेश्वर की नहर जल से भरी रहती है, तू प्रित्वी को तयार करके मनुष्यों के लिए अन को तयार क करता है, और उसकी उपज पर आशीश देता है, अपनी भलाई से भरे हुए वर्ष पर तू ने मानों मुकुट धर दिया है, तेरे मार्गों में उत्तम उत्तम परधार्थ पाए जाते हैं, वे जंगल की चाराईयों में पाए जाते हैं, और पहाडियां हर्ष का फेटा बा पाए जाती भी हैं, भजन 66, कुल्पद 20 हे सारी प्रिथ्वी के लोगों परमेश्वर के लिए जैजैकार करो, उसके नाम की महमा का भजन गाओ, उसकी स्तूती करते हुए उसकी महमा करो, परमेश्वर से कहो कि तेरे काम क्या ही भ्यानक है, तेरी महा सामर्थ के कारण तेरे शत्रू, तेरी चापलूसी करेंगे, सा परमेश्वर के कामों को देखो, वे अपने कारियों के कारण मनुश्यों को भई योग्य देख पड़ता है, उसने समुद्र को सुखी भूमी कर डाला, वे महानद में से पाव पाव पाद उत्रे, वहां हम उसके कारण आनंदित हुए, जो अपने प्राक्रम से सर्वदा प्र हठीले अपने सिर ना उठाएं, हे देश देश के लोगों हमारे परमेश्वर को धन्य कहो, और उसकी स्तूती में राग उठाओ, जो हमको जीवत रखता है, और हमारे पाव को तलने नहीं देता, क्योंकि हे परमेश्वर, तुने हमको जाचा, तुने हमें चांदी की नाई ताया था तूने हमको जाल में फंसाया और हमारी कती पर भारी बोज बांदा है तूने घुट चड़ों को हमारे सीरों के उपर से चलाया हम आग और जल से होकर गए परंतु तूने हमको उबार के सुक से भर दिया है मैं होंबली लेकर तेरे भवन में आऊंगा मैं उन मनतों क तेरे लिए पूरा करूंगा जो मैंने मूग खोल कर मानी और संकट के समय कहीं थी मैं तुछे मोटे पशों के होंबली मेंडों की चर्वी के धूप समय चड़ाओंगा मैं बक्रों समेत बैल चड़ाओंगा ये परमेश्वर के सब दरवयों आकर सुनो मैं बताओंगा कि उ मैंने उसको पुकारा और उसी का गुड़ान वाद मुझसे हुआ यदि मैं मन में अनर्थ बात सोचता तो प्रभु मेरी ना सुनता परंतु परमेश्वर ने तो सुना है उसने मेरी प्रात्ना की ओर ध्यान दिया है धन्या है परमेश्वर जिसने ना तो मेरी प्रात्ना अ दूर कर दी है भजन सड़सट कुलपध साथ परमेश्वर हम पर अनुग्रय करे और हमको आशीश दे वै हम पर अपने मुख का प्रकाश्टर मकाए जिस से तेरी गती प्रिथ्वी पर और तेरा किया हुआ उधार सारी जातियों में जाना जाए है परमेश्वर देश देश के सब लोग तेरा धन्यवाद करे राजय राजय के लोग आनंद करे और जैजयकार करे क्योंकि तू देश-देश के लोगों का न्याय धर्म से करेगा और पृत्वी के राजे-राजे के लोगों की अगवाई करेगा ये परमेश्वर देश-देश के सब लोग तेरा धन्यवाद करे भूमे ने अपनी उपज दी है परमेश्वर जो हमारा परमेश्वर है उसने हमें आशीश दी है परमेश्वर हमको आशीश देगा और पृत्वी के दूर दूर देशों के सब लोग उसका भई मानेंगे भजन 68, कुलपद 35 परमेश्वर उठे उसके शत्रू तितर बितर हों और उसके बैरी उसके सामने से भाग जाएं जैसे धुआ उड़ जाता है वैसे ही तू उनको उड़ा दे जैसे मूम आग की आंच से पिगल जाता है वैसे ही दुष्ट लोग परमेश्वर की उपस्थिती से नाश हों प्रन्तु धर्मित आनंदित हों वे परमेश्वर के सामने प्रफुलित हों वे आनंद में मगन हों परमेश्वर का गीत गाव उसके नाम का भजन गाव जो निर्चल देशों में सवार होकर चलता है उसके लिए सड़क बनाओ उसका नाम या है इसलिए तुम उसके सामने प्रफुलित हो परमेश्वर अपने पवित्रधाम में अनाथों का पिता और विध्वाओं का नयाई है परमेश्वर अनाथों का घर बसाता है और बंदूओं को चुड़ा कर भाग्यवान करता है प्रन्तु हठीलों को सूखी भूमी पर रहना पड़ता है ये परमेश्वर जब तू अपनी प्रजा के आगे-आगे चलता था जब तू निर्जल भूमी में सेना समेच चला तब प्रिथ्वी काम उठी और आकाश भी परमेश्वर के सामने टपकने लगा उधर सीने परवत परमेश्वर हाँ इसराइल के परमेश्वर के सामने काम उठा हे परमेश्वर तूने बहुत से वर्दान बरसाए तेरा निज्ज भाग तो बहुत सुखा था रंतु तूने उसको हरा भरा किया है तेरा जुन्ड उसमें बसने लगा हे परमेश्वर तुने अपनी भलाई से दीन जन के लिए तैयारी की है प्रभू आग्या देता है तब शुब समाचार सुनाने वालियों की बड़ी सेना हो जाती है अपनी अपनी सेना समेथ राजा भागे चले जाते हैं और ग्रैस्थन लूट को बांट लेती है क्या तुम भेड़ शालाओं के बीच लेट जाओगे और ऐसी कबुत्रे के समान होगे जिसके पंक चांदी से और जिसके पर पीले सोने से मड़े हुए हूँ जब सर्वशक्ति मान ने उसमें राजाओं को तितर बितर किया तब मानो सिल्मोन परवत पर हिम पड़ा बाष्षान का पहाड परमेश्वर का पहाड है बाष्षान का पहाड बहुत शिकरवाला पहाड है परन्तु हे शिकरवाले पहाडों तुम क्यों उस परवत को घूरते हो जिसे परमेश्वर ने अपने वास के लिए चाहा है और जहां यहोवा सदा वास किये रहेगा परमेश्वर के रत बीस हजार वरन हजारों हजार है प्रभू उनके बीच में है जैसे वैसीने पवित्रस्थान में है तू उंचे पर चड़ा तू लोकों को बंधुआई में ले गया तू ने मनुश्यों से वरन हठीले मनुश्यों से भी भेंटे ली जिससे यह परमेश्वर उनमें वास करे धन्य है प्रभू जो प्रती दिन हमारा बोज उठाता है वही हमारा उधार करता इश्वर है वही हमारे लिए बचाने वाला इश्वर ठहरा यहोवा प्रभू मृत्यों से भी बचाता है निश्चे परमेश्वर अपने शत्रू के सिर पर और जो अधरम के मार्क पर चलता रहता है उसके बाल भरे चौड़े पर मार मार के उसे चूर करेगा प्रभु ने कहा है कि मैं उन्हें बाशान से निकाल लाऊंगा मैं उनको गहरे सागर के तल से भी फेर ले आऊंगा कि तू अपने पाउं को लहू में डुबोए और तेरे शत्रू तेरे कुत्तों का भाग ठहरे ये परमेश्वर तेरी गती देखी गई मेरे इश्वर मेरे राजा की गती पवितर स्थान में दिखाई दी है गाने वाले आगे आगे और तार वाले बाजों के बजाने वाले पीछे पीछे गए चारो और कुमारियां दफ बजाती थी सभाओं में परमेश्वर का हे इसराइल के सोते से निकलते हुए लोगो रभू का धन्यवाद करो वहाँ उनका अध्यक्ष छोटा बिन्यामीन है महाँ यहूदा के हाकिम अपने अनुचरों समेथ है महाँ जबुलून और नप्ताली के भी हाकिम है तेरे परमेश्वर ने आग्या दी कि तुझे सामर्थ मिले यह परमेश्वर जो कुछ तुने हमारे लिए किया है उसे द्रिड कर तेरे मंदिर के कारण जो यरुशलम में है राजा तेरे लिए भेंट ले आएंगे नरकटों में रहने वाले बनैले पशुँँ को सांडों के जुण को और देश-देश के बच्छोडों को छिड़क दे वे चांदी के टुकडे लिये हुए प्रणाम करेंगे जो लोग युद्ध से प्रसन होते हैं उनको उसने तितर-बितर किया है मिस्र से रईस आएंगे कुशे अपने हाथों को परमेश्वर की ओर फुर्ती से फैलाएंगे ये प्रित्वी पर के राज्ये राज्ये के लोगों परमेश्वर का गीत काओ प्रभू का भजन गाओ जो सबसे उंचे सनातन स्वर्ग में सवार होकर चलता है देखो वे अपनी वानी सुनाता है पर कमभीर वानी शक्ति-शाली है परमेश्वर की सामर्थ कि स्तूति करो उसका प्रताब इस्राइल पर छाया हुआ है और उसकी सामर्थ आकाश मंडल में है हे परमेश्वर तु अपने पविस्ट्र स्थानों में भई योग्य है इस्राइल का इश्वर ही अपनी प्रजा को सामर्थ और शक्ती का देने वाला है परमेश्वर धन्य है भजन उनहत्तर कुलपद चत्तिस है परमेश्वर मेरा उधार कर मैं जल में डूबा जाता हूँ मैं बड़े दलदल में धसा जाता हूँ और मेरे पैर कहीं नहीं रुकते मैं गहरे जल में आ गया और धारा में डूबा जाता हूँ मैं पुकारते पुकारते ठक गया मेरा गला सूख गया है अपने परमेश्वर की बाट जोते जोते मेरी आँखे रह गई है जो आकारन मेरे बैरी हैं वे गिंती में मेरे सिर के बालों से अधिक है मेरे विनाश करने वाले जो व्यर्थ मेरे शत्रू हैं वे सामर्थी है इसलिए जो मैंने लूटा नहीं वे भी मुझको देना पड़ा हे परमेश्वर तू तो मेरी मूड़ता को जानता है और मेरे दोश तुझ से छिपे नहीं है हे प्रभू हे सेनाओं के यहुवा जो तेरी बाट जोहते हैं उनकी आशा मेरे कारण ना तूटे हे इसराइल के परमेश्वर जो तुझे ढूंगते हैं उनका मूँ मेरे कारण काला ना हो तेरे ही कारण मेरी निंदा हुई है और मेरा मूँ लज्जा से धपा है मैं अपने भाईयों के सामने अजनबी हुआ और अपने सगे भाईयों की द्रिष्टी में परदेशी ठहरा हूँ क्योंकि मैं तेरे भवन के निमित जलते जलते भसम हुआ और चो निंदा वे तेरी करते हैं वही निंदा मुझको सहनी पड़ी है जब मैं रोक कर और उपवास करके दुख उठाता था तब उससे भी मेरी नाम धराई ही हुई और जब मैं टाट का वस्त्र पहने था तब मेरा द्रिष्टांथ उनमें चलता था फाटक के पास बैठने वाले मेरे विशेवाचीत करते हैं और मदीरा पीने वाले मुझ पर लगता हुआ गीत गाते हैं पुरंटु हे यहुवा मेरी प्रातना तो तेरी प्रसंता के समय मैं हो रही है यह परमेश्वर अपनी करुणा की बहतायत से और बचाने की अपनी सच्ची प्रतिग्या के अनुसार मेरी सुन ले मुझ को दलदल में से उबार कि मैं धस ना जाऊ मैं अपने बहरियों से और गेहरे जलमे से बच जाऊ मैं धारा में डूब ना जाऊ और ना मैं गेहरे जलमे डूब मरूं और न पाताल का मुँ मेरे उपर बंध हो है यहोवा मेरी सुल ले क्योंकि तेरी करुणा उत्तम है अपनी द्या की बहतायत के अनुसर मेरी सुन ले, मेरे निकटाकर मुझे छुडा ले, मेरे श्यत्रूर से मुझे को छुटकारा दे, मेरी नाम धराई और लच्चा और अनादर को तु जानता है, मेरे सब द्रोही तेरे सामने है, मेरा हिर्दे नाम धराई के कारण पट गया, और मैं बहुत उदास हूँ, मैंने किसी तरस खाने वाले की आशा तो की, परन्तु किसी को ना पाया, और शांती देने वाले ढूनता तो रहा, परन्तु कोई ना मिला, और लोगों ने मेरे खाने के लिए इंद्रियान दिया, और मेरी प्यास पुझाने के लिए मुझे सिर्का पिलाया, उनका भोजन उनके ल पे देखना सकें और तू उनकी कटी को निरंतर कमपाता रहे उनके उपर अपना रोश भड़का और तेरे क्रोध की आच उनको लगे उनकी छावनी उजड़ जाए उनके डेरों में कोई ना रहे क्योंकि जिसको तूने मारा वे उसके पीछे पड़े हैं और जिनको तूने घ धर्म को प्राप्त ना करें उनका नाम जीवन की पुस्तक में से काटा जाए और धर्मियों के संग लिखा ना जाए परन्तु मैं तो दुखी और पीड़ित हूं इसलिए हे पर मेश्वर तू मेरा उधार करके मुझे उंचे स्थान पर बेठा मैं गीत काकर तेरे नाम की स् और धन्यवाद करता हुआ तेरी बढ़ाई करूंगा यह यहोवा को बैल से अधिक वरन सींग और खुर वाले बैल से भी अधिक भाएगा नम्र लोग इसे देखकर आनंदित होंगे यह परमेश्वर के खोजियो तुम्हारा मन हरा हो जाए क्योंकि यहोवा दरिद्रों की और कान लगाता और अपने लोगों को जो बंधुए हैं तुछ नहीं जानता स्वर्ग और प्रित्वी उसकी स्तूती करें और समुद्र अपने सब जीव जन्तूओं समेथ उसकी स्तूती करें क्योंकि परमेश्वर सियोन का उध्धार करेगा और यहूदा के नगरों को फि इसने भाग में पाएगा और उसके नाम के प्रेमी उसमें वास करेंगे भजन सत्तर कुलपद पांच हे परमेश्वर मुझे छुडाने के लिए हे यहवा मेरी सहायता करने के लिए सुर्ति कर जो मेरे प्राण के खोजी हैं उनकी आशा तूटे और मुझ काला हो जाए जो मेरी हानी से प्रसन होते हैं वे पीछे हटाए और निरादर किये जाएं जो कहते हैं आहा आहा वे अपनी लज्जा के मारे उल्टे फेरे जाएं जितने तुझे ढूंते हैं वे सब तेरे कारण हर्शित और आनंदित हो और जो तेरा उद्धार चाहते हैं वे निरंतर कहते रहें कि परमेश्वर की बढ़ाई हो मैं तो दीन और दरिद्र हूँ ये परमेश्वर मेरे लिए फुर्ति कर तू मेरा सहायक और छुडाने वाला है हे यहोवा विलंभ ना कर भजन इकहतर कुलपध चौबिस हे यहोवा मैं तेरे शरनागत हूँ मेरी आशा कभी तूटने ना पाए तू तो धर्मी है मुझे छुडा और मेरा उधार कर मेरी और कान लगा और मेरा उधार कर मेरे लिए सनातन काल की चटान का धाम बन जिससे मैं निते जा सकूँ तू ने मेरे उधार की आग्या तो दी है क्योंकि तू मेरी चटान और मेरा गड़ थहरा है हे मेरे परमेश्वर, दुष्ट के और कुटिल और कुरूर मनुष्य के हाथ से मेरी रक्षा कर क्योंकि हे प्रभु यहोवा, मैं तेरी ही बाट जोता आया हूँ बच्वन से मेरा आधार तू है, मैं घर्ब से निकलते ही तुझ से संभाला गया मुझे मा की कोक से तू ही ने निकाला, इसलिए मैं नित्य तेरी स्तूती करता रहूंगा मैं बहुतों के लिए जमतकार बना हूँ, रन्तु तू मेरा द्रिड शर्ण स्थान है मेरे मुझे से तेरे गुणानुवाद, और दिन भर तेरी शोबा का वर्णन बहुत हुआ करे बुड़ापे के समय मेरा त्याग ना कर, जब मेरा बल घटे, तब मुझे को छोड़ ना दे क्योंकि मेरे शत्रू, मेरे विशे बाते करते हैं, और जो मेरे प्राण की दाक में है, वे आपस में ये सम्मत्ति करते हैं, कि परमेश्वर ने उसको छोड़ दिया है, उसका पीछा करके उसे पकड़ लो, क्योंकि उसका कोई छुड़ाने वाला नहीं, हे परमेश्वर, पुर्तिकर जो मेरे प्रान के विरोधी हैं उनकी आशा तूटे और उनका अंत हो जाए जो मेरी हानी के अभिलाशी हैं वे नाम धराई और अनादर में गड़ जाएं मैं तो निरंतर आशा लगाए रहूंगा और तेरी स्तूती अधिक-धिक करता जाऊंगा मैं अपने मूँ से तेरे धर्म का और तेरे किये हुए उधार का वर्णन दिन भर करता रहूंगा परन्तु उनका पूरा ब्योरा जाना भी नहीं जाता मैं प्रबु यहोवा के प्राकरम के कामों का वर्णन करता हुआ आउंगा मैं केवल तेरे ही धर्म की चर्चा किया करूंगा हे परमेश्वर तू तो मुझे को बच्पन ही से सिखाता आया है और अब तक मैं तेरे आश्चरे कर्मों का प्रचार करता आया हूँ इसलिए हे परमेश्वर जब मैं बुड़ा हो जाऊं और मेरे बाल पक जाएं तब भी तू मुझे ना छोड़ जब तक मैं आने वाली पीडी के लोगों को तेरा बाहुबल और सब उत्पन होने वालों को तेरा प्राकरम सुनाओ और हे परमेश्वर तेरा धर्म अतिमहान है तू जिसने महाकारे किये हैं हे परमेश्वर तेरे तुले कौन है तूने तो हमको बहुत से कठिन कश दिखाए हैं प्रन्तु अब तू फिर से हमको जीवित करेगा और प्रिथ्वी के गहरे गड़े में से उभार लेगा तू मेरी बढ़ाई को बढ़ाएगा और फिर कर मुझे शान्ती देगा हे मेरे परमेश्वर मैं भी तेरी सच्चाई का धन्यवाद सारंगी बजाकर गाऊंगा फे इसरायल के पवित्र मैं वीना बजाकर तेरा भजन गाऊंगा जब मैं तेरा भजन काऊंगा तब अपने मुझ से और अपने प्रान से भी जो तूने बचा लिया है जैजैकार करूँगा और मैं तेरे धर्म की चर्चा दिन भर करता रहूँगा क्योंकि जो मेरी हानी के अभिलाशी थे उनकी आशा तूट गई और मूँ काले हो गए है भजन बहत्तर कुलपद उन्निस हे परमेश्वर राजा को अपना नियम बता राजपुत्र को अपना धर्म सिखला वे तेरी परजा करने आए धर्म से और तेरे दीन लोगों का न्याए ठीक ठीक चुकाएगा पहाडों और पहाडियों से वे परजा के लिए धर्म के द्वारा शांती मिला करेगी वे परजा के दीन लोगों का न्याए करेगा और दरिद्र लोगों को बचाएगा और अंधेर करने वालों को चूर करेगा जग तक सूर्य और चंद्रमा बने रहेंगे तब तक लोग पीडी-पीडी तेरा भई मानते रहेंगे वे खास की खूटी पर बरसने वाले में और फूमी सीचने वाले जाडियों के समान होगा उसके दिनों में धर्मी फूले फलेंगे और जब तक चंद्रमा बना रहेगा तब तक शांती बहुत रहेगी वे समुद्र से समुद्र तक और मानत से पृत्वी की छोड तक प्रबता करेगा उसके सामने जंगल के रहने वाले घुटने टेकेंगे और उसके शत्रू मिट्टी चाटेंगे तरशीश और द्वीप द्वीप के राजा भेंट ले आएंगे शेबा और सबा दोनों के राजा द्रव्य पहुँचाएंगे सब राजा उसको दंडवत करेंगे जाती जाती के लोग उसके अधीन हो जाएंगे क्योंकि वे दोहाई देने वाले दरिद्र को और दुखी और असहाई मनुष्य का उधार करेगा वे कंगाल और दरिद्र पर तरस खाएगा और दरिद्रों के प्राणों को बचाएगा वे उनके प्राणों को अंधेर और उपद्रव से छुडा लेगा और उनका लहू उसकी दृष्टी में अनमोल ठहरेगा वे तो जीवत रहेगा और उनका लहू उसकी दृष्टी में अनमोल ठहरेगा वैद तो जीवत रहेगा और शेबा के सोने में से उसको दिया जाएगा लोग उसके लिए नित्य प्रात्ना करेंगे और दिन भर उसको धन्या कहते रहेंगे देश में पहाडों की चोटियों पर बहुत सा अन होगा जिसकी बाले लबनोन के देवदारों की नाई जूमेंगी और नगर के लोग घास की नाई लह लहाएंगे उसका नाम सदा सर्वदा बना रहेगा जब तक सूरे बना रहेगा तब तक उसका नाम नित्य न्या होता रहेगा और लोग अपने को उसके कारण धन्य गिनेंगे सारी जातियां उसको भागयवान कहेंगी धन्य है यहोवा परमेश्वर जो इस्राहिल का परमेश्वर है आश्चरे कर्म केवल वही करता है उसका महिमा योक्त नाम सर्वदा धन्य रहेगा असारी प्रिथ्वी उसकी महिमा से परिपूर्ण होगी आमीन फिर आमीन भजन ते हत्तर कुलपद अठाइस सचमच इस्राहिल के लिए अर्थात शुद्ध मनवालों के लिए परमेश्वर भला है मेरे डग तो उखरना चाहते थे मेरे डग फिसलने ही पर थे क्योंकि जब मैं दुष्टों का कुशल देखता था तब उन घमंडियों के विशे डाह करता था क्योंकि उनकी मृत्यूं में बेधनाई नहीं होती परन्तु उनका बल अटूट रहता है उनको दूसरे मनुश्यों की नाई कश्ट नहीं होता और अन्य मनुश्यों के समान उन पर विपत्ती नहीं बढ़ती इस कारण अहकार उनके गले का हार बना है उनका ओड़ना उप्त्रव है उनकी आँखे चर्वी से जलकती है उनके मन की भावनाएं उमडती है वे ठठा मारते हैं और दुष्टता से अंधेर की बात बोलते हैं वे डिंग मारते हैं वे मानों स्वर्ग में बैठे हुए बोलते हैं और वे प्रिथ्वी में बोलते फिरते हैं तो भी उसकी प्रजा इधर लोट आएगी और उनको भरे हुए प्याले का जल मिलेगा फिर वे कहते हैं इश्वर कैसे जानता है क्या परमपरदान को कुछ ग्यान है देखो ये तो दुष्ट लोग हैं तो भी सदा सुभागी रहकर धन संपत्ती बटोरते रहते हैं निश्चे मैंने अपने हिर्दे को वेर्थ शुद किया और अपने हाथों को निर्दोष्टा में धोया है क्योंकि मैं दिन भर मार खाता आया हूँ और प्रती भोर को मेरी तारना होती आई है यदि मैंने कहा होता कि मैं ऐसा ही कहूंगा तो देख मैं तेरे लड़कों की संतान के साथ कुरूरता का विवार करता जब मैं सोचने लगा कि इसे मैं कैसे समझू तो यह मेरी दृष्टी में अतिकठिन समस्या थी जब तक कि मैंने ईश्वर के पविस्त्र स्थान में जाकर उन लोगों के परिणाम को ना सोचा निश्चे तु उन्हें फिसलने वाले स्थानों में रखता है और गिरा कर सत्यनाश कर देता है आहा विश्चन भर में कैसे उजड़ गए हैं वे मिट गए वे घबराते घबराते नाश हो गए हैं जैसे जागने हारा स्वपन को तुछ जानता है वैसे ही हे प्रभू जब तु उठेगा तब उनको छाया सा समझ कर तुछ जानेगा मेरा मन तो चिड़ चिड़ा हो गया मेरा अंतकरन छिद गया था मैं तो पशु सरीका था और समझता ना था मैं तेरे संग रहकर भी पशु बन गया था तो भी मैं निरंतर तेरे संग ही था तुने मेरे दाने हाथ को पकड़ रखा तू सम्मत्ती देता हुआ मेरी अगवाई करेगा और तब मेरी महिमा करके मुझको अपने पास रखेगा स्वर्ग में मेरा और कौन है तेरे संग रहते हुए मैं पृत्वी पर और कुछ नहीं चाहता मेरा हिर्दे और मन दोनों तो हार गए हैं परन्तु परमेश्वर सर्वदा के लिए मेरा भाग और मेरे हिर्दे की चत्तान बना है जो तुझ से दूर रहते हैं वे तो नाश होंगी जो कोई तेरे विरुध वे अभिचार करता है उसका तू विनाश करता है प्रंतु परमेश्वर के समीप रहना यही मेरे लिए भला है मैंने प्रभु यहोवा को अपना शरन स्थान माना है जिससे मैं तेरे सब कामों का वर्णन करूँ भजन चोहत्तर कुलपद तईस हे परमेश्वर तूने हमें क्यों सदा के लिए छोड़ दिया है तेरी कोपागनी का धुआ तेरी चराई की भेडों के विरुद क्यों उठ रहा है अपनी मंडली को जिसे तूने प्राचीन काल में मोल लिया था और अपने निजभाग का गोत्र होने के लिए छुड़ा लिया था और इस सियोन परवत को भी जिस पर तूने वास किया था सुमर्ण कर अपने डग सनातन की खंडर की और बढ़ा स्थान के बीच गरचते रहे हैं उन्होंने अपनी ही युद्वजाओं को चिन ठहराया है वे उन मनुश्यों के समान थे जो घने वन के पेड़ों पर कुलहाडे चलाते हैं और अब वे उस भवन की नकाशी को कुलहाडियों और हथोडों से बिलकुल तोड डालते हैं उन्होंने तेरे पवित्र स्थान को आग में छोंक दिया है और तेरे नाम के निवास को गिरा कर अशुद कर डाला है उन्होंने मन में कहा है कि हम इनको एक दम दबा दें उन्होंने इस देश में ईश्वर के सब सभास्थानों को फूंक दिया है हमको हमारे निशान नहीं दिख पड़ते अब कोई नभी नहीं रहा ना हमारे बीच कोई जानता है कि कब तक यह दशा रहेगी ये परमेश्वर द्रोही कब तक नाम धराई करता रहेगा क्या शत्रू तेरे नाम की निंदा सदा करता रहेगा तू अपना दाहिना हाथ क्यों रोके रहता है उसे अपने पांजर से निकाल कर उनका अंत कर दे परमेश्वर तो प्राचीन काल से मेरा राजा है वे पृत्वी पर उधार के काम करता आया है तूने तो अपनी शक्ती से समुद्र को दो भाग कर दिया तूने तो जल में मगर मच्छों के सिरों को फोड दिया तूने तो लिबतानों के सिर टुकडे टुकडे करके जंगली जंतों को खिला दिये तूने तो सोता खोल कर जल की धारा बहाई तूने तो बारा मासी नदियों को सुखार डाला दिन तेरा है रात भी तेरी है सूर्य और चंद्रमा को तूने स्थिर किया है तूने तो पृथ्वी के सब सिवानों को ठहराया धूपकाल और जाडा दोनों तुने ठहराए हैं है यहोवा समर्ण कर कि शत्रू ने नाम धराई की है और मूड लोगों ने तेरे नाम की निंदा की है अपनी पिंडुकी के प्राण को वन पशु के वर्ष में ना कर अपने दीन जनु को सदा के लिए ना भूल अपनी वाचा की सुधी ले क्योंकी देश के अंधेरे स्थान अत्याचार के घरों से भरपूर है पिसे होए जन को निरादर होकर लाटना ना पड़े दीन और दरिद्र लोग तेरे नाम की स्तूती करने पाए यह परमेश्वर उठ अपना मुकदमा आप ही लड़ तेरी जो नाम धराई मूर से दिन भर होती रहती है उसे समर्ण कर अपने द्रोहियों का बड़ा बोल ना भूल तेरे विरोधियों का कुलाहल तो नेरंतर उठता रहता है भजन पच्छत्तर कुलपद दस हे परमेश्वर हम तेरा धन्यवाद करते हम तेरा धन्यवाद करते हैं क्योंकि तेरा नाम प्रगट हुआ है तेरे आश्चरे कर्मों का वर्णन हो रहा है जब ठीक समय आएगा तब मैं आप ही ठीक ठीक नयाय करूँगा प्रिथवी अपने सब रहने वालों समेद गल रही है मैंने उसके खंबों को स्थेर कर दिया है मैंने घमंडियों से कहा घमंड मत करो और दुष्टों से कि सींग उचा मत करो अपना सींग बहुत उंचा मत करो ना सेर उठा कर धिठाई की बात बोलो क्योंकि बढ़ती ना तो पूर्ब से ना पश्चिम से और ना जंगल की योड़ से आती है प्रंतु परमेश्वर ही नयाई है वै एक को घटाता और दूसरे को बढ़ाता है यहवा के हाथ में एक कटोरा है जिसमें कावदा आकमदू जागवाला है उसमें मसाला मिला है और वै उसमें से उंडेलता है निश्चे उसकी तल्षट तक प्रिथ्वी के सब दुष्ट लोग पी जाएंगे प्रन्तु मैं तो सदा प्रचार करता रहूँगा मैं याकूब के परमेश्वर का भजन गाऊंगा दुष्टों के सब सींगों को मैं काट टालूँगा प्रन्तु धर्मी के सींग उंचे किये जाएंगे भजन छे अत्तर कुल्पद बारा परमेश्वर यहूदा में जाना गया है उसका नाम इसराइल में महान हुआ है और उसका मंडब शलेब में और उसका धाम सियान में है वहाँ उसने चमचमाते तीरों को और धाल और तलवार को तोड़ कर नीदाल लड़ाई ही को तोड़ डाला है हे परमेश्वर तू तो जोती मैं है तू आहेर से भरे हुए पहाडों से अधिक उत्तम और महान है द्रिड मन वाले लुट गए और भारी नीन में पड़े है और शूर विरो में से किसी का हाथ ना चला हे याकूब के परमेश्वर तेरी घुडकी से रथो समेथ घोडे भारी नीन में पड़े है केवल तू ही भाय योग्य है और जब तू क्रोध करने लगे तब तेरे सामने कौन खड़ा रह सकेगा तूने स्वर्ग से नेरने सुनाया है पृत्वी उस समें सुनकर डर गई और चुप रही जब परमेश्वर नयाय करने को और पृत्वी के सब नमरों लोगों का उद्धार करने को उठा निश्चे मनुष्य की जलजलाहट तेरी स्थूती का कारण हो जाएगी और जो जलजलाहट रह जाए उसको तू रोकेगा अपने परमेश्वर यहोवा की मनते मानो और पूरी भी करू वह जो भय के योग्य है उसके आसपास के सब उसके लिए भेंट ले आए वह तो प्रधानों का अभिमान मिता देगा वह पृत्वी के राजाओं को भैय योग्य जान पड़ता है भजन स्तत्तर कुलपध उन्निस मैं परमेश्वर की दोहाई चिला चिला कर दूँगा मैं परमेश्वर की दोहाई दूँगा और वै मेरी और कान लगाएगा संकट के दिन मैं प्रभू की खोज में लगा रहा रात को मेरा हाथ फैला रहा और धीला ना हुआ मुझ में शान्ती पाई ही नहीं मैं परमेश्वर का समर्ण करकर के कहरता हूँ मैं चिंता करते करते मुर्चित हो चला हूँ तू मुझे जपकी लगने नहीं देता मैं ऐसा घबराया हूँ कि मेरे मूँ से बात नहीं निकलती मैंने प्राचीन काल के दिनों को और युग-युग के वर्षों को सोचा है मैं रात के समय अपने गीत को समर्ण करता और मन में भ्यान करता हूँ और मन में भली बानती विचार करता हूँ क्या प्रभु युग-युग के लिए छोड़ देगा और फिर कभी प्रसन ना होगा क्या उसकी करुणा सदा के लिए जाती रही क्या उसका वचन पीड़ी-पीड़ी के लिए निश्फल हो गया है क्या इश्फल अनुग्रे करना भूल गया क्या उसने क्रोध करके अपनी सब द्या को रोक रखा है मैंने कहा ये तो मेरी दुर्बलता ही है प्रन्तु मैं परम्परदान के दाइने हाथ के वर्षों को विचारता हूँ मैं यह के बड़े कामों की चर्चा करूँगा निश्चे मैं तेरे प्राचीन काल वाले अद्भूत कामों को समर्ण करूँगा मैं तेरे सब कामों पर ध्यान करूँगा और तेरे बड़े कामों को सोचूँगा हे परमेश्वर तेरी गती पवित्रता की है कौन सा देवता परमेश्वर के तुले बड़ा है अद्भूत काम करने वाला इश्वर तू ही है तूने देश-देश के लोगों पर अपनी शक्ती प्रगट की है तूने अपने भुजबल से अपनी प्रजा याकूब और यूसफ के वन्स को छुडा लिया है हे परमेश्वर समुद्र ने तुछे देखा समुद्र तुछे देखकर डर गया गहरा सागर भी काम उठा मेगो से बड़ी वर्षा हुई आकाश से शब्द हुआ फिर तेरे तीर इधर उधर चले बवंडर में तेरे गर्जने का शब्द सुन पड़ा था जगत पिजली से प्रकाशित हुआ प्रिथ्वी कापी और हिल गई तेरा मार्ग समुद्र में है और तेरा रास्ता गहरे जल में हुआ और तेरे पामों के चिन मालूम नहीं होते तुने मुसा और हारुन के द्वारा अपनी प्रजा की अगवाई भेडों की सिखी भजन 78, कुल्पद 72 हे मेरे लोगों, मेरी शिक्षा सुनों मेरे वचनों की और कान लगाओ मैं अपना मुँ नितिवचन कहने के लिए खोलूंगा मैं प्राचीन काल की गुप्त बाते कहूंगा जिन बातों को हमने सुना और जान लिया और हमारे बाप दादों ने हमसे वर्नन किया है उन्हें हम उनकी संतान से गुप्त ना रखेंगे प्रन्तु होनहार पीडी के लोगों से यहोवा का गुणा नुवाद और उसकी सामर्त और आश्चरय कर्मों का वर्नन करेंगे उसने तो याकूब में एक चितानी ठहराई और इस्रायल में एक व्यवस्था चलाई जिसके विशे उसने हमारे पित्रों को आग्या दी कि तुम इन्हें अपने अपने लड़के वालों को बताना कि आने वाली पीडी के लोग अर्थात जो लड़के वाले उत्पन होने वाले हैं वे इन्हें जाने और अपने अपने लड़के वालों से इनका बखान करने में उधत हों जिससे वे परमेश्वर का आस्रा रखें और इश्वर के बड़े कामों को भूल ना जाएं परन्तु उसकी आग्याउं का पालन करते रहें और अपने पित्रों के समान ना हो क्योंकि उस पीड़ी के लोग तो हठीले और जगडालू थे और उन्होंने अपना मन स्थिर ना किया था और ना उनकी आत्मा इश्वर की और सच्ची रही एप प्रेमियों ने तो शस्त्रधारी और धनुर्धारी होने पर भी युद्ध के समें पीट दिखा दी उन्होंने परमेश्वर की वाचा पूरी नहीं की और उसकी विवस्था पर चलने से इनकार किया उन्होंने उसके बड़े कामों को और जो आश्चरे करम उसने उनके सामने किये थे उनको भुला दिया उसने तो उनके बापदादाओं के समुक मिस्र देश के सोन के मैदान में अध्भुत कर्म किये थे उसने समंद्र को दो भाग करके उन्हें पार कर दिया और जल को धेर की नाई खड़ा कर दिया और उसने दिन को तो बादल के खंबो से और रात पर अगनी के प्रकाश के द्वारा उनकी अगवाई की वे जंगल में चटाने फाड़ कर उनको मानो गेहरे जलाशियों से मन माने पिलाता था उसने चटान से भी धाराए निकाली और नदियों का सजल बहाया तो भी वे फिर उसके विरुद अधिक पाप करते गए और निर्जल देश में परमपरधान के विरुद उठते रहे और अपनी चाह के अनुसार भोजन मांग कर मन ही मन इश्वर की परिक्षा की वे परमेश्वर के विरुद बोले और कहने लगे क्या इश्वर जंगल में मेज लगा सकता है उसने चटान पर मार के जल बहा तो दिया और धाराएं उमड़ चली परन्तु क्या वे रोटी भी दे सकता है क्या वे अपनी प्रजा के लिए मास भी तयार कर सकता यहोवा सुनकर क्रोध से भर गया तब याकूब के बीच आग लगी और इस्राइल के विरुद क्रोध भड़का इसलिए कि उन्होंने परमेश्वर पर विश्वास नहीं रखा था ना उसकी उद्धार करने की शक्ति पर भरोसा किया तो भी उसने आकाश को आग्या दी और स्वर्ग के द्वारों को खोला और उनके लिए खाने को मान बरसाया और उन्हें स्वर्ग का अन दिया उनको शूर वीरों की सी रोटी मिली उसने उनको मनमाना भोजन दिया उसने आकाश से पुरवाई को चलाया और अपनी शक्ती से दखनी वहाई और उनके लिए मास धूली की इनाई बहुत बरसाया और समुद्र के बालू के समान अंगिनत पक्षी भेजे और उनकी छावनी के बीच में उनके निवासों के चारों ओर गिराए और वे खाकर अतित रिप्थ हुए और उसने उनकी कामना पूरी की उनकी कामना बनी ही रही उनका भोजन उनके मूह ही में था कि परमेश्वर का क्रोध उन पर भढ़का और उसने उनके हश्ट पुष्टों को घात किया और इस्राइल के जवानों को गिरा दिया इतने पर भी वे और अधिक पाप करते गए और परमेश्वर के आश्चर्य कर्मों की प्रतीत ना की तब उसने उनके दिनों को व्यर्थ श्रम में और उनके वर्षों को घबराहट में कटवाया जब जब वे उन्हें घात करने लगता तब तब वे उसको पूछते थे और फिरकर इश्वर को यतन से खोचते थे और उनको समर्ण होता था कि परमेश्वर हमारी चक्तान है और परमपरधान इश्वर हमारा छुडाने वाला है तो भी उन्होंने उससे चापलूसी की वे उससे जूट बोले क्योंकि उनका हिर्दे उसकी ओर द्रिर्ण ना था ना वे उसकी वाच्चा के विशे सच्चे थे परन्तु वे जो द्यालू है वे अधर्म को ढापता और नाश नहीं करता वे बार बार अपने क्रोध को ठंडा करता है और अपनी जलजलाहट को पूरी रिती से भड़कने नहीं देता उसको समर्ण हुआ कि ये नाशमान है ये वाजू के समान है जो चली जाती और लौट नहीं आती उन्होंने कितनी ही बार जंगल में उससे बलवा किया और निजल देश में उसको उदास किया वे बार बार इश्वर की परिक्षा करते थे और इस्राइल के पवित्र को खेद करते थे उन्होंने ना तो उसका भुजबर समर्ण किया ना वे दिन जब उसने उनको द्रोही के वश्च से चुड़ाया था कि उसने क्योंकर अपने चिन मिस्र में और अपने चमतकार सोन के मैदान में किये थे उसने तो मिस्रियों की नहरों को लहु बना डाला और वे पास भेजे जिन्होंने उन्हें काट खाया और मेंडक भी भेजे जिन्होंने उनका बिगार किया उसने उनकी भूमी की उपज कीडों को और उनकी खेती बारी टिडियों को खिला दी थी उसने उनकी दाखलताओं को ओलों से और उनके गुलर के पेड़ों को बड़े घृष बरई जो हाम के डेरों में पारूश के पहले फल थे परन्तु अपनी प्रजा को भेड बक्रियों की नाई पेयान कराया और जंगल में उनकी अगुआई पश्वों के जुंड किसी की तब वे उसके चलाने से बेगटके चले और उनको कुछ भय ना हुआ परन्तु उनके शत्रू समुदर में डूब गए और उसने उनको अपने पवित्र देश के सीवाने तक इसी पहाड़ी देश में पहुँचाया जो उसने अपने दहने हाथ से प्राप्त किया था उसने उनके सामने से अन्या जातियों को भगा दिया और उनकी भूमी को डोरी से माप माप कर बांट दिया और इस्राइल के गोत्रों को उनके डेरों में बसाया तो भी उन्होंने परंपरदान परमेश्वर की परिक्षा की और उससे बलवा किया और उसकी चितानियों को ना माना और मुड कर अपने पुर्खाओं की नाई पिश्वास खात किया उन्होंने निकम्मे धनुश की नाई धोका दिया क्योंकि उन्होंने उंचे स्थान बनाकर उसको रीस दिलाई और खुदी हुई मूर्तियों के द्वारा उसमें जलन उप जाए पर मेश्वर सुनकर रोश से भर गया और उसने इसराइल को बिलकुल तज दिया उसने शीलों के निवास अर्थात उस तंबू को जो उसने मनुश्यों के बीच खड़ा किया था त्याग दिया और अपने सामर्थ को बंधुआएं में जाने दिया और अपनी श्योभा को द्रोही के वश में कर दिया उसने अपनी प्रजा को तलवार से मरवा दिया और अपने निज भाग के लोगों पर रोश से भर गया उनके जवान आग में भस्म हुए और उनकी कुमारियों के विवाह के गीत नाग आए गए उनके याजक तलवार से मारे गए और उनकी विद्वाएं रोने ना पाई तब प्रभू मानो नीन से चौंक उठा और ऐसे वीर के सामान उठा जो दाक मदू पीकर ललकारता हो और उसने अपने द्रोहियों को मार कर पीछे हटा दिया और उनकी सदा की नाम धराई कराई फिर उसने यूसफ के तंबू को तज दिया और अप्रेम के गोत्र को ना चुना परंतु यहूदा ही के गोत्र को और अपने प्रिये सियोन परवत को चुन लिया उसने अपने पवितरस्थान को बहुत उंचा बना दिया और प्रित्वी के समान स्थिर बनाया जिसकी नेव उसने सदा के लिए डाली फिर उसने अपने दास दाउद को चुन कर भेड़ शालों में से ले लिया वे उसको बच्चे वाली भेड़ों के पीछे पीछे फिरने से ले आया कि वे उसकी प्रजा याकूब की अर्थात उसके निज भाग इस्राइल की चरवाही करे तब उसने खरे मन से उनकी चरवाही की और अपने हाथ की कुशलता से उनकी अगवाई की भजन उन्यासी कुलपद तेरा हे परमेश्वर अन्या जातियां तेरे निज भाग में घुसाईं उन्होंने तेरे पवित्र मंदिर को अशुद किया और यरुशलम को खंडर कर दिया है उन्होंने तेरे दासों की लोथों को आकाश के पक्षियों का आहार कर दिया और तेरे भक्तों का मास वन पश्यों को खिला दिया है उन्होंने उनका लहू यरुश्लम के चारों ओर जल की नाई बहाया और उनको मिट्टी देने वाला कोई ना था पडोसियों के बीच हमारी नाम धराई हुई चारों ओर के रहने वाले हम पर हसते और ठटा करते हैं है यहोवा तु कब तक लगातार क्रोध करता रहेगा तुझ में आग किसी जलन कब तक भड़कती रहेगी जो जातियां तुझ को नहीं जानती और जिन राजियों के लोग तुझ से प्रातना नहीं करते उन्हीं पर अपनी सब जलजला हट भड़का क्योंकि उन्होंने याकूब को निगल लिया और उनके वास्थान को उजाड दिया है हमारी हानी के लिए हमारे पुर्खाओं के अधरम के कामों को समर्ण ना कर तेरी दिया हम पर शिग्र हो क्योंकि हम बड़ी दुर्दरशा में पड़े हैं हमारे उधार करता परमेश्वर अपने नाम की महिमा के निमत हमारी सहायता कर और अपने नाम के निमत हमको चुड़ा कर हमारे पापों को ड्धाबते अन्यजातिया pada कि उनका परमेश्वर कहां रहा अन्य जातियों के बीच तेरे दासों के खून का पल्टा लेना हमारे देखते उन्हें मालूम हो जाए बंधुओं का कराहना तेरे कान तक पहुंचे घात होने वालों को अपने भुजबल के द्वारा बचा और हे प्रफु हमारे पडोसियों ने जो तेरी निंदा की है उसका साथ गुना बदला उनको दे तब हम जो तेरी प्रजा और तेरी चराई की भेड़े हैं तेरा धन्यवाद सदा करते रहेंगे और पीड़ी से पीड़ी तक तेरा गुनानुवाद करते रहेंगे भजनस्सी कुलपद उन्निस हे इस्राइल के चरवाहे तू जो यूसप की अगवाई भेड़ों किसी करता है कान लगा तू जो करूबों पर विराजमान है अपना तेज दिखा एप्रेम, बिन्यमीन और मनश्य के सामने अपना प्राक्रम दिखाकर हमारा उधार करने को आ हे परमेश्वर हमको जियों के त्यों कर दे और अपने मुख का प्रकाश चमका तब हमारा उधार हो जाएगा हे सेनाओं के परमेश्वर यहुवा तु कब तक अपनी प्रजा की प्रातना पर क्रोधेत रहेगा तुने आंसूं को उनका आहार कर दिया और मटके भर भरके उन्हें आंसू पिलाए है तु हमें हमारे पडोसियों के जगरने का कारण कर देता है और हमारे शत्रूप मनमाने ठठा करते हैं हे सेनाओं के परमेश्वर हम को जियों के तियों कर दे और अपने मुख का प्रकाश हम पर जमका तब हमारा उधार हो जाएगा तु मिस्र से एक दाखलता ले आया और अन्यजातियों को निकाल कर उसे लगा दिया तु ने उसके लिए स्थान तेयार किया है और उसने जड़ पकड़ी और फैल कर देश को भर दिया उसकी छाया पहाडों पर फैल गई और उसकी डालिया ईश्वर के देवदारों के समान हुई उसकी शाखाएं समंदर तक बढ़ गई और उसके अंकुर महनत तक फैल गई फिर तु ने उसके बाड़ों को क्यों गिरा दिया कि सब बटो ही उसके फलों को तोड़ते हैं वन्सु और उसको नाश किये डालता है और मैदान के सब पशूप उसे चर जाते हैं हे सेनाओ के परमेश्वर फिर आ स्वर्ग से ध्यान देकर देख और इस दाखलता की सुधी ले ये पौधा तु ने अपने दाहने हाथ से लगाया और जो लटा की शाखा तु ने अपने लिए द्रड़ की है वे जल गई वे कट गई है तेरी घृड़की से विनाश होते हैं तेरे दाइने हाथ के संभाले हुए पुरुष पर तेरा हाथ रखा रहे, उस आदमी पर जिसे तुने अपने लिए द्रिड किया है, तब हम लोग तुझ से ना मुड़ेंगे, तु हम को जिला और हम तुझ से प्रातना कर सकेंगे, हे सेनाओ के परमेश्वर यहोवा, हम को ज भजन 81, कुलपद 16 परमेश्वर जो हमारा बल है, उसका गीत आनन से गाओ, याकूब के परमेश्वर का जैजेकार करो, भजन उठाओ, डफ और मधुर बजने वाली वीना और सारंगी को ले आओ, नए चांद के दिन और पूर्ण मासी को हमारे पर्व के दिन नरसिंगा फूंखो, क्योंकि य इसराइल के लिए विधी और याकूब के परमेश्वर का ठैराया हुआ नियम है, इसको उसने यूसफ में चितानी की रिती पर उस समय चलाया, जब मैं मिस्र देश की विरुद चला, वहां मैंने एक अंजानी भाशा सुनी, मैंने उनके कंदों पर से बोज को उतार दिया, उनका टोकरी ढोना चूट गया, तुने संकट में पढ़कर पुकारा, तब मैंने तुझे चुडाया, बादल गरजने की गुप्त स्थान में से मैंने तेरी सुनी, और मरीबा नाम सोते के पास तेरी परिक्षा की, हे मेरी प्रजा, सुन, मैं तुझे चिता देता हूँ, हे इसराइल, भला हो कि तू मेरी सुने, तेरे बीच में पराय ईश्वर ना हो, और ना तू किसी पराय देवता को दंडवत करना, तेरा परमेशर यहोवा मैं हूँ, जो तुझे मिसर देश से निकाल लाया है, तू अपना मूँ पसार, मैं उसे भर दूँगा, परंतु मेरी प्रजा ने मेरी ना सुनी, इसराइल ने मुझे को ना चाहा, इसलिए मैं ने उसको उसके मन के हट पर छोड़ दिया, कि वे अपनी ही युक्तियों के अनुसार चले, यदि मेरी प्रजा मेरी सुने, यदि इसराइल मेरे मारगों पर चले, तो मैं शन भर में उनके शत्रू को दबाऊं और अपना हाथ उनके द्रोहियों के विरुद चलाऊं यहोवा के बैरी तो उसके वश में हो जाते और वे सदाकाल बने रहते हैं और वे उनको उत्तम से उत्तम गेहूं खिलाता और मैं चटान में के मधू से उनको त्रिप्त करूं भजन बे आसी कुलपध आठ परमेश्वर की सभा में परमेश्वर ही खड़ा है वह इश्वरों के बीच में न्याय करता है तुम लोग कब तक टेड़ा न्याय करते और दुष्टों का पक्ष लेते रहोगे कंगाल और अनाथों का न्याय चुकाओ दीन दरिद्र का विचार धर्म से करों कंगाल और निर्धन को बचा लों दुष्टों के हाथ से उन्हें छुडाओ वे ना तो कुछ समझते और ना कुछ बूजते हैं परन्तु अंधेरे में चलते फिरते रहते हैं पृत्वी की प कि नाई मरोगे और किसी प्रधान के समान गिर जाओगे यह परमेश्वर उठ पृत्वी का नयाय कर क्योंकि तू ही सबजातियों को अपने भाग में लेगा भजन त्रयासी कुलपद अठारा यह परमेश्वर मौन ना रह यह इश्वर चुप ना रह और ना शांत रह क्योंकि देख तेरे शत्रू धूम मचा रही हैं और तेरे बैरियों ने सिर उठाया है वे चतुराय से तेरे प्रजा की हानी की सम्मत्ती करते और तेरे रक्षित लोगों के विरुद युक्तिया निकालते हैं उन्होंने कहा आओ हम उनको ऐसा नाश करें कि राज्या भी मिट चाए और इस्राइल का नाम आगे को समर्ण ना रहे उन्होंने एक मन होकर युक्ति निकाली है और तेरे ही विरुद वाचा बांधी है ये तो इदोम के तंबू वाले और इश्माईली मौाबी और हुग्री गबाली अम्मोनी अमालेकी और सोर समेथ पलिष्टी है इनके संग अशूरी भी मिल गए हैं उनसे भी लोत वश्यों को सहारा मिला है इन से ऐसा कर जैसा मिध्यानियों से और किशोन नाले में सिस्रा और यबीन से किया था जो इंदोर में नाश हुए और भूमी के लिए खाद बन गए इनके रईसों को औरेब और जाएब सरीखे और इनके सब प्रधानों को जेभा और सल्मना के समान कर दे जिन्हों ने कहा था कि हम परमेश्वर की चराईयों के अधिकारी आप ही हो जाए हे मेरे परमेश्वर इनको बवंडर की धूली या पवन से उड़ाए हुए भूसे के समान कर दे उस आग की नाई जो वन को भसम करती है और उस लौ की नाई जो पहाडों को जला देती है तू इन्हें अपनी आंधी से भाग दे और अपने बवंडर से घबरा दे इनके मुँ को अती लजजित कर की हे यहोवा ये तेरे नाम को ढूंडे ये सदा के लिए लजजित और घबराए रहे इनके मुँ काले हूँ और इनका नाश हो जाए जिससे यह जाने की केवल तू जिसका नाम यहोवा है सारी पृत्वी के उपर परमपरधान है भजन चरासी कुलपध बारा हे सेनाओ के यहोवा तेरे निवास क्या ही प्रिये हैं मेरा प्रान यहोवा के आंगनों की अभिलाशा करते करते मुर्चित हो चला मेरा तन्मन दोनों जीवते इश्वर को पुकार रहे हे सेनाव के यहोवा हे मेरे राजा और मेरे परमेश्वर तेरी वेदियों में गुरईया ने अपना बसेरा और शुपा बेनी ने घोंसला बना लिया है जिसमें वे अपने बच्चे रखें क्या ही धन्य है वे जो तेरे भवन में रहते हैं वे तेरी स्तूती निरंतर करते रहेंगे क्या ही धन्या है वे मनुष्य जो तुझ से शक्ति पाता है और वे जिनको सियोन की सड़क की सुधी रहती है वे रोने की तराई में जाते हुए उसको सोतों का स्थान बनाते है फिर बरसात की अगली व्रिष्टी उसमें आशीश ही आशीश उप जाती है वे बल पर बल पाते जाते हैं उनमें से हर एक जन सियोन में परमेशवर को अपना मुद दिखाएगा हे सेनाओ के परमेशवर यहुवा मेरी प्रातना सुन हे याकूब के परमेश्वर कान लगा हे परमेश्वर हे हमारी ढाल द्रिष्टी कर और अपने अभिशिक्त का मुह देख क्योंकि तेरे आंगनों में का एक दिन और कहीं के हजार दिन से उत्तम है दुष्टों के डेरों में वास करने से अपने परमेश्वर के भवन की डेवड़ी पर खड़ा रहना ही मुझे अधिक भाता है क्योंकि यहोवा परमेश्वर सूर्य और ढाल है यहोवा अनुग्रय करेगा और महिमा देगा और जो लोग घरी चाल चलते है उनसे वै कोई अच्छा पदार्थ रखना छुड़ेगा है सेनाव की यहोवा क्या ही धन्या वै मनुष्य है जो तुझ पर भरोसा रखता है भजन पचासी कुलपद तेरा हे यहोवा तु अपने देश पर प्रसन हुआ याकूब को बंधुआई से लोटा ले आया है तुने अपनी प्रजा के अधर्म को शमा किया है और उसके सब पापों को धांप दिया है तुने अपने रोश को शांत किया है और अपने भड़के हुए कोप को दूर किया है हे हमारे उधार करता परमेश्वर हम को फिर और अपना क्रोध हम पर से दूर कर क्या तू हम पर सदा कोपित रहेगा क्या तू पीड़ी से पीड़ी तक कोप करता रहेगा क्या तू हम को फिर ना जिलाएगा कि तेरी प्रजा तुझ में आनंद करे हे यहोवा अपनी करुणा हमें दिखा और तू हमारा उधार कर मैं कान लगाए रहूंगा कि इश्वर यहोवा क्या कहता है वे तो अपनी प्रजा से जो उसके भक्त है शान्ती की बातें कहेगा प्रंतु वे फिरके मुर्कता ना करने लगे निश्चे उसके डर्वईयों के उधार का समय निकट है तब हमारे देश में महिमा का निवास होगा करुणा और सच्चाई आपस में मिल गई है धर्म और मेल ने आपस में चुंबन किया है प्रिथ्वी में से सच्चाई उगती और स्वर्ग से धर्म जुकता है फिर यहोवा उत्तम पदार्थ देगा और हमारी भूमी अपनी उपज देगी धर्म उसके आगे आगे चलेगा और उसके पावों के चिनों को हमारे लिए मार्ग बनाएगा भजन 86, कुलपद 17 हे यहोवा कान लगाकर मेरी सुन ले क्योंकि मैं दीन और दरिद्र हूँ मेरे प्रान की रक्षा कर क्योंकि मैं भगत हूँ तू मेरा परमेश्वर है इसलिए अपने दास का जिसका भरोसा तुझ पर है उधार कर हे प्रभू मुझ पर अनुग्रै कर क्योंकि मैं तुझी को लगातार पुकारता रहता हूँ अपने दास के मन को आनंदित कर क्योंकि हे प्रभू मैं अपना मन तेरी ही और लगाता हूँ क्योंकि हे प्रभू तू भला और शमा करने वाला है और जितने तुझे पुकारते हैं, उन सभों के लिए तु अति करणा मैं है हे यहोवा, मेरी प्रातना की और कान लगा, और मेरे गिड़गिडाने को ध्यान से सुन संकट के दिन मैं तुझ को पुकारूंगा, क्योंकि तु मेरी सुन लेगा हे प्रभू, देवताओं मेंसे कोई भी तेरे तुल्य नहीं, और ना किसी के काम तेरे कामों के बराबर है हे प्रभू, जितनी जातियों को तु ने बनाया है, सब आकर तेरे सामने दंड़वत करेंगी और तेरे नाम की महिमा करेंगी, क्योंकि तु महान और आश्चरे कर्म करने वाला है केवल तु ही परमेश्वर है, हे यहोवा, अपना मार्क मुझे दिखा, तब मैं तेरे सत्य मार्क पर चलूँगा मुझे को एक चित कर, कि मैं तेरे नाम का भई मानू, हे प्रभू, हे मेरे परमेश्वर, मैं अपने संपूर्ण मन से तेरा धन्यवाद करूंगा और तेरे नाम की महिमा सदा करता रहूंगा, क्योंकि तेरी करूना मेरे उपर बड़ी है, और तू ने मुझे को अधुलोग की तैह से जाने में बचाया है, और तू ने मुझे को अधुलोग की तैह में जाने से बचा लिया है, हे परमेश्वर, अभिमानी लोग तो मेरे विरुद उठे हैं और बलातकारियों का समाज मेरे प्राण का खोजी हुआ है और वे तेरा कुछ विचार नहीं रखते प्रन्तु प्रभु तु देयालू और अनुग्रे कारी इश्वर है तु विलम से कोप करने वाला और अती करुणा मैं है मेरी और फिर कर मुझ पर अनुग्रे कर अपने दास को तु शक्ती दे और अपनी दासी के पुत्र का उधार कर मुझे भलाई का कोई लक्षन दिखा जिसे देखकर मेरे बैरी निराश हूँ क्योंकि है यहोवा तु ने आप मेरी साहता की और मुझे शांती दी है और मुझे शांती भजन सतासी कुल्पध साथ उसकी नेव पवित्र परवतों में है और यहोवा सियान के फाटकों को याकूब के सारे निवासों से बढ़कर पृती रखता है हे परमेश्वर के नगर तेरे विशे महिमा की बाते कहीं गई है मैं अपने जान पहचान वालों से रहब और बाबेल की भी चर्चा करूँगा पलिश्ट सोर और कूश को देखो यह वहां उत्पन हुआ था और सियोन के विशे में यह कहा जाएगा कि अमुक अमुक मनुश्य उसमें उत्पन हुआ था और परमपरधान आप ही उसको स्थेर करेगा यहोवा जब देश-देश के लोगों के नाम लिख कर गिन लेगा तब यह कहेगा कि यह वहां उत्पन हुआ था कवईये और नृतक दोनों कहेंगे कि हमारे सब सोते तुझी में पाए जाते हैं भजन अठासी कुलपद अठारा हे मेरे उधार करता परमेश्वर यहोवा मैं दिन को और रात को तेरे आगे चिलाता आया हूँ मेरी प्रातना तुझ तक पहुंचे मेरे चिलाने की और कान लगा क्योंकि मेरा प्रान कलेश में भरा हुआ है और मेरा प्रान अधुलोग के निकट पहुंचा है और जो घात होकर कबर में पड़े हैं जिनको तू फिर समरंड नहीं करता और वे तेरी सहायता रही थैं उनके समान मैं हो गया हूँ तूने मुझे गड़े के तलही में अंधेरे और गहरे स्थान में रखा है तेरी जलजलाहट मुझी पर बनी हुई है और तू ने अपने सब तरोंगों से मुझे दुख दिया है तू ने मेरे पहचान वालों को मुझे से दूर किया है और मुझे को उनकी दृष्टी में घिनाना किया है मैं बंदी हूँ और निकल नहीं सकता दुख भोकते भोकते मेरी आँखे दुन्दला गई है हे यहोवा मैं लगातार तुझे पुकारता और अपने हाथ तेरी और फैलाता आया हूँ क्या तू मुर्दों के लिए अद्भुत काम करेगा क्या मरे लोग उठकर तेरा धन्यवाद करेंगे क्या कबर में तेरी करुणा का और विनाश की दशा में तेरी सच्चाई का वर्णन किया जाएगा क्या तेरे अद्भुत काम अंधकार में या तेरे धर्म विश्वास घात की दशा में जाना जाएगा प्रन्तु हे यहवा मैंने तेरी दोहाई दी है और भोर को मेरी प्रातना तुझ तक पहुंचेगी हे यहवा तु मुझ को क्यों छोड़ता है तु अपना मुख मुझ से क्यों चिपाए रहता है मैं बच्पन ही से दुखी वरन अध मुआ हूँ तुझ से भई खाते मैं अती व्याकुल हो गया हूँ तेरा क्रोध मुझ पर पड़ा है उस भई से मैं मिट गया हूँ वे दिन भर जलकी नाई मुझे घेरी रहता है वे मेरे चारों ओर दिखाई देता है तुने मित्र और भाई बंधु दोनों को मुझे से दूर किया है और मेरे जान पहचान वालों को अंधकार में डाल दिया है भजन नवासी कुलपद बावन मैं यहोवा की सारी करुणा के विशे सदा गाता रहूँगा मैं तेरी सच्चाई पीडी से पीडी तक जताता रहूँगा क्योंकि मैंने कहा है तेरी करुणा सदा बनी रहेगी तुस्वर मैं अपनी सच्चाई को धर रखेगा मैंने अपने चुने हुए से वाचा बांधी है मैंने अपने दास दाउद से शपत खाई है कि मैं तेरे वंश को सदा स्थर रखूंगा और तेरी राज गद्दी को पीड़ी से पीड़ी तक बनाया रखूंगा हें यहोवा, स्वर्ग में तेरे अद्भुत काम की और पवित्रों की सभा में तेरी सच्चाई की प्रशंसा होगी क्योंकि आकाश मंडल में यहोवा के तुले कौन ठहरेगा बलवन्तों के पुत्रों में से कौन है जिसके साथ की यहोवा की उपमा दी जाएगी इश्वर पवित्रों की गोश्टी में अत्यांत प्रतिष्टा के योग्य और अपने चारों और सब रहने वालों से अधिक भई योग्य है हे सेनाओं के परमेश्वर यहोवा हे या तेरे तुले कौन सामर्थी है तेरी सच्चाई तो तेरे चारों और है समुद्र के गर्व को तू ही तोड़ता है जब उसके तरंग उठते हैं तब तू उनको शांत कर देता है तूने रहब को घात किये हुए के समान कुचल डाला और अपने शत्रूं को अपने बाहुवल से तितर बितर किया है आकाश तेरा है पृत्वी भी तेरी है जगत और जो कुछ उसमें है उसे तू ही ने स्थर किया है उत्तर और दखिन को तू ही ने सिर जा ताबोर और हिम्रोन तेरे नाम का जैजेकार करते हैं तेरी भुजा बलवंत है तेरा हाथ शक्ति मान और तेरा दहिना हाथ प्रबल है तेरे सिहासन का मूल, धर्म और न्याय है करुणा और सच्चाई तेरे आगे-ागे चलती है क्या ही धन्य है वे समाज जो आनंद के ललकार को बहचानता है हे यहोवा वे लोग तेरे मुख के प्रकाश में चलते हैं वे तेरे नाम के हे तु दिन भर मगन रहते हैं और तेरे धर्म के कारण महान हो जाते हैं क्योंकि तू उनके बल की शोबा है और अपनी प्रसंता से हमारे सींग को उंचा करेगा क्योंकि हमारी ढाल यहोवा की ओर से है हमारा राजा इस्टराइल के पवित्र की ओर से है एक समय तू ने अपने भक्त को दर्शन दे कर बाते की और कहा मैंने सहायता करने का भार एक वीर पर रखा है और प्रजा में से एक को चुन कर बढ़ाया है मैंने अपने दास दाउद को लेकर अपने पवित्र तेल से उसका अभिषेक किया है मेरा हाथ उसके साथ बना रहेगा और मेरी भुजा उसे दृड रखेगी शत्रू उसको तंकरने ना पाएगा और नाकुटिल जन उसको दुख देने पाएगा मैं उसके द्रोहियों को उसके सामने से नाश करूंगा और उसके बैरियों पर विपत्ती डालूंगा परंतु मेरी सच्चाई और करुणा उस पर बनी रहेंगी और मेरे नाम के द्वारा उसका सींग उंचा हो जाएगा मैं समुन्द्र को उसके हाथ के नीचे और महानदों को उसके दाहने हाथ के नीचे कर दूँगा वे मुझे पुकार के कहेगा कि तू मेरा पिता है, मेरा ईश्वर और मेरे बचने की चक्तान है फिर मैं उसको अपना पहला उठा और पृत्वी के राजाओं पर प्रधान ठहराऊंगा मैं अपनी करुणा उस पर सदा बनाए रहूंगा और मेरी वाचा उसके लिए अटल रहेगी मैं उसके वंश को सदा बनाए रखूंगा और उसकी राजगदी स्वर्ग के समान सर्वदा बनी रहेगी यदि उसके वंश के लोग मेरी विवस्था को छोड़े और मेरे नियुमों के अनुसार ना चले यदि वे मेरी विध्यों का उलंखन करे और मेरी आग्याओं को ना माने तो मैं उनके अपराद का दंड सोटे से और उनके अधरम का दंड कोडों से दूँगा परन्तु मैं अपनी करुणा उस पर से ना हटाऊंगा और ना सच्चाई त्याग कर जूठा ठहराऊंगा मैं अपनी वाचा ना तोड़ूँगा और जो मेरे मूँ से निकल चुका है उसे ना बदलूँगा एक बार मैं अपनी पवितरता की शबत खा चुका हूँ मैं दाउद को कभी धोका ना दूँगा उसका वंश सर्वदा रहेगा और उसकी राजगद्दी सूर्य की नाई मेरे सम्मुख ठहरी रहेगी वेशचंद्रमा की नाई और आकाश मंडल के विश्वास योग्य साक्षी की नाई सदा बना रहेगा तो भी तूने अपने अभिशेक्त को छोड़ा और उसे तज दिया और उस पर अतिक रोध किया है तो अपने दास के साथ की वाचा से घिनाया और उसके मुकुट को भूमी पर गिरा कर अशुद किया है तूने उसके सब बाड़ों को तोड़ डाला है और उसके गड़ों को उजार दिया है सब बटो ही उसको लूट लेते हैं और उसके पडोसियों से उसकी नाम धराई होती है तूने उसके द्रोहियों को प्रबल किया और उसके सब शत्रों को आनंदित किया है फिर तू उसकी तलवार की धार को मोड देता है और युद्ध में उसके पाम जमने नहीं देता तूने उसका तेज हर लिया है और उसके सिहासन को भूमी पर पटक दिया है तूने उसकी जवानी को घटाया और उसको लज्जा से ढाम दिया है हे यहोवा तू कब तक लगातार मूँ फेरे रहेगा तेरी जलजलाहट कब तक आग की नाई भड़की रहेगी मेरा समर्ण कर कि मैं कैसा अनित्य हूँ तूने सब मनुष्यों को क्यों वियर्थ सिर्जा है कौन पुरिश सदा अमर रहेगा क्या कोई अपने प्राण को अधलोक से बचा सकता है हे प्रभू तेरी प्राचीन काल की करुणा कहा रही जिसके विशे में तूने अपनी सच्चाई की शपत दाउच से खाई थी हे प्रभू अपने दासों की नाम धराई की सुधी कर मैं तो सब सामर्थी जातियों का बोज लिये रहता हूँ तेरे उन शत्रों ने तो हे यहोवा तेरे अभिशिक्त के पीछे पड़कर उसकी नाम धराई की है यहोवा सरवदा धन्य रहेगा आमीन फिर आमीन भजन नब्बे कुलपद सत्रा यह प्रभू तू पीड़ी से पीड़ी तक हमारे लिए धाम बना है इससे पहले की पहाड उत्पन हुए या तू ने पृत्वी और जगत की रचना की वरन अनादी काल से अनंत काल तक तू ही इश्वर है तू मनुश्यों को लटा कर चूर करता है और कहता है कि हे आदमियों लौटाओ क्योंकि हजार वर्ष तेरी दृष्टी में ऐसे है जैसे कल का दिन जो बीट गया या रात का एक पहर तू मनुश्यों को धारा में वहा देता है वे स्वपन से धहरते हैं वे भोर को बढ़ने वाली घास के समान होते हैं वे भोर को फूलती और बढ़ती है और सांज तक कटकर मुर्चा जाती है क्योंकि हम तेरे क्रोध से नाश हुए हैं और तेरी जलजलहट से घबरा गए हैं तुने हमारे अधर्म के कामूं को अपने समुक और हमारे चिपे हुए पापों को अपने मुक की जोती में रखा है क्योंकि हमारे सब दिन तेरे क्रोध में बीच जाते हैं हम अपने वर्ष शब की नाई बिताते हैं हमारी आयू के वर्ष सत्तर तो होते हैं और चाहे बल के कारण असी वर्ष भी हो जाएं, तो भी उनका घमंड केवल कष्ट और शोक ही शोक है, क्योंकि वह जल्दी कट जाती है, और हम जाते रहते हैं, तेरे क्रोध की शक्ति को और तेरे भई के योग्य, तेरे रोश को कौन समझता है, हमको अपने दिन गिनने की सम बचते की हम बुद्धिमान हो जाएं, हे यहोवा, लौटा, कब तक, और अपने दासों पर तरस खा, भोर को हमें अपने करुणा से त्रिप्त कर, की हम जीवन भर, जैजेकार और आनंद करते रहें, जितने दिन तु हमें दुख देता है, और जितने वर्ष हम कलेश भोग दुखते आए हैं, उतने ही वर्ष हम को आनंद दे, तेरा काम तेरे दासों को, और तेरा प्रताफ उनकी संतान पर प्रगठ हो, और हमारे परमेश्वर यहोवा की मनोहरता हम पर प्रगठ हो, तु हमारे हाथों का काम हमारे लिए द्रिड कर, हमारे हाथों के काम को द्रिड कर भजन इकानुए कुलपद सोला जो परंपरधान के चाय हुए स्थान में बैठा रहे वे सरवशक्ति मान की चाया में ठिकाना पाएगा मैं यहोवा के विशे कहूंगा कि वेह मेरा शरन स्थान और गड़ है वेह मेरा परमेश्वर है मैं उस पर भरोसा रखूंगा वेह तो मुझे बहेलिये के जाल से और महामारी से बचाएगा वेह तुझे अपने पंखों की आड में ले लेगा और तू उसके पैरों के नीचे शरन पाएगा उसकी सच्चाई तेरे लिए ढाल और जिलम ठहरेगी तू ना रात के भाई से डरेगा और ना उस तीर से जो दिन को उड़ता है ना उस मरी से जो अंधेरे में फैलती है और ना उस महारोग से जो दिन दुपैरी में उजारता है तेरे निकट हजार और तेरे दाहनी और दस हजार गिरेंगे परन्तु वे तेरे पास ना आएगा परन्तु तू अपनी आँखों से द्रिष्टी करेगा और दुष्टों के अंत को देखेगा है यहोवा तू मेरा शरंस्धान ठहरा है तूने जो परंपरधान को अपना धाम मान लिया है इसलिए कोई विपती तुझ पर ना पड़ेगी ना कोई दुख तेरे डेरे के निकटाएगा क्योंकि वे अपने दूतों को तेरे निमताग्या देगा कि जहां कहीं तू जाए वे तेरी रक्षा करें वे तुझको हाथों हाथ उठा लेंगे ऐसा नहो कि तेरे पावों में पत्थर से ठेस लगे तू सी और नाक को कुछलेगा तू जवान सी और अजगर को लताड़ेगा उसने जो मुझसे सने किया है इसलिए मैं उसको छुडाओंगा मैं उसको उंचे स्थान पर रखूंगा क्योंकि उसने मेरे नाम को जान लिया है जब वे मुझको पुकारे तम मैं उसकी सुनूंगा संकट मैं उसके संग रहूंगा मैं उसको बचाकर उसकी महिमा बढ़ाऊंगा मैं उसको दिरगायू से त्रिप्त करूंगा और अपने किये हुए उध्धार का दर्शन दिखाऊंगा भजन बानुए कुलपद पंद्रा यहोवा का धन्यवाद करना भला है हे परमपरधान तेरे नाम का भजन गाना प्राता काल को तेरी करुणा और प्रती रात तेरी सच्चाई का प्रचार करना दस तार वाले बाजे और सारंगी पर और वीना पर गंभीर स्वर से गाना भला है क्योंकि हे यहुवा तूने मुझे को अपने काम से आनन्दित किया है और मैं तेरे हाथों के कामों के कारण जैजकार करूँगा तेरी कलपनाय बहुत गंभीर है पश्यू समान मनुष्य इसको नहीं समझता और मूर्ख इसका विचार नहीं करता कि दुष्ट जो घास की नाई फूलते फलते हैं और सब अनर्थकारी जो प्रफुलित होते हैं ये इसलिए होता है कि वे सर्वदा के लिए नाश हो जाएं परन्तु हे यहोवा तू सदा विराजमान रहेगा क्योंकि हे यहोवा तेरे शत्रू हां तेरे शत्रू नाश होंगे सब अनर्थकारी तितर बितर होंगे परन्तु मेरा सिंग तूने जंगली सांड कासा उंचा किया है मैं तटके तेल से चुपड़ा गया हूँ और मैं अपने द्रोहियों पर द्रिष्टी करके और उन कुकर्मियों का हाल जो मेरे विरुद उठे थे सुनकर संतुष्ट हुआ हूँ धर्मी लोग खजूर की नाई फूले फलेंगे और लबानोन के देवदार की नाई बढ़ते रहेंगे वे यहोवा के भवन में रोपे जाकर हमारे परमेश्वर के आंगनों में फूले फलेंगे वे पुराने होने पर भी फलते रहेंगे और रस भरे और लेल हाते रहेंगे जिससे ये प्रगठो कि यहोवा सीधा है वे मेरी चटान है और उसमें कुटिलता कुछ भी नहीं भजन तरानवे कुलपद पांच यहोवा राजा है उसने महात्में का पहरावा पहना है यहोवा पहरावा पहने हुए और सामर्द का फेटा बांदे है इस कारण जगत स्थिर है वे नहीं तलने का हे यहोवा तेरी राजगदी अनादिकाल से स्थिर है तू सरवदा से है यहोवा महा नदों का कुलाहल हो रहा है महा नदों का बड़ा शब्द हो रहा है महा नद गरचते हैं महा सागर के शब्द से और समुद्र की महा तरंगों से विराजमान यहोवा अधिक महान है तेरी चित्तौन्या अति विश्वास योग्य है यहोवा तेरे भवन को योग-योग पवितरता की शोबा देती है भजन चुरानुए कुलपद तैस हे यहोवा हे पल्टा लेने वाले इश्वर हे पल्टा लेने वाले इश्वर अपना तेज दिखा हे प्रित्वी के न्याई उठ और घमंडियों को बदला दे हे यहोवा दुष्ट लोग कब तक दुष्ट लोग कब तक डिंग मारते रहेंगे वे बक्ते और धिठाई की बाते बोलते हैं सब अनर्थकारी बड़ाई मारते हैं हे यहोवा, वे तेरी प्रजा को पीस डालते हैं, वे तेरे निज भाग को दुख देते हैं, वे विध्वा और परदेशी का घात करते और बप मुओं को मार डालते हैं, और कहते हैं कि यह ना देखेगा, याकूब का परमेश्वर विचार ना करेगा, तुम जो परजा में बशु सरिखे हो, बिचार करो, और हे मूर्खो, तुम कब बुदिमान हो जाओगे, जिसने कान दिया, क्या वे आप नहीं सुनता, जिसने आँख रची, क्या वे आप नहीं देखता, जो जाती-जाती को ताड़ना देता, और मनुश्यों को ग्यान सिखा क्या वे ना समझेगा, यहोवा मनुश्य की गल्पनाओं को तो जानता है, कि वे मिथ्या है, हे या, क्या ही धन्य है मनुश्य, जिसको तू ताड़ना देता है, और अपनी विवस्था सिखाता है, क्योंकि तू उसको विपत्ती की दिनों में, उस समय तक चैन देता रहता ह है, जब तक दुष्टों के लिए गड़ा नहीं खोदा जाता, क्योंकि यहोवा अपनी प्रजा को ना तजेगा, वे अपने निच भाग को ना छोड़ेगा, प्रंतु न्याय फिर धर्म के अनुसार किया जाएगा, और सारे सीधे मनवाले उसके पीछे फीछे हो लेंगे, कुकर्मियों के विरुद मेरी ओर कौन खड़ा होगा, मेरी ओर से अनर्थकारियों का कौन सामना करेगा, यदि यहोवा मेरा सहायक ना होता, तो शन भर में मुझे चुकचाप होकर रहना पड़ता, जब मैंने कहा कि मेरा पाव फिसलने लगा है, तब है यहोवा तेरी करु मुझे को सुक होता है, क्या तेरे और दुष्टों के सिहासन के बीच संदी होगी, जो कानून की आड में उत्पात मचाते हैं, वे धर्मी का प्राण लेने को दल बानते हैं, और निर्दोश को प्राण दंड देते हैं, प्रन्तु यहोवा मेरा गड़ और मेरा परमेश्व मेरी शरन की चटान ठहरा है, और उसने उनका अनर्थ काम उन्हीं पर लटाया है, और वे उन्हें उन्हीं की बुराई के द्वारा सत्यानाश करेगा, हमारा परमेश्वर यहोवा उनको सत्यानाश करेगा. भजन पचानुए, कुल्पद ग्यारा आओ हम यहोवा के लिए उन्चे स्वर से गाए, अपने उधार की चटान का जैज़कार करें, हम धन्यवाद करते हुए उसके समुख खाएं, और भजन गाते हुए उसका जैज़कार करें, क्योंकि यहोवा महान ईश्वर है, और सब देवताओं के उपर महान राजा है, प पहाडों की चोटियां भी उसी की हैं, समुद्र उसका है और उसी ने उसको बनाया, और स्थल भी उसी के हाथ का रचा है, आओ हम जुक कर दंडवत करें, और अपने करता यहोवा के सामने घुटने टेकें, क्योंकि वही हमारा परमेश्वर है, और हम उसकी चराई की ठोर मत करो, जैसा मरीबा में या मसा के दिन जंगल में हुआ था, जब तुम्हारे पुर्खाओं ने मुझे परखा, उन्होंने मुझे को जाचा, और मेरे काम को भी देखा, चालिस वर्ष तक मैं उस पीडी के लोगों से रूठा रहा, और मैंने कहा, ये तो भरमने वाले मन के हैं, और इन्होंने मेरे मार्कों को नहीं पेचाना, इस कारण मैंने क्रोध में आकर शपत खाई, कि ये मेरे विश्राम स्थान में कभी प्रवेश ना करने पाएंगे भजन 96, कुलपद 13 यहोवा के लिए एक निया गीत काओ, हैं सारी पृत्वी के लोगों, यहोवा के लिए गाओ, यहोवा के लिए गाओ, उसके नाम को धन्य कहो, दिन दिन उसके किये हुए उधार का शुब समाचार सुनाते रहो, अन्यजातियों में उसकी महिमा का, और देश देश के लोग है वह तो सब देवताओं से अधिक भायोग्य है क्योंकि देश देश के सब देवता तो मूर्ते ही हैं परन्तु यहोवा ही ने स्वर्ग को बनाया है उसके चारों और वैभव और एश्वरे हैं उसके पवित्र स्थान में सामर्थ और शोबा है है देश देश के कुलो यहोवा का गुनान वाद करो यहोवा की महिमा और सामर्थ को मानो यहोवा के नाम की महिमा करो जो उसके योग्य है भेंट लेकर उसके आंगनों में आओ पवित्रता से शोबायमान होकर यहोवा को दंड़वत करो है सारी पृत्वी के लोगों उसके सा सामने कामते रहो जाती जाती में कहो यहवा राजा हुआ है और जगत ऐसा स्थेर हैं कि वैं तलने का नहीं वैं देश-देश के लोगों का न्याय सिधाई से करेगा आकाश आनंद करें और प्रिथ्वी मगन हो समुद्र और उसमें की सब्वस्तु में गरज उठें मैदान औ और जो कुछ उसमें है वैं प्रफुलित हो उसी समयवन के सारे व्रिक्ष जैजैकार करेंगे यह यहवा के सामने हो क्योंकि वैं आने वाला है वैं प्रिथ्वी का न्याय करने को आने वाला है वैं धर्म से जगत का और सच्चाई से देश-देश के लोगों का न्याय भजन सत्तानुवे कुल्पद बारा यहोवा राजा हुआ है पृत्वी मगन हो और दूवीप जो बहुतेरे हैं वह भी आनंद करें बादल और अंधकार उसके चारो और है उसके सिहासन का मूल, धर्म और न्याय है उसके आगे आगे आग चलती हुई उसके द्रोहियों को चारो और भस्म करती है उसकी बिजलियों से जगत प्रकाशित हुआ पृत्वी देखकर थर्थरा गई है पहाड यहोवा के सामने मौम की नाई पिघल गए अर्थात सारी पृत्वी के परमेश्वर के सामने आकाश ने उसके धर्म की साक्षी दी और देश देश के सब लोगों ने उसकी महिमा देखी है जितने खुदी हुई मूर्तियों की उपासना करते और मूर्तों पर फूलते हैं वे लज्जित हों हे सब देवताव तुम उसी को दंडवत करो सियान सुनकर आनंदित हुई और यहूदा की बेटिया मगन हुई हे यहोवा यह तेरे नियुमों के कारण हुआ क्योंकि हे यहोवा तु सारी पृत्वी के उपर परंप्रधान है तु सारे देवतावन से अधिक महान ठहरा है हे यहोवा के प्रेमियों बुराई से ग्रेणा करो वे अपने भक्तों के प्राणों की रक्षा करता और उन्हें दुष्टों के हाथ से बचाता है धर्मी के लिए जोती और सीधे मनवालों के लिए आनंद बोया गया है हे धर्मियों यहोवा के कारण आनंदित हूँ और जिस पवित्र नाम से उसका समर्ण होता है उसका धन्यवाद करो भजन अठानवे कुलपद नौ यहोवा के लिए एक नया गीत काव क्योंकि उसने आश्चर्य कर्म किये है उसके दाने हाथ और पवित्र भुजा ने उसके लिए उध्धार किया है यहोवा ने अपना किया हुआ उध्धार प्रकाशित किया उसने अन्यजातियों की दृष्टी में अपना धर्म प्रगट किया है उसने इस्राइल के घराने पर की अपनी करुणा और सच्चाई की सुधीली और प्रित्वी के सब दूर दूर देशों ने हमारे परमेश्वर का किया हुआ उध्धार देखा है ये सारी प्रित्वी के लोगों यहोवा का जैजैकार करो उत्सा पूर्वक जैजैकार करो और भजन गाओ वीना बजाकर यहोवा का भजन गाओ वीना बजाकर भजन का स्वर सुनाओ तुरहिया और नरसिंगे फूंग फूंग कर यहोवा राजा का जैजैकार करो समुद्र और उसमें की सब वस्तुवे गरज उठें जगत और उसके निवासी महाशब्द करें नदियां तालियां बजाएं पहाड मिलकर जैजेकार करें यह यहोवा के सामने हूं क्योंकि वे पृत्वी का न्याय करने को आने वाला है वे धर्म से जगत का और सिधाई से देश देश के लोगों का न्याय करेगा भजन निनानुए कुलपध नौ यहोवा राजा हुआ है देश देश के लोग काम पुठे वे करूबों पर विराजमान है पृत्वी डोल उठे यहोवा सियोन में महान है वे सब देश देश के लोगों के उपर प्रधान है वे तेरे महान और भई योग्य नाम का धन्यवाद करी वे तो पवित्र है राजा की सामर्थ न्याय से मेल रखती है तू ही ने सिधाई को स्थापित किया न्याय और धर्म को याकूब में तू ही ने चालू किया है हमारे परमेशर यहोवा को सराहो और उसके चर्णों की चौकी के सामने दंडवत करो वे पवित्र है उसके याजकों में मूसा और हारून और उसके प्रातना करने वालों में से शम्वल यहोवा को पुकारते थे और वे उनकी सुन लेता था वे बादल के खंबे में होकर उनसे बातें करता था और वे उसकी चितौनियों और उसकी दी हुई विधियों पर चलते थे हे हमारे परमेश्वर यहोवा तू उनकी सुन लेता है तू उनके कामूं का पल्टा तो लेता था तो भी उनके लिए शमा करने वाला इश्वर था हमारे परमेश्वर यहोवा को सराहो और उसके पवित्र परवत परदंडवत करो क्योंकि हमारा परमिश्र यहोवा पवित्र है भजन सौ कुलपद पाँच हे सारी पृत्वी के लोगो यहोवा का जैजेकार करो आनन से यहोवा की अरादना करो जैजेकार के साथ उसके समुख खाओ निश्चे जानो कि यहोवा ही परमेश्वर है उसी ने हमको बनाया और हम उसी के हैं हम उसकी प्रजा और उसकी चराई की भेडे हैं उसके फाटकों से धन्यवाद और उसके आंगनों में स्तूती करते हुए प्रवेश करो उसका धन्यवाद करो और उसके नाम को धन्य कहो क्योंकि यहोवा भला है उसकी करुणा सदा के लिए और उसकी सच्चाई पीडी से पीडी तक बनी रहती है भजन 101, कुलपद 8 गिन रखता हूँ ऐसे काम में मैं ना लगूँगा तेडा स्वभाव मुझसे दूर रहेगा मैं बुराई को जानूगा भी नहीं जो छिपकर अपने पडोसी की चुगली खाए उसको मैं सत्यनाश करूँगा जिसकी आँखे चड़ी हो और जिसका मन घमंडी है उसकी मैं ना सहूँगा मेरी आँखें देश के विश्वास योग्य लोगों पर लगी रहेंगी कि वे मेरे संग रही जो खरे मार्ग पर चलता है वही मेरा टहलूआ होगा जो चल करता है वे मेरे घर के भीतर ना रहने पाएगा जो जूट बोलता है वे मेरे सामने बना ना रहेगा भोर ही भोर को मैं देश के सब दुष्टों को सत्यनाश किया करूँगा इसलिए की यहोवा के नगर के सब अनर्थकारियों को नाश करूँ भजन 102 कुलपद 28 हे यहोवा मेरी प्रात्ना सुन मेरी दोहाई तुझ तक पहुँचे मेरे संकट के दिन अपना मुख मुझ से ना छिपा ले अपना कान मेरी ओर लगा जिस समय मैं पुकारूं उसी समय फुर्ती से मेरी सुन ले क्योंकि मेरे दिन धुएं की नाई उड़े जाते हैं और मेरी हडिया लुक्टी के समान जल गई है मेरा मन जुलसी हुई घास की नाई सूख गया है और मैं अपनी रोटी खाना भूल जाता हूँ कहरते कहरते मेरा चमड़ा हडियों में सट गया है मैं जंगल के धनेश के समान हो गया हूँ मैं उजड़े स्थानों के उल्लू के समान बन गया हूँ मैं पड़ा पड़ा जाकता रहता हूँ और गौरे के समान हो जाता हूँ जो छट के उपर अकेला बैठता है मेरे शत्रू लगातार मेरी नाम धराई करते हैं जो मेरे विरोध की धुन में बावले हो रहे हैं वे मेरा नाम लेकर शपत खाते हैं क्योंकि मैंने रोटी की नाई राक खाई और आसू मिला कर पानी पीता हूँ यह तेरे क्रोध और कोप के कारण हुआ है क्योंकि तू ने मुझे उठाया और फिर फेक दिया है मेरी आयू धलती हुई छाय के समान है और मैं आप घास की नाई सूग चला हूँ परंतु है यहुवा तू सदै विराज मान रहेगा और जिस समय से तेरा समर्ण होता है वे पीड़ी से पीड़ी तक बना रहेगा तू उठकर सियोन पर दिया करेगा क्योंकि उस पर अनुग्रय करने का ठहराया हुआ समय आप पहुचा है क्योंकि तेरे दास उसके पत्थरों को चाहते हैं और उसकी धूली पर तरस खाते हैं इसलिए अन्य जातियां यहोवा के नाम का भए मानेंगी और प्रित्वी के सब राजा तेरे प्रताप से डरेंगे क्योंकि यहोवा ने सियोन को फिर बसाया है और वे अपनी महिमा के साथ दिखाई देता है वेलाचार की प्रातना की और मुह करता है और उनकी प्रातना को तुछ नहीं जानता यह बात आने वाली पीडी के लिए लिखी जाएगी और एक जाति जो सिर्जी जाएगी वही आकी स्तूती करेगी क्योंकि यहोवा ने क्योंकि यहोवा ने अपने उंचे और पवित्रस्थान से दृष्टी करके स्वर्ख से पृत्वी की ओर देखा है ताकि बंधूओं का कराना सुने और घात होने वालों के बंधन खोले और सियोन में यहोवा के नाम का वर्णन किया जाए और यरूशले में उसकी स्तूती की जाए यह उस समय होगा जब देश देश और रज्जे रज्जे के लोग यहोवा की उपास ना करने को इकठे होंगे उसने मुझे जीवन यात्रा में दुख देकर मेरे बल और आयू को घटाया मैंने कहा हे मेरे परमेश्वर मुझे आधी आयू में ना उठा ले तेरे वर्ष पीड़ी से पीड़ी तक बने रहेंगे आधी में तूने पृत्वी की नेव डाली और आकाश तेरे हाथों का बनाया हुआ है वै तो नाश होगा परंतु तू बना रहेगा और वै सब कपड़े के समान पुराना हो जाएगा तू उसको वस्त्र की नाई बदलेगा और वै तो बदल जाएगा परंतु तू वही है और तेरे वर्षों का अंत नहीं होने का तेरे दासों की संतान बनी रहेगी और उनका वंश तेरे सामने स्थिर रहेगा भजन एक सो तीन कुलपद बाइस हे मेरे मन यहोवा को धन्य कह और जो कुछ मुझ में है वै उसके पवित्र नाम को धन्य कह हे मेरे मन यहोवा को धन्य कह और उसके किसी उपकार को ना भूलना वही तो तेरे सब अधरम को श्यमा करता और तेरे सब रोगों को चंगा करता है वही तो तेरे प्राण को नाश होने से बचा लेता है और तेरे सिर पर करुणा और दिया का मुकट बानता है वही तो तेरी लालसां को उत्तम पधार्थों से त्रिप्त करता है जिससे तेरी जवानी उकाब की नाई नई हो जाती है यहोवा सब पिसे हुऊं के लिए धर्म और न्याय के काम करता है उसने मुसा को अपनी गती और इस्राइलियों पर अपने काम प्रगट किये यहोवा द्यालू और अनुक्रेकारी विलंब से कोप करने वाला और अती करुणा मैं है वे सर्वदा वाद विवाद करता ना रहेगा ना उसका क्रोध सदा के लिए भड़का रहेगा उसने हमारे पापों के अनुसार हमसे व्यवहार नहीं किया और ना हमारे अधर्म के कामों के अनुसार हमको बदला दिया है जैसे आकाश पृत्वी के उपर उंचा है वैसे ही उसकी करुणा उसके दर्वईयों के उपर प्रबल है उद्याचल अस्तचल से जितनी दूर है उसने हमारे अपरादों को हमसे उतनी ही दूर कर दिया है जैसे पिता अपने बालकों पर दिया करता है वैसे ही यहोवा अपने डर्वईयों पर दिया करता है क्योंकि वै हमारी स्रिष्टी जानता है और उसको समर्न रहता है कि मनुश्य मिट्टी ही है मनुश्य की आजू घास के समान होती है वे मैदान के फूल की नाई फूलता है जो पवन लगते ही ठहर नहीं सकता और ना वे अपने स्थान में फिर मिलता है परन्तु यहोवा की करुणा उसके डरवईयों पर युग युग और उसका धर्म उनके नाती पोतों पर भी प्रगट होता रहता है अर्थात उन पर जो उसकी वाचा का पालन करते और उसके उपदेशों को स्मर्ण करके उन पर चलते हैं यहोवा ने तो अपना सिहासन स्वर्ग में स्थिर्ख किया है और उसका राज्य पूरी स्रिष्टी पर है हे यहवा के दूतो तुम जो बड़े वीर हो और उसके वचन के मानने से उसको पूरा करते हो उसको धन्य कहो हे यहवा की सारी सेनाव हे उसके टहलूओ तुम जो उसकी इच्छा पूरी करते हो उसको धन्य कहो हे यहवा की सारी स्रिष्टी उसके राज्य के सब स्थानों में उसको धन्य कहो हे मेरे मन तू यहवा को धन्य कह भजन 104 कुलपद 35 हे मेरे मन तू यहवा को धन्य कह हे मेरे परमेश्वर यहवा तू अत्यंत महान है तू वैभव और एश्वर्य का वस्त्र पहने हुए है जो उज्याले को चादर की नाई ओड़े रहता है और आकाश को तंबू के समान ताने रहता है जो अपनी अटारियों की कडिया जल में धरता है और मेखों को अपना रत बनाता है और पवन के पंखो पर चलता है जो पवनों को अपने दूद और धदकती आग को अपने तहलुए बनाता है तूने प्रिथ्वी को उसकी नीव पर स्थिर किया है ताकि वे कभी ना डगमगाए तूने उसको गहरे सागर से ढाम दिया है जैसे वस्तर से जल पहाडों के उपर ठहर गया तेरी घुड़की से वे भाग गया तेरे गरजने का शब्द सुनते ही वे उतावली करके बह गया वे पहाडों पर चड़ गया और तराईयों के मार्ग से उस स्थान में उतर गया जिसे तूने उसके लिए तयार किया है तूने एक सिवाना ठहराया जिसको वे नहीं लांग सकता है और ना फिरकर स्थल को ढाप सकता है तूनालों में सोतों को वहाता है वे पहाडों के बीच से बहते हैं उनसे मैदान के सब जीव जन्तू जल पीते हैं जंगली गधे भी अपनी प्यास बुझा लेते हैं उनके पास आकाश के पक्षी बसेरा करते और डालियों के बीच में से बोलते हैं तू अपनी अटारियों में से पहाडों को सीचता है तेरे कामों के फल से प्रिट्वी त्रिप्त रहती है तू पश्वों के लिए घास और मनुश्यों के काम के लिए अनादी उप जाता है और इस रिती भूमी से वे भोजन वस्तुएं उत्पन करता है और दाक मदू जिससे मनुश्य का मन आनन्दित होता है और तेल जिससे उसका मुख चमकता है और अन जिससे वे संभल जाता है यहोवा के व्रिक्ष त्रिप्त रहते हैं अर्थात लबानोन के देवदार जो उसी के लगाए हुए है उनमें चिडियां अपने घोसले बनाती है लग-लग का बसेरा सनौवर के वरिक्षों में होता है उंचे पहाड जंगली बकरों के लिए है और चटाने शापानों के शरंस्थान है उसने नियत समयों के लिए चंद्रमा को बनाया है सूरे अपने अस्थ होने का समय जानता है तू अंधकार करता है तब रात हो जाती है जिसमें वन के सब जीव जन्तू घूमते फिरते हैं जवान से अहेर के लिए गरचते हैं और इश्वर से अपना आहार मांगते हैं सूरे उधे होते ही वे चले जाते हैं और अपनी मांदों में जा बैठते हैं तब मनुश्य अपने काम के लिए और संद्य तक परिश्रम करने के लिए निकलता है हे यहोवा तेरे नाम अंगिनत है इन सब वस्तूओं को तूने बुद्धी से बनाया है पृत्वी तेरी संपत्ती से परिपूर्ण है इसी प्रकार समंद्र बड़ा और बहुत ही चौड़ा है और उसमें अंगिनत जलचरी जीव जन्तू क्या छोटे क्या बड़े भरे पड़े हैं उसमें जहाज भी आते जाते हैं और लिबतान भी जिसे तूने वहां खेलने के लिए बनाया है इन सब को तेरा ही आसरा है कि तू उनका आहार समय पर दिया करें तू उन्हें देता है वे चुन लेते हैं तू अपनी मुठी खोलता है और वे उत्तम पदार्थों से त्रिप्त होते हैं तू मुख फिर लेता है और वे घबरा जाते हैं तू उनकी सांस ले लेता है और उनके प्रान छूट जाते हैं और मिट्टी में फिर मिल जाते हैं फिर तू अपनी ओर से सांस भेजता है और वे सिर्जे जाते हैं और तू धर्ती को निया कर देता है यहवा की महिमा सदा काल बनी रहे यहवा अपने कामों से आनंदित होए उसकी द्रिष्टी ही से पृत्वी काम पुठती है और उसके चूते ही पहाडों से धुआ निकलता है मैं जीवन भर यहवा का गीत गाता रहूंगा जब तक मैं बना रहूंगा तब तक अपने परमेश्वर का भजन गाता रहूंगा मेरा ध्यान करना उसको प्रिये लगे क्योंकि मैं तो यहवा के कारण आनंदित रहूंगा पापी लोग पृत्वी पर से मिट जाएं और दुष्ट लोग आगे को ना रहें हे मेरे मन यहोवा को धन्य कह या किस तूती करो भजन एक सो पांच कुलपध पैंतालिस यहोवा का धन्यवाद करो उस ते प्रातना करो देश के लोगों में उसके कामों का प्रचार करो उसके लिए गीत काओ उसके लिए भजन काओ उसके सब आश्चरे करमों पर ध्यान करो उसके पवित्र नाम की बढ़ाई करो यहोवा के खोजियों का हिर्दे आनन्दित हो यहोवा और उसकी सामर्थ को खोजो उसके दर्शन के लकातार खोजी बने रहो उसके किये हुए आश्चरे कर्म समर्ण करो उसके चमतकार और निर्ने समर्ण करो हे उसके दास इब्राहिम के वंश हे याकूब की संतान तुम तो उसके चुने हुए हो वही हमारा परमेश्वर यहवा है प्रिथ्वी भर में उसके निर्ने होते हैं वह अपनी वाचा को सदस्मर्न रखता है यह वही वचन है जो उसने हजार पीडियों के लिए ठहराया है वही वाचा जो उसने इब्राहिम के साथ बाधी और उसके विशे में उसने इजहाक से शपत खाई और उसी को उसने याकूब के लिए विधी करके और इस्राइल के लिए यह कहकर सदा की वाचा करके द्रड किया कि मैं कनान देश को तुझी को दूँगा, वे बांट में तुम्हारा निज भाग होगा, उस समय तो वे गिंती में थोड़े थे, वरन बहुत ही थोड़े, और उस देश में परदेशी थे, वे एक जाती से दूसरी जाती में, और एक राज्य से दूसरे राज्य में फिरते र परंतु उसने किसी मनुश्यों को उन पर अंधेर करने ना दिया और वे राजाओं को उनके निमित यह धमकी देता था कि मेरे अभिशिक्तों को मच्छूओ और ना मेरे नबियों की हानी करो फिर उसने उस देश में आकाल भेजा और अन के सब आधार को दूर कर दिया उसने यूसफ नाम एक पुरुश को उन से पहले भेजा था जो दास होने के लिए बेचा गया था लोगों ने उसके पैरों में बेडियां डाल कर उसे दुख दिया वे लोहे की सांकलों से जकड़ा गया जब तक कि उसकी बात पूरी ना हुई तब तक यहोवा का वचन उसे कसोटी पर कस्ता रहा तब राजा ने दूत भेज कर उसे निकलवा लिया और देश देश के लोगों के स्वामी ने उसके बंधन खुलवाए उसने उसको अपने भवन का प्रधान और अपनी पूरी संपती का अधिकारी ठहराया कि वे उसके हाकिमों को अपनी इच्छा के अनुसार कैद करें और पुर्णियों को ग्यान सिखाए फिर इस्राइल मिस्र में आया और याकूब हाम के देश में परदेशी रहा तब उसने अपनी प्रधा को गिंती में बहुत बढ़ाया और उसके द्रोहियों से अधिक बलवन्त किया उसने मिस्रियों के मन को ऐसा फेर दिया कि वे उसकी प्रधा से बैर रखने और उसके दासों से चल करने लगे उसने अपने दास मुसा को और अपने चुने हुए हारून को भेजा उन्होंने उनके बीच उसकी और से भाती-भाती के चिन और हाम के देश में चमतकार दिखाए उसने अंधकार कर दिया और अंध्यारा हो गया और उन्होंने उसकी बातों को ना टाला उसने मिस्रियों के जल को लोहू कर डाला और मच्छियों को मार डाला मेंड़क उनकी भूमी में वरन उनके राजा की कोठ्रियों में भी भर गए उसने आग्या दी तब डास आ गए और उनके सारे देश में कुट्कियां आ गई उसने उनके लिए जल वरिष्टी की संती ओले और उनके देश में धदकती आग बरसाई और उसने उनकी दाखलताओं और अंजीर के वरिक्षों को वरन उनके देश के सब पेड़ों को तोड़ डाला उसने आगया दी तब अनगिनत टिड़ियां और कीड़े आए और उन्होंने उनके देश के सब अनादी को खा डाला और उनकी भूमे के सब फलों को चट कर गए उसने उनके देश के सब पहले उठों को उनके पौरुश के सब पहले फल को नाश किया तब वे अपने गोत्रियों को सोना चांदी दिला कर निकाल लाया और उनमें से कोई निर्बल ना था उनके जाने से मिस्री आनंदित हुए क्योंकि उनका डर उनमें समा गया था उसने चाया के लिए बादल फैलाया और रात को प्रकाश देने केलगे आग प्रगट की उन्होंने मांगा तब उसने बटेरे पहुँचाई और उनको स्वर्गिय भोजन से त्रिप्त किया उसने चटान फाड़ी तब पानी बह निकला और निर्जल भूमी पर नदी बहने लगी क्योंकि उसने अपने पवित्र वचन और अपने दास इब्राहिम को सुमर्ण किया वे अपनी प्रजा को हर्शित करके और अपने चुने हुँँ से जैजेकार कराके निकाल लाया और उनको अन्यचातियों के देश दिये और वे अपने लोगों के श्रम के फल के अधिकारी किये गए कि वे उसकी विध्यों को माने और उसकी विवस्था को पूरी करें या किस तूटी करो भजन एक सोचे कुलपद या किस तूटी करो यहोवा का धन्यवाद करो क्योंकि वे भला है और उसकी करुणा सदा की है यहोवा के प्राक्रम के कामों का वर्णन कौन कर सकता है ना उसका पूरा गुणानुवाद कौन सुना सकता क्या ही धन्या है वे जो न्याय पर चलते और हर समय धर्म के काम करते हैं हे यहोवा अपनी प्रजा पर की प्रसंता के अनुसार मुझे स्मर्ण कर मेरे उधार के लिए मेरी सुधी ले कि मैं तेरे चुने हुऊं का कल्यान देखूं और तेरी प्रजा के आनंद में आनंदित हो जाओं और तेरे निज भाग के संग बढ़ाई करने पाऊं हमने तो अपने पुर्खाओं की नाई पाप किया है हमने कुटिलता की हमने दुष्टता की है मिस्र में हमारे पुर्खाओं ने मिस्र में हमारे पुर्खाओं ने तेरे आश्चरे कर्मों पर मन नहीं लगाया ना तेरी अपार करुणा को समर्ण रखा उन्होंने समुदर के तीर पर अर्थात लाल समुदर के तीर पर बल्वा किया तो भी उसने अपने काम के निमित उनका उधार किया जिस से वे अपने प्राकरम को प्रकट करें तब उसने लाल समुंद्र को घुड़का और वे सूप गया और वे उन्हें गहरे जल के बीच से मानो जंगल में से निकाल ले गया उसने उन्हें बैरी के हाथ में से उबारा और शत्रू के हाथ से छुडा लिया और उनके द्रोही जल में डूब गए, उन में से एक भी ना बचा, तब उन्होंने उसके वचनों का विश्वास किया, और उसकी स्तूती गाने लगे, परंतु वे जट उसके कामों को भूल गए, और उसकी युकती के लिए ना ठहरे, उन्होंने जंगल में अती लालसा की, औ अब उसने उन्हें मू मांगा वर्तो दिया, परंतु उनके प्रान को सुखा दिया, उन्होंने चावनी में मूसा के और यहोवा के पवित्र जन, हारून के विशे में डा किया, भूमी फट कर दातान को निगल गई, और अबिराम के जुंड को ग्रस लिया, और उनके जुं मूर्ती को दंडवत की, यो उन्होंने अपनी महिमा अर्थात ईश्वर को घास खाने वाले बैल की प्रतीमा से बदल डाला, वे अपने उधार करता ईश्वर को भूल गए, जिसने मिस्र में बड़े-बड़े काम किये थे, उसने तो हाम के देश में आश्चरे कर्म और ला कर काम किये थे, इसलिए उसने कहा कि मैं इन्हें सत्य नाश कर डालता, यदि मेरा चुना हुआ मूसा जोखिम के स्थान में उनके लिए खड़ा ना होता, ताकि मेरी जलजलावट को ठंड़ा करे, कहीं ऐसा नहों कि मैं उन्हें नाश कर डालू, उन्होंने मन भावने माना, तब उसने उनके विशे में शबत खाई, कि मैं इनको जंगल में नाश करूंगा, और इनके वंश को अन्य जातियों के समुक गिरा दूंगा, और देश देश में तितर बितर करूंगा, वे पोर वाले बाल देवता को पूजने लगे, और मुर्दों को चड़ाए हु पशुओं का मास खाने लगे, यो उन्होंने अपने कामों से उसको क्रोध दिलाया, और मरी उनमें फूट पड़ी, तब पीनहास ने उठकर नियाए दंड दिया, जिससे मरी थम गई, और ये उसके लेखे पीडी से पीडी तक सर्वदा के लिए धर्म गिना गया, उन्हों उसकी आत्मा से बलवा किया, तब मुसा बिन सोचे बोल उठा, जिन लोगों के विशे यहवा ने उन्हें आग्या दी थी, उनको उन्होंने सत्यनाश ना किया, वरन उन्ही जातियों से हिल मिल गए, और उनके वेवहारों को सीख लिया, और उनकी मूर्तियों की पूजा कर बनने लगे, और वे उनके लिए फंदा बन गई, वरन उन्होंने अपने बेटे बेटियों को पिशाचों के लिए बलिदान किया, और अपने निर्दोश बेटे बेटियों का बलोहू बहाया, जिन्हें उन्होंने कनान की मूर्तियों पर बली किया, इसलिए देश खून से अपवित्र हो गया और वे आप अपने कामों के द्वारा अशुध हो गए और अपने कारें के द्वारा वे अभिचारी भी बन गए अब यहोवा का क्रोध अपनी प्रजा पर भढ़का और उसको अपने नेज भाग से ग्रेना आई तब उसने उनको अन्याजातियों के वश में कर दिया और उनके बैरियों ने उन पर प्रभुता की उनके शत्रों ने उन पर अंधेर किया और वे उनके हाथ तले दब गए बारम बार उसने उन्हें छुडाया परन्तु वे उसके विरुद युक्ति करते गए और अपने अधरम के कारण दबते गए तो भी जब जब उनका चिलाना उसके कान में पड़ा तब तब उसने उनके संकट प्रद्रिष्टी की और उनके हित अपनी वाचा को स्मर्ण करके अपनी अपार करुणा के अनुसार तरस खाया और जो उन्हें बंदुए करके ले गए थे उन सबसे उन पर दया कराई हे हमारे परमेश्वर यहोवा हमारा उधार कर और हमें अन्यजातियों में से इकठा कर ले कि हम तेरे पवित्र नाम का धन्यवाद करें और तेरी स्तूती करते हुए तेरे विश्य में बढ़ाई करें इस्राइल का परमेश्वर यहोवा अनादिकाल से अनन्तकाल तक धन्यवाद और सारी प्रजा कहे आमीन या किस तूती करो भजन एक सो साथ कुलपद तर्टालिस यहोवा का धन्यवाद करो क्योंकि वे भला है और उसकी करुणा सदा की है यहोवा के छुडाए हुए ऐसा ही कहीं जीने उसने द्रोही के हाथ से दाम देकर छुडा लिया है और उन्हें देश देश से पूरा पश्चेम उत्तर और दखिन से इकठा किया है वे जंगल में मरू भूमी के मार्ग पर भटकते फिरे और कोई बसा हुआ नगर ना पाया भूग और प्यास के मारे वे विकल हो गए तब उन्होंने संकट में यहोवा की दोहाई दी और उसने उनको सकेती से छुडाया और उनको ठीक मार्ग पर चलाया ताकि वे बसने के लिए किसी नगर को जा पहुचे लोग यहोवा की करुणा के कारण और उन आश्चरे करमों के कारण जो वे मनुश्यों के लिए करता है उसका धन्यवाद करे क्योंकि वे अभिलाशी जीव को संतुष्ट करता है और भूखे को उत्तम पदार्थों से त्रिप्त करता है जो अंध्यारे और मृत्यू की छाया में बैठे और दुख में पड़े और बेडियों से जकड़े हुए थे इसलिए कि वे इश्वर के वच्णों के विरुद्ध चले और पर्मप्रधान की सम्मत्ती को तुछ जाना तब उसने उनको कष्ट के दुआरा दबाया विठोकर खाकर गिर पड़े और उनको कोई सहायक ना मिला तब उन्होंने संकट में यहवा की दोहाई थी और उसने सकेती से उनका उधार किया उसने उनको अंध्यारे और मृत्यू की छाय में से निकाल लिया और उनके बंधनों को तोड़ डाला लोग यहवा की करुणा के कारण और उन आश्चर कर्मों के कारण जो वे मनुश्यों के लिए करता है उसका धन्यवाद करे क्योंकि उसने पीतल के फाटकों को तोड़ा और लोहे के बेंडों को तुकड़े तुकड़े किया मूर अपनी कुचाल और अधरम के कामों के कारण अती दुखित होते हैं उनका जी सभांती के भोजन से मिचलाता है और वे मृत्यू के फाटक तक पहुंचते हैं तब वे संकट में यहवा की दोहाई देते हैं और वे सकेती से उनका उधार करता है वे अपने वचन के द्वारा उनको चंगा करता और जिस गड़े में वे पड़े हैं उससे निकालता है लोग यहवा की करुणा के कारण और उन आश्चर करमों के कारण जो वे मनुश्यों के लिए करता है उसका धन्यवाद करें और वे धन्यवाद बली चड़ाएं और जेजेकार करते हुए उसकी कामों का वरणन करें जो लोग जहाजों में समुंदर पर चलते हैं और महसागर पर होकर व्यपार करते हैं वे यहोवा के कामों को और उन अश्चरे कर्मों को जो वे गहरे समुंदर में करता है देखते हैं क्योंकि वे आग्या देता है तब प्रचंड बैयार उठकर तरंगों को उठाती हैं वे आकाश पर चड़ जाते फिर गहराई में उतर जाते हैं और कलेश के मारे उनके जी में जी नहीं रहता वे चक्कर खाते और मतवाले की नाई लड़ खडाते हैं और उनकी सारी तब वे संकत में यहवा की दोहाई देते हैं और वे उनको सकेती से निकालता है वे आंधी को थाम देता है और तरंगे बैठ जाती हैं तब वे उनके बैठने से आनंदित होते हैं और वे उनको मन चाहे बंदर स्थान में पहुँचा देता है लोग यहवा की करुणा के कार और उन आश्चरे करमों के कारण जो वे मनुश्य के लिए करता है उसका धनवाद करें और सभा में उसको सराहीं और पूर्णियों के बैठक में उसकी स्टूती करें वे नदियों को जंगल बना डालता है और जल के सोतों को सूखी भूमी कर देता है वे फलवंत भूमी को नोनी करता है ये वहां के रहने वालों की दुष्टता के कारण होता है वे जंगल को जल का ताल और निर्जल देश को जल के सोते कर देता है और वहाँ वे भूखों को बसाता है कि वे बसने के लिए नगर तेयार करें और खेती करें और दाख की बारियां लगाएं और भाथी-भाथी के फल उपजा लें और वे उनको ऐसी आशीश देता है कि वे बहुत बढ़ जाते हैं और उनके पश्यों को भी वे घटने नहीं देता फिर अंधेर विपत्ती और शोक के कारण वे घटते और दब जाते हैं और वे हाकिमों को अपमान से लाद कर मार्ग रहित जंगल में भटकाता है वे दरिद्रों को दुख से चुड़ा कर उंचे पर रखता है और उनको भेडों के जुण सा परिवार देता है सीधे लोग देखकर आनंदित होते हैं और सब कुटी लोग अपने मूँ बंद करते हैं जो कोई बुद्धिमान हो वे इन बातों पर ध्यान करेगा और यहोवा की करुणा के कामों पर ध्यान करेगा भजन 108 कुलपद 13 क्योंकि तेरी करुणा आकाश से भी उंची है और तेरी सच्चाई आकाश मंडल तक है यह परमेश्वर तु स्वर के उपर हो और तेरी महमा सारी पृत्वी के उपर हो इसलिए कि तेरे प्रिये छुडाए जाएं तु अपने दायने हाथ से बचा ले और हमारी विंती सुन परमेश्वर ने अपनी पवित्रता में होकर कहा है मैं प्रफुलित होकर शेकेम को बांट लूँगा और सुकोत की तराई को नपवाऊंगा गिलाद मेरा है मनश्य भी मेरा है और एप्रेम मेरे सिर का टोप है यहूदा मेरा राज दंड है मोआब मेरे धोने का पात्र है मै एदोम पर अपना जूता पेंगूँगा पलिश्ट पर मैं जैजकार करूँगा मुझे गड़वाले नगर में कौन पहुंचाएगा एदोम तक मेरी अगवाई किसने की है हे परमेश्वर क्या तू ने हमको नहीं त्याग दिया और हे परमेश्वर तू हमारी सेना के साथ पेयान नहीं करता द्रोहियों के विरुद हमारी सहायता कर क्योंकि मनुष्य का किया हुआ चुटकारा विर्थ है परमेश्वर के सहायता से हम विर्थ दिखाएंगे हमारी द्रोहियों को वही रौन देगा भजन एक सो नौ कुल्पद इकतिस हे परमेश्वर तू जिसकी मैं स्टूती करता हूँ चुप ना रह क्योंकि दुष्ट और कप्टी मनुष्यों ने मेरे विरुद मुख खोला है वे मेरे विशे में जुट बोलते हैं और उन्होंने बैर के वच्चनों से मुझे चारों ओर से घेर लिया है और वेर्थ मुझे से लड़ते हैं मेरे प्रेम के बदले में वे मुझे से विरोध करते हैं प्रन्तु मैं तो प्रातना में लवलीन रहता हूँ उन्होंने भलाई के पल्टे में मुझे से बुराई की और मेरे प्रेम के बदले मुझे से बैर किया है तुम उसको किसी दुष्ट के अधिकार में रख और कोई विरोधी उसकी दाहनी और खड़ा रहे जब उसका न्याय किया जाए तब वे दोशी निकले और उसकी प्रातना पाप कीनी जाए उसके दिन थोड़े हूं और उसके पद को दूसरा ले ले उसके लड़के वाले अनात हो जाए और उसकी इस्त्री विद्वा हो जाए और उसके लड़के मारे मारे फिरें और भीक मांगा करें उनको अपने उजड़े हुए घर से दूर जाकर टुकड़े मांगना पड़े महाजन फंदा लगाकर उसका सर्वसर्व ले ले परदेशी उसकी कमाई को लूट ले कोई ना हूँ जो उस पर करुणा करता रहे और उसके अनात वालकों पर कोई अनुग्रय ना करे उसका वंश नाश हो जाए दूसरी पीडी में उसका नाम मिट जाए उसके पित्रों का अधर्म यहोवा को समर्ण रहे और उसकी माता का पाप ना मिटे वे निरंतर यहोवा के सम्मुख रहे कि वे उसका नाम पृत्वी पर से मिटार डाले क्योंकि वे दुष्ट कृपा करना भूल गया वरंदीन और दरिद्र को सताता था और मार डालनी की इच्छा से खेदित मनवालों के पीछे पड़ा रहता था वे शाप देने में पृती रखता था और शाप उस पर आ पड़ा वे आशिरवाद देने से प्रसन ना होता था सो आशिरवाद उससे दूर रहा वे शाप देना वस्त्र की नाई पहनता था और वे उसके पेट में जल की नाई और उसकी हड़ियों में तेल की नाई समा गया वे उसके लिए ओड़ने का काम दे और फेंटे की नाई उसकी कटी में नित्ते कसा रहे यहोवा की ओर से मेरे विरोधियों को और मेरे विरुद बुरा कहने वालों को यही बदला मिले प्रन्तु मुझ से हे यहोवा प्रभु तु अपने नाम के निमित वर्ताव कर तेरी करुणा तो बड़ी है सो तू मुझे छुटकारा दे क्योंकि मैं दीन और दरिदर हूँ और मेरा हिर्दे घायल हुआ है मैं ढलती हुई छाया की नाई जाता रहा हूँ मैं टिड़ी के समान उड़ा दिया गया हूँ उपवास करते करते मेरे घुटने निर्बल हो गए और मुझ में चर्बी ना रहने से मैं सूख क्या हूँ मेरी तो उन लोगों से नाम धराई होती है जब वे मुझे देखते तब सिर हिलाते हैं हे मेरे परमेश्वर यहोवा मेरी सहायता कर अपनी करुणा के अनुसार मेरा उधार कर जिससे वे जाने कि यह तेरा काम है और हे यहोवा तू ही ने यह किया है वे कोसते तो रहें परन्तु तु आशीश दे वे तो उठते ही लज्जित हो परन्तु तेरा दास आनंदित हो मेरे विरोधियों को अनादर रुपी वस्र पहनाया जाए और वे अपनी लज्जा को कंबल की नाई उड़े मैं यहोवा का बहुत धन्यवाद करूँगा और बहुत लोगों के बीच में उसकी स्तूती करूँगा क्योंकि वे दरिद्र की दाइनी और खड़ा रहेगा कि उसको घात करने वाले नयाईयों से बचाए भजन 110 कुलपद 7 मेरे प्रभू से यहोवा की वानी यह है कि तू मेरे दाने हाथ पैट जब तक मैं तेरे शत्रों को तेरे चर्णों की चौकी ना कर दूँ तेरे प्राक्रम का राजदंड यहोवा सियान से बढ़ाएगा तू अपने शत्रों के बीच में शासन कर तेरे प्रजा के लोग तेरे प्राक्रम के दिन स्वेचा बली बनते हैं तेरे जवान लोग पवित्रता से शोभायमान और भोर के गर्ब से जन्मी हुई ओस के समान तेरे पास हैं वे जाती जाती में नयाय चुकाएगा रन भूमी लोथों से भर जाएगी वे लंबे चौड़े देश के प्रधान को चूर चूर कर देगा वे मार्क में चलता हुआ नदी का जल पियेगा इस कारण वे सिर को उंचा करेगा भजन 111 कुल्पध 10 या किस तूती करो मैं सिधे लोगों की गोश्टी में और मंडली में भी संपूर्ण मन से यहोवा का धन्यवाद करूंगा यहोवा के काम बड़े हैं जितने उससे प्रसन रहते हैं वे उन पर ध्यान लगाते हैं उसके काम विभव में और एश्वरे में होते हैं और उसका धर्म सदा तक बना रहेगा उसने अपने आश्चरे करमों का समर्ण कराया है यहोवा अनुख्रेकारी और दियावंत हैं उसने अपने डरवईयों को आहार दिया है वे अपनी वाच्चा को सदा तक समर्ण रखेगा उसने अपनी प्रजा को अन्या जातियों का भाग देने के लिए अपने कामों का प्रताब दिखाया है सच्चाई और न्याय उसके हाथों के काम है उसके सब उपतेश विश्वास योग्य है वे सदा सर्वदा अटल रहेंगे वे सच्चाई और सिधाई से किये हुए है उसने अपनी प्रजा का उधार किया है उसने अपनी वाचा को सदा के लिए ठहराया है उसका नाम पवित्र और भईयोग्य है बुद्धी का मूल यहवा का भई है जितने उसकी आज्याओं को मानते हैं उनकी बुद्धी अच्छी होती है उसकी स्तूती सदा बनी रहेगी भजन 112, कुलपध 10 या कि स्तूती करू क्या ही धन्य है वे पुरुष जो यहोवा का भई मानता है और उसकी आज्याओं से अतिप्रसन रहता है उसका वंश पृत्वी पर प्राक्रमी होगा सीधे लोगों की संतान आशीश पाएगी उसके घर में धन संपती रहती है और उसका धर्म सदा बना रहेगा सीधे लोगों के लिए अंधकार के बीच में ज्योती उदे होती है वे अनुक्रे कारी, दियावंत और धर्मी होता है जो पुरुष अनुक्रे करता और उधार देता है उसका कल्यान होता है वे न्याय में अपने मुकदमे को जीतेगा वे तो सदा तक अटल रहेगा धर्मी का सुमर्ण सदा तक बना रहेगा वे बुरे समाचार से नहीं डरता उसका हिर्दे यहुआ पर भरोसा रखने में स्थिर रहता है उसका हिर्दे संभला हुआ है इसलिए वे ना डरेगा वरन अपने द्रोहियों पर द्रिष्टी करके संतुष्ट होगा उसने उदारता से द्रिष्ट्रों को दान दिया उसका धर्म सदा बना रहेगा और उसका सिंग महिमा के साथ उंचा किया जाएगा दुष्ट इसे देखकर कुड़ेगा वे दान पीस पीस कर गल जाएगा दुष्टों की लालसा पूरी ना होगी भजन 113 कुलपद 9 या की स्तूती करो हे यहोवा के दासो स्तूती करो यहोवा के नाम की स्तूती करो यहोवा का नाम अब से लेके सर्वदा तक धन्या कहा जाए उद्याचल से लेकर अस्तचल तक यहोवा का नाम स्तूती के योग्य है यहोवा सारी चातियों के उपर महान है और उसकी महिमा आकाश से भी उँची है हमारे परमेश्वर यहोवा के तुले कौन है वे तो उँचे पर विराजमान है और आकाश और प्रित्वी पर भी द्रिष्टी करने के लिए जुकता है वे कंगाल को मिट्टी पर से और दरिद्र को घूरे पर से उठा कर उंचा करता है कि उसको प्रधानों के संग अर्थात अपनी प्रजा के प्रधानों के संग बठाए वेबांच को घर में लड़कों की आनंद करने वाली माता बनाता है या किस दूती करो भजन 114, कुलपद 8 जब इस्राइल ने मिस्र से अर्थात याकूब के घराने ने अन्य भाशावालों के बीच में कूच किया तब यहूदा यहोवा का पवित्र स्थान और इस्राइल उसके राज्ये के लोग हो गए समुद्र देखकर भागा यर्दर नदी उल्टी बही पहाड मेंडों की नाई उचलने लगे और पहाडियां भेड बक्रियों के बच्चों की नाई उचलने लगी हे समुद्र तुझे क्या हुआ कि तु भागा और हे जर्दन तुझे क्या हुआ कि तु उल्टी बही हे पहाडों तुम्हें क्या हुआ कि तुम भेडों की नाई और हे पहाडियो तुम्हें क्या हुआ कि तुम भेड बक्रियों के बच्चों की नाई उचली हे पृत्वी प्रभु के सामने हाँ याकूब के परमेश्वर के सामने थर्थरा वे चट्टान को जल का ताल चक्वक के पत्थर को जल का सोता बना डालता है भजन 115 कुलपद 18 हे यहोवा हमारी नहीं वरन अपने ही नाम की महिमा अपनी करुणा और सच्चाई के निमत कर जाती जाती की लोग क्यों कहने पाएं कि उनका परमेश्वर कहा रहा हमारा परमेश्वर तो स्वर्ग में है उसने जो चाहा वही किया है उन लोगों की मूरतें सोने चांदी ही कितो हैं वे मनुश्यों के हाथ की बनाई हुई है उनके मूँ तो रहता है परंतु वे बोल नहीं सकती उनके आँखे तो रहती है परंतु वे देख नहीं सकती उनके कान तो रहते हैं परंतु वे सुन नहीं सकती उनके नाक तो रहती है परंतु वे सूंग नहीं सकती उनके हाथ तो रहते हैं परंतु वे स्पर्श नहीं कर सकती उनके पाम तो रहते हैं परंतु वे चल नहीं सकती और अपने कंट से कुछ भी शब्द नहीं निकाल सकती जैसे वे हैं वैसे ही उनके बनाने वाले हैं और उन पर सब भरोसा रखने वाले भी वैसे ही हो जाएंगे हे इस्राइल यहोवा पर भरोसा रख तेरा सहाइक और धाल वही है हे हारून के गराने यहोवा पर भरोसा रख तेरा सहाइक और धाल वही है हे यहोवा के डर्वईयों, यहोवा पर भरोसा रुखो, तुम्हारा सहाइक और धाल वही है, यहोवा ने हमको समर्ण किया है, वे आशीश देगा, वे इसराइल के घराने को आशीश देगा, वे हारून के घराने को आशीश देगा, क्या छोटे, क्या बड़े, जितने सारे लड़कों को भी अधिक बढ़ाता जाए यहोवा जो आकाश प्रित्वी का करता है उसकी ओड से तुम आशीश पाए हो स्वर्ख तो यहोवा का है प्रन्तु प्रित्वी उसने मनुश्यों को दी है मृतक जितने चुपचाप पड़े हैं वे तो या किस्तुती नहीं कर स भजन 116, कुलपद 19 मैं प्रेम रखता हूँ इसलिए कि यहोवा ने मेरे गिर्गिनाने को सुना है उसने जो मेरी और कान लगाया है इसलिए मैं जीवन भर उसको बुकारा करूंगा मृत्यू की रसियां मेरे चारों ओर थी मैं अधलोग की सकेती में पड़ा था मुझे संकट और शोक भोगना पड़ा तब मैंने यहोवा से प्रातना की कि हे यहोवा विंती सुनकर मेरे प्राण को बचा ले यहोवा अनुग्रेकारी और धर्मी है और हमारा परमेश्वर द रिक्षा करता है जब मैं बलहीन हो गया था उसने मेरा उध्धार किया है मेरे प्राण तू अपने विश्रामस्थान में लौटा क्योंकि यहोवा ने तेरा उपकार किया है तूने तो मेरे प्राण को मृत्यू से मेरी आंक को आंसू बहने से और मेरे पाउं को ठोकर खाने से बचाया है मैं जीवित रहते हुए अपने को यहवा के सामने जानकर नित चलता रहूंगा मैंने जो ऐसा कहा है इसे विश्वास की कसौटी पर कस कर कहा है कि मैं तो बहुत ही दुखित हुआ मैंने उतावली से कहा कि सब मनुश्य जूटे हैं यहवा ने मेरे जितने उपका किये हैं उनका बदला मैं उसको क्या दूँ मैं उधार का कटोरा उठाकर यहवा से प्रातना करूंगा मैं यहवा के लिए अपनी मनते सबों की दृष्टी में ब्रगट रूब में उसकी सारी प्रजा के सामने पूरी करूंगा यहवा के भक्तों की बृत्यू उसकी दृष पली चड़ाऊंगा और यहोवा से प्रात्ना करूंगा मैं यहोवा के लिए अपनी मन्ते प्रगट में उसकी सारी प्रजा के सामने यहोवा के भवन के आंगनों में हे यरुशलम तेरे भीतर पूरी करूंगा या किस दूति करूँ भजन एकसो सत्रा कुलपद दो हे जाती जाती के सब लोगों यहोवा की स्तूति करो हे राज्य राज्य के सब लोगों उसकी प्रशंसा करो क्योंकि उसकी करूणा हमारे उपर प्रबल हुई है और यहोवा की सचाई सदा की है या किस दूति करो भजन एकसो अठारा कुलपद उनतिस यहोवा का धन्यवाद करो क्योंकि वे भला है और उसकी करूणा सदा की है इस्राइल कहे उसकी करूणा सदा की है हारून का घराना कहे उसकी करूणा सदा की है यहोवा के डरवये कहें उसकी करूणा सदा की है मैंने सकेती में परमेश्वर को पुकारा परमेश्वर ने मेरी सुनकर मुझे चौड़े स्थान में पहुंचाया यहोवा मेरी ओर है मैं ना डरूँगा मनुश्य मेरा क्या कर सकता है यहोवा मेरी ओर मेरे सहायकों में है मैं अपने बैरियों पर दृष्टी कर संतुष्ठ योहवा की शरन लेनी प्रधानों पर भी भरोसा रखने से उत्तम है सब जातियोंने मुझको घेल लिया है अन्योंने मुझे मधमुक्यों से घेल लिया है प्रنतु कांटों की आग की नाई वे बुज गए यहवा के नाम से मैं निश्चे उन्हें नाश कर डालूँगा तूने मुझे बड़ा धक्का तो दिया था कि मैं गिर पड़ू परन्तु यहवा ने मेरी सहायता की परन्तु मेरा परमेश्वर मेरा बल और भजन का विशे है वे मेरा उधार ठहरा है धर्मियों के तंबों में जैजैकार और उधार की ध्वनी हो रही है यहवा के दाइने हाथ से प्राक्रम का काम होता है यहवा का दाइना हाथ महान हुआ है यहवा के दाइने हाथ से प्राक्रम का काम होता है मैं ना मरूंगा वरन जीवित रहूंगा और परमेश्वर के कामों का वर्णन करता रहूंगा परमेश्वर ने मेरी बड़ी तारना तो की है प्रन्तु मुझे मृत्यू के वश्ष में नहीं किया मेरे लिए धर्म के द्वार खोलो मैं उन में प्रवेश करके या का धन्यवाद करूँगा यहोवा का द्वार यही है इस से धर्मी प्रवेश करने पाएंगे हे यहोवा मैं तेरा धन्यवाद करूँगा क्योंकि तूने मेरी सुन ली है और मेरा उधार ठहर गया है राजमिस्जों ने जिस पत्थर को निकमा ठहराया था वही कोने का सिरा हो गया है यहोवा की ओर से हुआ है यह हमारी दृष्टी में अद्भूत है आज वैदेन है जो यहोवा ने बनाया है हम इसमे मगन और आनंदित हों हे यहोवा विंती सुन उधार कर हे यहोवा विंती सुन सफलता दे धन्य है वै जो यहोवा के नाम से आता है हमने तुमको यहवा के घर से आशिरवा दिया है यहवा इश्वर है और उसने हमको प्रकाश दिया है यग्य पशु को वेदी के सींगों से रसियों से बाधो है यहवा तु मेरा इश्वर है मैं तेरा धन्यवाद करूँगा तु मेरा परमेश्वर है मैं तुझको सराहूंगा यहवा का धन्यवाद करो क्योंकि वे भला है और उसकी करुणा सदा बनी रहेगी भजन 119, कुलपद 176 क्या ही धन्यवे जो चाल के खरे हैं और यहवा की विवस्था पर चलते हैं क्या ही धन्यवे जो उसकी चितौनियों को मानते हैं और पूर्ण मन से उसके पास आते हैं फिर वे कुटिलता का काम नहीं करते वे उसके मारगों में चलते हैं तुने अपने उपदेश इसलिए दिये हैं कि वे यतन से माने जाएं भला होता कि तेरी विध्यों के मानने के लिए मेरी चालचलन द्रड़ हो जाए तब मैं तेरी सब आग्यों की ओर चित लगाए रहूँगा और मेरी आशा ना तूटेगी जब मैं तेरे धर्मे नियमों को सीखूंगा तब तिरा धन्यवाद सीधे मन से करूँगा मैं तेरी विध्यों को मानूँगा मुझे पूरी रिति से ना तज जवान अपनी चाल को किस उपाय से शुद्ध रखे तेरे वचन के अनुसार सावधान रहने से मैं पूरे मन से तेरी खोज में लगा हूँ मुझे तेरी आग्याओं की बाट से भटकने ना दे मैंने तेरे वचन को अपने हिर्दे में रख छोड़ा है कि तेरे विरुद पाप ना करूँ हे यहोवा तू धन्य है मुझे अपनी विधियां सिखा तेरे सब कहे हुए नियोमों का वर्णन मैंने अपने मुझे किया है मैं तेरी चितौनियों के मार्ग से मानो सप्रकार के धन से हर्शित हुआ हूँ मैं तेरे उपदेशों पर ध्यान करूँगा और तेरे मार्गों की और द्रिष्टी रखूँगा मैं तेरी विध्यों से सुख पाऊंगा और तेरे वचन को ना भूलूंगा अपने दास का उपकार कर कि मैं जीवित रहूं और तेरे वचन पर चलता रहूं मेरी आँख खोल दे कि मैं तेरी विवस्था की अद्भुत बाते देख सकूं मैं तो पृत्वी पर परदेशी हूं अपनी आग्यों को मुझसे चिपाए ना रख मेरा मन तेरे नियुमों की अभिलाशा के कारण हर समय खेदित रहता है तुने अभिमानियों को जो शाबित हैं घुड़का है वे तेरी आग्यों की बाट से भटके हुए हैं मेरी नाम धराई और अपमान दूर कर क्योंकि मैं तेरी चिताउनियों को पकड़े हूं हाकिम भी बैठे हुए आपस में मेरे विरुद बातें करते थे परंतु तेरा दास तेरी विध्यों पर ध्यान करता रहा तेरी चितानिया मेरा सुख मूल और मेरे मंत्री है मैं धूल में पड़ा हूँ तु अपने वचन के अनुसार मुझे को जिला मैंने अपनी चाल चलन का तुझ से वर्णन किया है और तुने मेरी बात मान ली है तु मुझे को अपनी विध्या सिखा अपने उपदेशों का मार्ग मुझे बता तब मैं तेरे आश्चरे करमों पर ध्यान करूँगा मेरा चीव उदासी के मारे गल चला है तु अपने वचन के अनुसार मुझे संभाल मुझे को जूट के मार्ग से दूर कर और करुणा करके अपनी विवस्था मुझे दे मैंने सच्चाई का मार्ग चुन लिया है तेरे नियोमों की ओर मैं चित लगाए रहता हूँ मैं तेरी चितानियों में लवलीन हूँ हे यहोवा मेरी आशा ना तोड़ जब तु मेरा हियाव बढ़ाएगा तम मैं तेरी आग्याउं के मार्ग में दौड़ूंगा हे यहोवा मुझे अपने विध्यों का मार्ग दिखा दे तम मैं उसे अंत तक पकड़े रहूंगा मुझे समझ से तम मैं तेरी विवस्था को पकड़े रहूंगा और पूर्ण मन से उस पर चलूँगा तू अपने मार्ग में मुझे चला, तेरा वचन जो तेरे भए मानने वालों के लिए है, उसको अपने दास के निमत भी पूरा कर, जिस नाम धराई से मैं डरता हूँ, उसे दूर कर, क्योंकि तेरे नियम उत्तम है, देख, मैं तेरे उपदेशों का अभिलाशी हूँ, अपन मैं अपनी नाम धराई करने वालों को कुछ उत्तर दे सकूंगा, क्योंकि मेरा भरोसा तेरे वचन पर है, मुझे अपने सत्य वचन कहने से ना रोक, क्योंकि मेरी आशा तेरे नियमों पर है, तब मैं तेरी विवस्था पर लगातार सदा सरवदा चलता रहूंगा, और मैं संकोच ना करूंगा, क्योंकि मैं तेरी आज्याओं के कारन सुखी हूं, और मैं उनमें प्रिती रखता हूं, मैं तेरी आज्याओं की योर, जिनमें मैं प्रिती रखता हूं, हात फैलाऊंगा, और तेरी विध्यों पर ध्यान करूंगा, जो वचन तुने अपने दास को द अभिवानियों ने मुझे अत्यांत ठट्टे में उड़ाया है तो भी मैं तेरी विवस्था से नहीं हटा हे यहोवा मैंने तेरे प्राची नियमों को समर्ण करके शांती पाई हैं जो दुष्ट तेरी विवस्था को छोड़े हुए हैं उनके कारण मैं संताप में चलता हूँ जहां मैं परदेशी होकर रहता हूँ वहां तेरी विधियां मेरे गीत गाने का विशे बनी है हे यहोवा मैंने रात को तेरा नाम समर्ण किया और तेरी विवस्था पर चला हूँ यह मुझ से इस कारण हुआ कि मैं तेरे उप्देशों को पकड़े हुए था यहोवा मेरा भाग है मैंने तेरे वचनों के अनुसार चलने का निश्चे किया है मैंने पूरे मन से तुझे मनाया है इसलिए अपने वचन के अनुसार मुझ पर अनुग्रह कर मैंने अपनी चाल चलन को सोचा और तेरी चितानियों का मार्ग लिया मैंने तेरी आग्याओं के मानने में विलंब नहीं फुर्ती की है मैं दुष्टों की रसियों से बंद गया हूं तो भी मैं तेरी विवस्ता को नहीं भुला तेरे धर्म मैं नियोमों के कारण मैं आधी रात को भी तेरा धन्यवाद करने को उठूंगा जितने तेरा भाय मानते और तेरे उपदेशों पर चलते हैं उनका मैं संगी हूँ हे यहोवा तेरी करुणा पृत्वी में भरी हुई है तू मुझे अपनी विधियां सिखा हे यहोवा तू ने अपने वचन के अनुसार अपने दास के संग भलाई की है मुझे भली, विवेक शक्ती और ग्यान दे क्योंकि मैंने तेरी आग्याओं का विश्वास किया है उससे पहले कि मैं दुखित हुआ मैं भटकता था परन्तु अब मैं तेरे वचन को मानता हूँ तू भला है और भला करता भी है मुझे अपनी विधियां सिखा अभिमानियों ने तो मेरे विरुद जूट बात गड़ी है परन्तु मैं तेरे उपदेशों को पूरे मन से पकड़े रहूंगा उनका मन मोटा हो गया है परन्तु मैं तेरी विवस्था के कारण सुखी हूँ मुझे जो दुख हुआ वे मेरे लिए भला ही हुआ है जिससे मैं तेरी विधियों को सीख सकूँ तेरी दी हुई विवस्था मेरे लिए हजारों रुप्यों और मोहरों से भी उत्तम है तेरे हाथों से मैं बनाया और रचा गया हूँ मुझे समझ दे कि मैं तेरी आग्याओं को सीखूँ तेरे डरवईये मुझे देखकर आनंदित हूँगे क्योंकि मैंने तेरे वचन पर आशा लगाई है हे यहवा मैं जान गया कि तेरे नियम धर्में है और तूने अपने सच्चाई के अनुसार मुझे दुख दिया है मुझे अपनी करुणा से शान्ती दे क्योंकि तूने अपने दास को ऐसा ही वचन दिया है तेरी देया मुझ पर हो तब मैं जीवित रहूंगा क्योंकि मैं तेरी विवस्था से सुखी हूँ अभिमानियों की आशा तूटे क्योंकि उन्होंने मुझे जूट के द्वारा गिरा दिया है परन्तु मैं तेरे उप्तेशों पर ध्यान करूँगा जो तेरा भाई मानते हैं वे मेरी और फिरे तब वे तेरी जितानियों को समझ लेंगे मेरा मन तेरी विद्यों के मानने में सिध हो ऐसा न हो कि मुझे लज्जित होना पड़े मेरा प्रान तेरे उध्धार के लिए बेचैन है परन्तु मुझे तेरे वचन पर आशा रहती है मेरी आँखें तेरे वचन के पूरे होने की बाट जोते जोते रह गई है और मैं कहता हूँ कि तू मुझे कब शान्ती देगा क्योंकि मैं धुए में की कुप्पी के समान हो गया हूँ तो भी तेरी विद्यों को नहीं भूला तेरे दास के कितने दिन रह गई है तू मेरे पीछे पड़े हूँ को दंड कब देगा अभिमानी जो तेरे विवस्था के अनुसार नहीं चलते उन्होंने मेरे लिए गड़े खोदे है तेरी सब आग्याएं विश्वास योग्य हैं वे लोग छूट बोलते हुए मेरे पीछे पड़े हैं तू मेरी सहायता कर वे मुझको पृत्वी पर से मिटार डालने ही पर थे प्रन्तु मैंने तेरे उपड़ेशों को नहीं छोड़ा अपनी करुणा के अनुसार मुझको जिला तब मैं तेरी दी हुई चित्तौनियों को मानूँगा हे यहोवा तेरा वचन आकाश में सदा तक स्थिर रहता है तेरी सच्चाई पीड़ी से पीड़ी तक बनी रहती है तू ने पृत्वी को स्थिर किया इसलिए वे बनी है वे आज के दिन तक तेरे नियुमों के अनुसार ठह रहे हैं क्योंकि सारी स्रिष्टी तेरे आधीन है यदि मैं तेरी विवस्था से सुखी ना होता तो मैं दुख के समय नाश हो जाता मैं तेरे उपदेशों को कभी ना भूलूँगा क्योंकि उन्ही के द्वारा तूने मुझे जिलाया है मैं तेरा ही हूँ तू मेरा उध्धार कर क्योंकि मैं तेरे उपदेशों की सुधी रखता हूँ दुष्ट मेरा नाश करने के लिए मेरी घात में लगे है परन्तु मैं तेरी चितौनियों पर ध्यान करता हूँ जितनी बाते पूरी जान पड़ती है उन सब को तो मैंने अधूरी पाया है परन्तु तेरी आग्या का विस्तार पड़ा है आहा मैं तेरी विवस्था में कैसी प्रिती रखता हूँ दिन भर मेरा ध्यान उसी पर लगा रहता है तु अपनी आग्याओं के द्वारा मुझे अपने शत्रों से अधिक बुद्धी मान करता है क्योंकि वैस्तदा मेरे मन में रहती है मैं अपने सब शिक्षकों से भी अधिक समझ रखता हूँ क्योंकि मेरा ध्यान तेरी चितानियों पर लगा है मैं पुर्णियों से भी समझदार हूँ क्योंकि मैं तेरे उपदेशों को पकड़े हुए हूँ मैंने अपने पावों को हर एक बुरे रास्ते से रोक रखा है जिससे मैं तेरे वचन के अनुसार चलूँ मैं तेरे नियुमों से नहीं हटा क्योंकि तू ही ने मुझे शिक्षा दी है तेरे वचन मुझे को कैसे मीठे लगते हैं वे मेरे मुझे मधू से भी मेठे हैं तेरे उपदेशों के कारण मैं समझधार हो जाता हूँ इसलिए मैं सब मिथ्या मार्गों से बैर रखता हूँ तेरा वचन मेरे पाउं के लिए दीपक और मेरे मार्ग के लिए उज्याला है मैंने शबत खाई और ठाना भी है मुझे चला ए यहोवा मेरे वचनों को सुवेचा बली जानकर ग्रहन कर और अपने नियोमों को मुझे सिखा मेरा प्रान निरंतर मेरी हथेली पर रहता है तो भी मैं तेरी विवस्था को भूल नहीं गया दुष्टों ने मेरे लिए फंदा लगाया है प्रंतु मैं तेरे हिर्दे के हर्श का कारण है मैंने अपने मन को इस बात पर लगाया है कि अंत तक तेरी विद्यों पर सदा चलता रहूं मैं दुचितों से तो बैर रखता हूं परंतु तेरी विवस्था से प्रिती रखता हूं तू मेरी आड़ और ढाल है मेरी आशा तेरे वचन पर है हे क कर्मियों मुझसे दूर हो जाओ कि मैं अपने परमेश्वर की आग्याओं को पकड़े रहूं है यहोवा अपने वचन के अनुसार मुझे संभाल की मैं जीवित रहूं और मेरी आशा को ना तोड़ मुझे थाम रख तब मैं बचा रहूंगा और निरंतर तेरी विध्यों की मार्ग से भटक जाते हैं उन सब को तु तुछ जानता है क्योंकि उनकी चतुराई जूट है तूने प्रित्वी के सब दुष्टों को धातू के मैल के समान दूर किया है इस कारण मैं तेरी चितौनियों में प्रीती रखता हूं तेरे भय से मेरा शरीर काम पुठता है और म मैं तेरे नियुमों से डरता हूं मैंने तो न्याय और धर्म का काम किया है तू मुझे अंधेर करने वालों के हाथ में ना छोड़ अपने दास की भलाई के लिए जामिन हो ताकि अभिमानी मुझ पर अंधेर ना करने पाए मेरी आंखें तुझ से उधार पाने और तेरे ध खर्म में वचन के पूरे होने की बाट जोते जोते रह गई हैं अपने दास के संग अपनी करुणा के अनुसार वरताव कर और अपनी विधियां मुझे सिखा मैं तेरा दास हूं तू मुझे समझ दे कि मैं तेरी चितौनियों को समझूं वैं समय आया है कि यहोवा काम करें क्योंकि लोगों ने तेरी विवस्ता को तोड़ दिया है इस कारण मैं तेरी आग्याओं को सोने से वरन कुंदन से भी अधिक प्रिये मानता हूं इसी कारण मैं तेरी सब उपदेशों को सब विश्यों में ठीक जानता हूं और सब मिथ्या मारगों से बैर रखता हूं तेर पर और लोग समझ प्राप्थ करते हैं मैं मूख खोल कर हाफने लगा क्योंकि मैं तेरी आग्याओं का प्यासा था जैसे तेरी रिधि अपने नाम की प्रीटी रखने वालों से हैं वैसे ही मेरी और भी फिरकर मुझ पर अनुगरै कर मेरे पैरों को अपने वचन के मार्ग पर स्थेर कर और किसी अनर्थ बात को मुझे प्रबता ना करने दे मुझे मनुश्यों के अंधेर से छुडा ले तब मैं तेरे उपदेशों को मानूंगा अपने दास पर अपने मुख का प्रकास चमका दे और अपनी विधिया मुझे सिखा मेरी आँखों से जल की धारा बहती रहती है क्योंकि लोग तेरी विवस्ता को नहीं मानते है यहोवा तू धर्मी है और तेरे नियम सीधे हैं तूने अपनी चितानियों को धर्म और पूरी सत्यता से कहा है मैं तेरी धुन में भस्म हो रहा हूं क्योंकि मेरे सताने वाले तेरे वचन को भूल गए है तेरा वचन पूरी रिती से ताया हुआ है इसलिए तेरा दास उसमें प्रीती रखता है मैं छोटा और तुछ हूँ तो भी मैं तेरे उपदेशों को नहीं भूलता तेरा धर्म सदा का धर्म है और तेरी विवस्था सत्य है मैं संकट और सकेती में फसा हूँ परन्तु मैं तेरी आग्याओं से सुखी हूँ तेरी चितानिया सदा धर्म मैं है तू मुझ को समझ दे कि मैं जीवित रहूं मैंने सारे मन से प्रात्ना की है है यहोवा मेरी सुन लेना मैं तेरी विध्यों को पकड़े रहूंगा मैंने तुझ से प्रात्ना की है तू मेरा उधार कर और मैं तेरी चित्तानियों को माना करूंगा मैंने पौफटने से पहले दोहाई दी मेरी आशा तेरे वचनों पर थी मेरी आँखे रात के एक-एक पहर से पहले खुल गई कि मैं तेरे वचन पर ध्यान करूं अपनी करुणा के अनुसार मेरी सुन ले हे यहुआ अपनी रिती के अनुसार मुझे जीवित कर जो दुष्टता में धुन लगाते हैं वे निकट आ गए हैं वे तेरी ववस्था से दूर है हे यहुआ तू निकट है और तेरी सब आग्याएं सत्य हैं बहुत काल से मैं तेरी चितानियों को जानता हूँ कि तू ने उनकी नेव सदा के लिए डाली है मेरे दुख को देखकर मुझे छुडा ले क्योंकि मैं तेरी ववस्था को भूल नहीं गया मेरा मुकदमा लड़ और मुझे छुडा ले अपने वचन के अनुसार मुझे को चला दुस्टों को उधार मिलना कठिन है क्योंकि वे तेरी विध्यों की सुधी नहीं रखते ए यहवा तेरी दिया तो बड़ी है इसलिए अपने नियुमों के अनुसार मुझे जिला मेरा पीछा करने वाले और मेरे सताने वाले बहुत है है यहवा अपनी करुणा के अनुसार मुझे को जिला तेरा सारा वचन सत्य ही है और तेरा एक एक धर्म में नियम सदा काल तक अटल है हाकिम व्यर्थ मेरे पीछे पड़े है परन्तु मेरा हिर्दे तेरे वचनों का भय मानता है जैसे कोई बड़ी लूट पाकर हर्षित होता है वैसे ही मैं तेरे वचन के कारण हर्षित हूँ जूट से तो मैं बैर और घृना रखता हूँ परन्तु तेरी विवस्था से प्रिती रखता हूँ तेरे धर्म में नियमों के कारण मैं प्रती दिन साथ बार तेरी स्तूती करता हूँ तेरी ववस्ता से प्रिथी रखने वालों को बड़ी शांती होती है और उनको कुछ ठोकर नहीं लगती ए यहोवा मैं तुझ से उधार पाने की आशा रखता हूँ और तेरी आग्याओं पर चलता आया हूँ मैं तेरी चितौनियों को जी से मानता हूँ और उनसे बहुत प्रिती रखता हूँ मैं तेरे उपदेशों और चितौनियों को मानता आया हूँ क्योंकि मेरी सारी चालचलन तेरे समुक प्रगट है हे यहोवा मेरी दोहाई तुझ तक पहुंचे तू अपने वचन के अनुसार मुझे समझ दे मेरा गिरगिडाना तुझ तक पहुंचे तू अपने वचन के अनुसार मुझे छुडा ले मेरे मूँ से स्तूती निकला करे क्योंकि तू मुझे अपनी विधियां सिखाता है मैं तेरे वचन का गीत गाऊंगा क्योंकि तेरी सबाग्याएं धर्म में है तेरा हाथ मेरी साहिता करने को तयार रहता है क्योंकि मैंने तेरे उपदेशों को अपनाया है हे यहोवा, मैं तुझ से उधार पाने की अभिलाशा करता हूँ मैं तेरी विवस्ता से सुखी हूँ मुझे चिला और मैं तेरी स्तूती करूँगा तेरे नियमों से मेरी सहायता हो मैं खोई हुई भेड की नाई भटका हूँ तू अपने दास खो ढूंड ले क्योंकि मैं तेरी आग्याओं को भूल नहीं गया संकत के समय मैंने यहवा को पुकारा और उसने मेरी सुन ली हे यहवा जूट बोलने वाले मूँ से और छली जीब से मेरी रक्षा कर हे छली जीब तुझको क्या मिले और तेरे साथ और क्या अधिक किया जाए वीर के नोकिले तीर और जाओ के अंगारे हाई हाई क्योंकि मुझे मेशेक में परदेशी होकर रहना पड़ा और केदार के तंबों में बसना पड़ा है बहुत काल से मुझको मेल के बैरियों के साथ बसना पड़ा है मैं तो मेल चाहता हूँ प्रन्तु मेरे बोलते ही वे लड़ना चाहते हैं भजन 121 कुलपद 8 मैं अपनी आखे परवतों की ओर लगाऊंगा मुझे सहायता कहां से मिलेगी मुझे सहायता यहोवा की ओर से मिलती है जो आकाश और प्रिथ्वी का करता है वे तेरे पाम को टलने ना देगा तेरा रक्षक कभी न उंगे सुन इस्राइल का रक्षक न उंगेगा और न सोएगा यहोवा तेरा रक्षक है यहोवा तेरी दाहिनी और तेरी आड है ना तो दिन को धूप से और ना रात को चांदनी से तेरी कुछ हानी होगी यहोवा सारी विप्ति से तेरी रक्षा करेगा वै तेरे प्रान की रक्षा करेगा यहोवा तेरे आने जाने में तेरी रक्षा अब से लेके सदा तक करता रहेगा भजन 122, कुल्पध 9 जब लोगों ने मुझसे कहा कि हम यहोवा के भवन को चलें तम मैं आनंदित हुआ हे यरुष्लिम तेरे फाटकों के भीतर हम खड़े हो गए है हे यरुष्लिम तु ऐसे नगर के समान बना है जिसके घर एक दूसरे से मिले हुए है वहाँ याक के गोत्र गोत्र के लोग यहोवा के नाम का धन्यवाद करने को जाते है यह इस्राइल के लिए साक्षी है वहाँ तो न्याय के सिहासन दावत के घराने के लिए धरे हुए है यरुष्लिम की शान्ती कवरदान मांगो तेरे प्रेमी कुशल से रहे तेरी शहर पना के भीतर शान्ती और तेरे महलों में कुशल होवे अपने भाईयों और संग्यों के निमित मैं कहूँगा कि तुझ में शान्ती होवे अपने परमेश्वर यहवा के भवन के निमित मैं तेरी भलाई का यतन करूँगा भजन 123 कुलपद 4 हे स्वर्ग में विराजमान मैं अपनी आखे तेरी और लगाता हूँ देख जैसे दासों की आखे अपने स्वामियों के हाथ की और और जैसे दासियों की आखे अपनी स्वामिनी के हाथ की और लगी रहती है वैसे ही हमारी आखें हमारे परमेश्वर यहोवा की ओर उस समय तक लगी रहेंगी जब तक वे हम पर अनुग्रे ना करें हम पर अनुग्रे कर हे यहोवा हम पर अनुग्रे कर क्योंकि हम अपने अपमान से बहुत ही भर गए है हमारा जीव सुखी लोगों के ठट्टों से और अहंकारियों के अपमाज से बहुत ही भर गया है भजन 124, कुल्पध 8 इस्राइल यह कहे, यदि यहोवा उस समय हमारी और ना होता, जब मनुश्यों ने हम पर चड़ाई की, तो वे हमको उसी समय जीवित निगल जाते जब उनका क्रोध हम पर भड़का था, हम उसी समय जल में डूब जाते और धारा में बह जाते मटते जल में हम उसी समय ही बह जाते धन्य है यहोवा जिसने हम को उनके दांतों तले जाने ना दिया हमारा जीव पक्षी की नाई चीड़ी मार के जाल में छूड गया जाल फट गया हम बच निकले यहोवा जो आकाश और प्रित्वी का करता है हमारी साहता उसी के नाम से होती है भजन 125 कुलपद पांच जो यहोवा पर भरोसा रखते हैं वे सियान परवत के समान है जो टलता नहीं वरन सदा बना रहता है जिस प्रकार यरुशलम के चारों और पहाड है उसी प्रकार यहोवा अपनी प्रजा के चारों और अप से लेकर सर्वदा तक बना रहेगा क्योंकि दुष्टों का राजदंड धर्मियों के भाग पर बना ना रहेगा ऐसा नहो कि धर्मियों अपने हाथ कुटिल काम की और बढ़ाएं है यहोवा भलों का और सीधे मनवालों का भला कर परंतु जो मुढ कर टेड़े मारकों में चलते हैं उनको यहोवा अनर्थकारियों के संग निकाल देगा इसराइल को शान्ती मिले भजन 126 कुलपद 6 जब यहोवा सियान से लोटने वालों को लोटा ले आया तब हम स्वपन देखने वालों से हो गए तब हम आनंद से हसने और जैजैकार करने लगे तब जाती जाती के बीच में कहा जाता था कि यहोवा ने इनके साथ बड़े बड़े काम किये हैं यहोवा ने हमारे साथ बड़े बड़े काम किये हैं और इससे हम आनंदित हैं हे यहोवा दक्षिन देश के नालों की नाई हमारे बंधों को लाटा लिया जो आंसु बहाते हुए बोते हैं वे जैजेकार करते हुए लवने पाए चाहे बोने वाला बीज लेकर रोता हुआ चला जाए प्रन्तु वे फिर पुलियां लिये जैजेकार करता हुआ निश्चे लौट आएगा भजन 127 कुलपध पांच यदि घर को यहोवा ना बनाए तो उसके बनाने वालों का परिश्रम वियर्थ होगा यदि नगर की रक्षा यहोवा ना करे तो रखवाले का जागना वियर्थ ही होगा तुम जो सवेरे उठते और देर करके विश्राम करते और दुख भरी रोटी खाते हो ये सब तुम्हारे लिए विर्थ ही है क्योंकि वे अपने प्रियों को योही नींदान करता है देखो लड़के यहोवा के दियोए भाग हैं गर्प का फल उसकी ओर से प्रतिफल है जैसे वीर के हाथ में तीर वैसे ही जवानी के लड़के होते हैं क्या ही धन्य है वे पुरिश जिसने अपने तरकुष को उनसे भर लिया है वे फाटक के पास शत्रों से बातें करते संकोच ना करेगा भजन 128 कुलपद 6 क्या ही धन्य है हर एक जो यहोवा का भय मानता है और उसके मारगों पर चलता है तू अपने कमाई को निश्चे खाने पाएगा तो धन्य होगा और तेरा भला ही होगा तेरे घर के भीतर तेरी इस्त्री फल्वंत दाखलता सी होगी तेरे मेज के चारों और तेरे बालक जलपाई के पौधे से होंगे सुन जो पूरश यहोवा कब है मानता हो वै ऐसी ही आशिश पाएगा यहोवा तुझे सियोन से आशिश देवे और तू जीवन भर येरुशलम का खुशल देखता रहे वरन तू अपने नाती पोतों को भी देखने पाए इस्राइल को शान्ती मिले भजन 129 कुलपद 8 इस्राइल अब यह कहे कि मेरे बच्पन से लोग मुझे बार बार कलेश देते आए हैं मेरे बच्पन से वे मुझे को बार बार कलेश देते आए हैं परन्तु मुझे पर प्रबल नहीं हुए हलवाहों ने मेरी पीट के उपर हल चलाया और लंबी लंबी रेखाएं की यहोवा धर्मी है उसने दुष्टों के फंदों को काट डाला है जितने सियोन से बैर रखते हैं उन सबों की आशा तूटे और उनको पीछे हटना पड़े वे छत पर की घास के समान हो जो बढ़ने से पहले सूख जाती है जिससे कोई लवईया अपनी मुठी नहीं भरता ना पुलियों का कोई बांधने वाला अपनी अंकवार भर पाता है और ना आने जाने वाले यह कहते हैं कि यहोवा की आशीश तुम पर होवे हम तुमको यहोवा के नाम से आशिरवाद देते हैं भजन 130, कुलपद 8 ए यहोवा मैंने गहरे स्थानों में से तुझको पुकारा है हे प्रभू मेरी सुन, तेरे कान, मेरे गिर्गिडाने की और ध्यान से लगे रहें हे यहा, यदि तु अधर्म के कामों का लेखा ले तो हे प्रभू कौन खड़ा रह सकेगा परन्तु तु शमा करने वाला है, जिससे तेरा भए माना जाए मैं यहोवा की बाट जोहता हूँ, मैं जी से उसकी बाट जोहता हूँ और मेरी आशा उसके वचन पर है हाँ पहरूए, जितना भोर को चाहते हैं, उससे भी अधिक मैं यहोवा को अपने प्राणों से चाहता हूँ, इस्राइल यहोवा पर आशा लगाए रहे क्योंकि यहोवा करुणा करने वाला और पूरा चुटकारा देने वाला है इस्राइल को उसके सारे अधरम के कामों से वही चुटकारा देगा भजन 131, कुल्पध 3 हे यहोवा, ना तो मेरा मन गर्व से और ना मेरी दृष्टी घमंड से भरी है और जो बाते बड़ी और मेरे लिए अधिक कठिन है उनसे मैं काम नहीं रखता निश्चे मैंने अपने मन को शान्त और चुप कर दिया है जैसे दूद छुडाया हुआ लड़का अपनी मा की गोद में रहता है वैसे ही दूद छुडाय हुए लड़के के समान मेरा मन भी रहता है है इस्राइल अपसे लेके सदा सरवदा यहोवा ही पर आशा लगाए रहे भजन 132 कुलपद 18 है यहोवा दावद के लिए उसकी सारी दुर्दशा को समर्ण कर उसने यहोवा से शपत खाई और यहोवा के सरवशक्तिमान की मनत मानी है कि निश्चे मैं उस समय तक अपने घर में प्रवेश ना करूँगा और ना अपने पलंग पर चडूँगा ना अपनी आँखों में नीन और ना अपनी पलकों में जपकी आने दूँगा जब तक मैं यहोवा के लिए एक स्थान अर्थात याकूब के सरवशक्ति मान के लिए निवास स्थान ना बनाऊ देखो हमने एप प्राता में इसकी चर्चा सुनी है हमने इसको बन के खेतों में पाया है आओ हम उसके निवास में प्रवेश करें हम उसके चर्णों की चौकी के आगे दर्णवत करें हे यहोवा उठकर अपने विश्राम स्थान में अपनी सामर्थ के संदूक समेत आ तेरे याजक धरम के वस्त्र पहने रहें और तेरे भक्त लोग जैजैकार करें अपने दास दावद के लिए अपने अभिशिक्त की प्रातना को अनसुनी ना कर यहोवा ने दावद से सची शपत खाई है और वै उससे नाम उकरेगा कि मैं तेरी गद्दी पर तेरे एक निज़ पुत्र को बैठाऊंगा यदि तेरे वंश के लोग मेरी वाचा का पालन करें और जो चितानी मैं उन्हें सिखाऊंगा उन पर चलें तो उनके वंश के लोग भी तेरी गद्दी पर युग-्युग बैठते चले जाएंगे क्योंकि यहोवा ने सियोन को अपनाया है और उसे अपने निवास के लिए चाहा है यह तो युग-्युग के लिए मेरा विश्रामस्थान है यहीं मैं रहूंगा क्योंकि मैंने इसको चाहा है मैं इसमे की भोजन वस्तूओं पर अतियाशिश दूँगा और इसके दरिद्रों को रोटी से त्रिप्त करूँगा इसके याजकों को मैं उध्धार का वस्त पहनाऊंगा और इसके भक्त लोग उंचे स्वर से जैजेकार करेंगे वहां मैं दाउद के एक सींग उगाऊंगा मैंने अपने अभिशिक्त के लिए एक दीपक तैयार कर रखा है मैं उसके शत्रूओं को तो लज्जा कवस्त पहनाऊंगा परंतु उसके सिर पर उसका मुकुट शोभायमान रहेगा भजन 133 कुलपद 3 देखो ये क्या ही भली और मनोहर बात है कि भाई लोग आपस में मिले रहें यह तो उस उत्तम तेल के समान है जो हारून के सिर पर डाला गया था और उसकी दाड़ी पर बहकर उसके वस्तर की छोर तक पहुँच गया या है म्रोन की उस ओस के समान है जो सियोन के पहाड़ों पर गिरती है यहुआ ने तो वही सदा के जीवन की आशीश ठहराई है भजन 134 कुलपद 3 हें यहुआ के सब सेव को सुनो तुम जो रात रात को यहुआ के भवन में खड़े रहते हो यहुआ को धन्य कहो अपने हाथ पवित्र स्थान में उठा कर यहुआ को धन्य कहो यहुआ जो आकाश और प्रित्वी का करता है व्यसियोन में से तुझे आशीश देवे भजन 135, कुल्पध 21 या कि स्तूती करो, यहुआ के नाम कि स्तूती करो, हें यहुआ के सेव को तुम स्तूती करो तुम जो यहुआ के भवन में, अर्थात हमारे परमेश्वर के भवन के आंग्रों में खड़े रहते हो यहा कि स्तूती करो, क्योंकि यहुआ भला है, उसके नाम का भजन गाओ, क्योंकि यह मनभाव है यहा ने तो याकूब को अपने लिए चुना है, अर्थात इस्राइल को अपना निजधन होने के लिए चुन लिया है मैं तो जानता हूँ कि हमारा प्रभू यहुआ सब देवताओं से महान है जो कुछ यहुआ ने चाहा, उसे उसने आकाश और पृत्वी और समुंद्र और सब गहरे स्थानों में किया है वे पृत्वी की छोड से कोहरे उठाता है और वर्षा के लिए बिजली बनाता है और पवन को अपने भनढर में से निकालता है उसने मिस्र में क्या मनुष्य, क्या पशू, सब की पेलाटों को मार डाला हे मिस्र उसने तेरे बीच में फिरॉन और उसके सब करमचारियों के बीच चिन और समतकार किये उसने बहुत सी जातियन आश्टी और सामर्थी राजाओं को अर्थात एमोरियों के राजा सिहौन को और बाशान के राजा ओग को और कनान के सब राजाओं को घात किया और उनके देश को बांट कर अपनी निज इस्राइल के भाग होने के लिए दे दिया हे यहोवा तेरा नाम सदस्थिर है हे यहोवा जिस नाम से तेरा समर्ण होता है वे पीडी पीडी बना रहेगा यहोवा तो अपनी प्रजा का न्याय चुकाएगा और अपने दासों की दुर्दशा देखकर तरस खाएगा अन्याजाकियों की मूर्ते सोना चांदी ही है वे मनुश्यों की बनाई हुई है उनके मूद तो रहता है परंतु वे बोल नहीं सकती उनके आँखे तो रहती हैं परंतु वे देख नहीं सकती उनके काम तो होते हैं प्रंतु वे सुन नहीं सकते ना उनके कुछ भी साथ चलती है जैसे वे हैं वैसे ही उनके बनाने वाले भी है और उन पर सब भरोसा रखने वाले भी वैसे ही हो जाएंगे हे इस्राइल के घराने यहोवा को धन्य कहो यहोवा जो यरूशलेम में वास करता है उसे सियान में धन्य कहा जावे या किस तूती करो भजन 136 कुलपद 26 यहोवा का धन्यवाद करो क्योंकि वैभला है और उसकी करुणा सदा की है जो इश्वरों का परमेश्वर है उसका धन्यवाद करो उसकी करुणा सदा की है जो प्रभूओं का प्रभू है उसका धन्यवाद करो उसकी करुणा सदा की है उसको छोड़कर कोई बड़े-बड़े आश्चरे करम नहीं करता उसकी करुणा सदा की है उसने अपनी बुद्धी से आकाश बनाया उसकी करुणा सदा की है उसने प्रिथ्वी को जल के उपर फैलाया है उसकी करुना सदा की है उसने बड़ी बड़ी जोतियां बनाई उसकी करुना सदा की है दिन पर प्रभुता करने के लिए सूरे को बनाया उसकी करुना सदा की है और रात पर प्रभुता करने के लिए चंद्रमा और तारागंड को बनाया उसकी करुना सदा की है उसने मिस्रियों के पहलोटों को मारा उसकी करुना सदा की है और उनके बीच से इस्राइलियों को निकाला उसकी करुना सदा की है बलवन्थात और बड़ाई हुई भुजा से निकाल लाया उसकी करुणा सदा की है उसने लाल समंदर को खंड खंड कर दिया उसकी करुणा सदा की है और इसराइल को उसके बीच से पार कर दिया उसकी करुणा सदा की है और फिरॉन को सेना समेत लाल समंदर में डाल दिया उसकी करुणा सदा की है वे अपनी प्रजा को जंगल में ले उसकी करुणा सदा की है उसने बड़े बड़े राजा मारे उसकी करुणा सदा की है उसने प्रतापी राजाओं को भी मारा उसकी करुणा सदा की है एमोरियों के राजा सिहौन को उसकी करुणा सदा की है और बाश्चान के राजा ओग को घात किया उसकी करुणा सदा की है औ अपने दास इस्राइलियों के भाग होने के लिए दे दिया उसकी करुणा सदा की है उसने हमारी दुर्दश्या में हमारी सुधी ली उसकी करुणा सदा की है और हमको द्रोहियों से चुड़ाया है उसकी करुणा सदा की है वैसा प्राणियों को आहार देता है उसकी करुणा सदा की है, स्वर्ग के परमेश्वर का धन्यवाद करो, उसकी करुणा सदा की है। सियौन को समर्ण करके रो पड़े, उसके बीच के मजनुव रिक्षों पर हमने अपनी विणाओं को टांग दिया, क्योंकि जो हमको बंदुए करके ले गए थे, उन्होंने वहां हमसे गीत गवाना चाहा, और हमारे रूलाने वालोंने हमसे आनन्स चाहकर कहा, सियौन के गीतों में से हमारे लिए कोई गीत काओ, हम यहवा के गीत को पराए देश में क्यों कर गाएं, हे यरुशलम, यदी मैं तुझे भूल जाओं, तो मेरा दाहिना हाथ जूटा हो जाए, यदी मैं तुझे समर्ण ना रखूं, यदी मैं यरुशलम को अपने सब आनन से स्रिष्ट ना जानूं, तो मेरी जीब तालू से चिपट जाए, हे यहवा, यरुशलम के दिन को एदोमियों के विरुद समर्ण कर, कि वे को कर कहते थे, ढाओ, उसको नीव से ढादो, हे भाबुल, तु जो उजरने वाली है, क्या ही धन्यवै होगा, जो तुझ से ऐसा ही वरताव करेगा, जैसा तुने हम से किया है, क्या ही धन्यवै होग जो तेरे बच्चों को पकड़ कर, चटान पर पटक देगा, भजन 138, कुलपध 8 मैं पूरे मन से तेरा धन्यवाद करूँगा, देवताओं के सामने भी मैं तेरा भजन गाओंगा, मैं तेरे पवित्र मंदिर की ओर दन्वत करूँगा, और तेरी करुणा और सच्चाई के कारण तेरे नाम का धन्यवाद करूँगा, क्योंकि तुने अपने वचन को अपन हे यहोवा प्रित्वी के सब राजा तेरा धन्यवाद करेंगे क्योंकि उन्होंने तेरे वचन सुने हैं और वे यहोवा की गीत के विशे में गाएंगे क्योंकि यहोवा की महिमा बड़ी है यद भी यहोवा महान है तो भी वे नमर मनुश्य की ओर दिश्टी करता है प्रन्तु अहंकारी को दूर ही से पहचानता है चाहे मैं संकट के बीच में रहूं तो भी तु मुझे जिलाएगा तू मेरे क्रोधित शत्रूं के विरुद हाथ बड़ाएगा और अपने दायने से मेरा उधार करेगा यहोवा मेरे लिए सब कुछ पूरा करेगा है यहोवा तेरी करुणा सदा की है तू अपने हाथों के कारें को त्याग ना दे भजन 149, कुलपद 24 ए यहोवा तू ने मुझे जांच कर जान लिया है तू मेरा उटना बैठना जानता है और मेरे विचारों को दूर ही से समझ लेता है मेरे चलने और लेटने की तू भली भांती छानबीन करता है और मेरी पूरी चारचलन का भेद जानता है हे यहोवा मेरे मूँ में ऐसी कोई बात नहीं जिसे तू पूरी रिती से ना जानता हो तू ने मुझे आगे पीछे घेर रखा है और अपना हाथ मुझे पर रखे रहता है यह ग्यान मेरे लिए बहुत कठिन है यह गंभीर और मेरी समझ से बाहर है मैं तेरे आत्मा से भाग कर किधर जाओ या तेरे सामने से किधर भागू यदि मैं आकाश पर चड़ू तो तू वहाँ है यदि मैं अपना बिच्छाना अधलोप में बिच्छाओ तो वहाँ भी तू है यदि मैं भोर की किरणों पर चड़कर समुदर के पार जा बसूँ तो वहाँ भी तू अपने हाथ से मेरी अगवाई करेगा और अपने दायने हाथ से मुझे पकड़े रहेगा यदि मैं कहूं कि अंधकार में तो मैं छिप जाओंगा और मेरे चारो और का उज्याला रात का अंधेरा हो जाएगा तो भी अंधकार तुझ से ना छिपाएगा रात तो दिन के तुल्य प्रकाश देगी क्योंकि तेरे लिए अंध्यारा और उज्याला दोनों एक समान है मेरे मन का स्वामी तो तू है तूने मुझे माता के गर्भ में रचा मैं तेरा धन्यवाद करूँगा इसलिए कि मैं भयानक और अद्भुत रिती से रचा गया हूँ तेरे काम तो आश्चरे के हैं और मैं इसे भली भांती जानता हूँ जब मैं गुप्त में बनाया जाता और पृत्वी के नीचे स्थानों में रचा जाता था तब मेरी हडियां तुझ से छिपी ना थीं तेरी आँखों ने मेरे बेडौल तत्व को देखा और मेरे सब अंग जो दिन दिन बनते जाते थे वे रचे जाने से पहले तेरी पुस्तक में लिखे हुए थे और मेरे लिए तो हे इश्वर तेरे विचार क्या ही बहुमूले हैं उनकी संख्या का जोड कैसा बड़ा है यदि मैं उनको गिनता तो वे बालू के किनकों से भी अधिक ठहरते जब मैं जाग उठता हूँ तब भी तेरे संग रहता हूँ हे इश्वर निश्चे तु दुष्ट को घात करेगा हे हत्यारो मुझ से दूर हो जाओ क्योंकि वे तेरी चर्चा चतुराई से करते हैं तेरे द्रोही तेरा नाम जूठी बात पर लेते हैं हे यहोवा क्या मैं तेरे बैरियों से बैर ना रखू और तेरी विध्यों से रूठ ना जाओं हाँ मैं उनको अपना शत्रू समझता हूँ हे इश्वर मुझे जांच कर जान ले मुझे परक्कर मेरी चिंताउं को जान ले और देख की मुझमें कोई बुरी चाल है के नहीं और अनंत के मार्ग में मेरी अगवाई कर भजन एक सो चालिस कुलपद तेरा हे यहोवा मुझको बुरे मनुश्य से बचा ले उप्त्रवी पुरुष से मेरी रक्षा कर क्योंकि उन्होंने मन में बुरी कलपनाई की है वे लगातार लड़ाईयां मचाते है उनका बोलना साप का काटना सा है उनके मुँ में नाक का सविश रहता है हे यहोवा मुझे दुष्ट के कामों से बचा ले उप्त्रवी पुरुष से मेरी रक्षा कर क्योंकि उन्होंने मेरे पैरों के उखारने की युक्ति की है गमंडियोंने मेरे लिए फंदा और पासे लगाए और पथ के किनारे जाल बिछाया है उन्होंने मेरे लिए फंदे लगा रखे है हे यहोवा मैंने तुझ से कहा है कि तू मेरा इश्वर है हे यहोवा मेरे गिडगिडाने की और कान लगा हे यहोवा प्रभू हे मेरे सामर्थी उधार करता तूने युद के दिन मेरे सिर की रक्षा की है हे यहोवा दुष्ट की इच्छा को पूरी ना होने दे उसकी बुरी युक्ती को सफल ना कर नहीं तो वे घमंट करेगा मेरे घेरने वालों के सिर पर उन्हीं का बिचारा हुआ उत्पात बढ़े उन्हीं का बिचारा हुआ उत्पात बढ़े उन्हीं का बिचारा हुआ उत्पात पड़े ये यहवा मुझे निश्चे है कि तु दीन जन का और दरिद्रों का न्याय चुकाएगा निसंदे धर्मी तेरे नाम का धन्यवाद करने पाएंगे सीधे लोग तेरे समुख वास करेंगे भजन 141 कुलपद 10 हे यहवा मैंने तुझे पुकारा है मेरे लिए फुर्ती कर जब मैं तुझको पुकारूं तब मेरी और कान लगा मेरी प्रात्ना तेरे सामने सुकन धूप और मेरे हाथ फैलाना संद्यकाल का अन्बली ठहरे हे यहोवा मेरे मुक पर पहरा बिठा मेरे होठो के द्वार की रखवाली कर मेरा मन किसी बुरी बात की और फिरने ना दे मैं अनर्थकारी पुर्षों के संग दुष्ट कामों में ना लगूं और मैं उनके स्वादिष्ट भोजन वस्तूओं में से कुछ ना खाऊं धर्मी मुझको मारे तो ये कृपा मानी जाएगी और मैं मुझे ताड़ना दे तो ये मेरे सिर पर का तेल ठहरेगा मेरा सिर उससे इंकार ना करेगा लोगों के बुरे काम करने पर भी मैं प्राथना में लवलीन रहूंगा जब उनके न्याई चत्तान के पास गिराए गए तब उन्होंने मेरे वचन सुन लिए क्योंकि वे मधुर है जैसे भूमी में हल चलने से ढेले फूपते हैं वैसे ही हमारी हड़िया अधलोग के मूँ पर चित्राई हुई है परंतु हे यहोवा प्रभू मेरी आँखे तेरी ही ओर लगी है मैं तेरे शर्णागत हूँ तू मेरे प्राण जाने ना दे मुझे उस फंदे से जो उन्होंने मेरे लिए लगाया है और अनर्थकारियों के जाल से मेरी रक्षा कर दुष्ट लोग अपने जालों में आप ही फसे और मैं बच निकलू भजन 142, कुलपद 7 मैं यहोवा की दोहाई देता मैं यहोवा से गिर गिराता हूँ मैं अपने शोख की बातें उससे खोल कर कहता मैं अपने संकट उसके आगे प्रगड करता हूँ जब मेरी आत्मा मेरे भीतर से व्याकुल हो रही थी तब तू मेरी दशा को जानता था जिस रास्ते से मैं जाने वाला था उसी में उन्होंने मेरे लिए फंदा लगाया मैंने दहनी और देखा परंतु कोई मुझे नहीं देखता है मेरे लिए शरन कहीं नहीं रही ना मुझको कोई पूछता है हे यहोवा मैंने तेरी दोहाई दी है मैंने कहा तू मेरा शरन स्थान है मेरे जीते जी तू मेरा भाग है मेरी चिलाहट को ध्यान दे कर सुन क्योंकि मेरी बड़ी दुर्दशा हो गई है जो मेरे पीछे पड़े हैं उनसे मुझे बचा ले क्योंकि वे मुझसे अधिक सामर्थी है मुझको बंदिक रह से निकाल कि मैं तेरे नाम का धन्यवाद करूँ धर्मी लोग मेरे चारो ओर आएंगे क्योंकि तू मेरा उपकार करेगा भजन 143 कुलपद 12 हे यहोवा मेरी प्रातना सुन मेरे गिर्गिडाने की और कान लगा तू जो सच्चा और धर्मी है सो मेरी सुन ले और अपने दास से मुकदमा ना चला क्योंकि कोई प्रानी तेरी दिष्टी में निर्दोश नहीं ठहर सकता शत्रू तो मेरे प्रान का गाहक हुआ है उसने मुझे चूर करके मिट्टी में मिलाया है और मुझे धेर दिन के मरे हूँ के समान अंधेरे स्थान में डाल दिया है मेरी आत्मा भीतर से व्याकुल हो रही है मेरा मन विकल है मुझे प्राचीन काल के दिन समर्ण आते हैं मैं तेरे सब अद्बुत कामों पर ध्यान करता हूँ और तेरे काम को सोचता हूँ मैं तेरी और अपने हाथ फैलाए हुए हूँ सूखी भूमी किनाई मैं तेरा प्यासा हूँ हे यहोवा फुर्ती करके मेरी सुन ले क्योंकि मेरे प्राच निकलने ही पर है जिस मार्क से मुझे चलना है वैं मुझे को बता दे क्योंकि मैं अपना मन तेरी ही ओर लगाता हूँ है यहोवा मुझे शत्रों से बचा ले मैं तेरी ही आड में आचिपा हूँ मुझको यह सिखा कि मैं तेरी इच्छा क्यों कर पूरी करूं क्योंकि मेरा परमेश्वर तु ही है तेरा भला आत्मा मुझको धर्म के मार्ग में ले चले है यहोवा मुझे अपने नाम के निमित जिला तू जो धर्मी है मुझको संकट से छुडा ले और करुणा करके मेरे शत्रों को सत्य नाश कर और मेरे सब सताने वालों का नाश कर डाग क्योंकि मैं तेरा दास हूँ भजन 144, कुलपद 15 धन्य है यहोवा जो मेरी चटान है वै मेरे हाथों को लड़ने और युद करने के लिए तैयार करता है वै मेरे लिए करुणा निधान और गड़ उचा स्थान और छुड़ाने वाला है वै मेरी ढाल और शर्म स्थान है जो मेरी प्रजा को मेरे वश में कर देता है मनुश्य तो सांस के समान है उसके दिन ढलती हुई छाया के समान है है यहोवा अपने स्वर्ख को नीचा करके उतरा पहाडों को छूट तब उनमें धुआ निकलेगा तब उनसे धुआ उठेगा बिजली कड़का कर उनको तितर बितर कर दे अपने तीर चलाकर उनको घबरा अपने हाथ उपर से बढ़ाकर मुझे महासागर से उबार अर्थात परदेशियों के वश्च से छुड़ा उनके मुझ से तो विर्थ बाते निकलती हैं और उनके दाने हाथ से धोके के काम होते हैं यह परमेश्वर मैं तेरी स्तूती का न्याग गीत काऊंगा मैं दस्तार वाली सारंगी वजाकर तेरा भजन गाउंगा तू राजाओं का उधार करता है और अपने दास दाउद को तलवार की मार से बचाता है तू मुझ को उबार और परदेशियों के वश्च से छुड़ा ले जिनके मुझ से विर्थ बाते निकलती हैं और जिनका दाहिना हाथ जब हमारे बेटे जवानी के समय पौधों की नाई बड़े हुए हो और हमारी बेटियां उन कोने वाले पत्थरों के समान हो जो मंदिर के पत्थरों की नाई बनाए जाए जब हमारे खत्ते भरे रहे और उन में भाती-भाती का अन धरा जाए और हमारी भेड़ बक्रियां हमारे मैदानों में हजारों हजार बच्चे जने जब हमारे बैल खूब लदे हुए हो जब हमें ना विग्न हो और ना हमारा कही जाना हो और ना हमारे चौकों में रोना पीटना हो तो इस दशा में जो राज्य हो वे क्या ही धन्य होगा जिस राज्य का परमेश्वर यहोवा है वे क्या ही धन्य है भजन 145 कुलपद 21 हे मेरे परमेश्वर हे राजा मैं तुझे सराहूंगा और तेरे नाम को सदा सर्वदा धन्य कहता रहूंगा प्रति दिन मैं तुझको धन्य कहा करूंगा और तेरे नाम की स्तूति सदा सर्वदा करता रहूंगा यहोवा महान और अती स्तूति के योगे है और उसकी बड़ाई अगम है तेरे कामों की प्रशंसा और तेरे प्राकर्म की कामों का वर्णन पीडी-पीडी होता चला जाएगा मैं तेरे एश्वरे की महिमा के प्रताप पर और तेरे भांती-भांती के आश्चरे कर्मों पर ध्यान करूँगा लोग तेरे भ्यानक कामों की शक्ति की चर्चा करेंगे और मैं तेरे बड़े-बड़े कामों का वर्णन करूंगा लोग तेरी बड़ी भलाई का समर्ण करके उसकी चर्चा करेंगे और तेरे धर्म का जैजेकार करेंगे यहोवा अनुग्रैकारी और द्यालू विलंब से कोब करने वाला और अती करुणा मैं है यहोवा सबों के लिए भला है और उसकी दया उसकी सारी स्रिष्टी पर है ही यहोवा तेरी सारी स्विष्टी तेरा धन्यवाद करेगी और तेरे भक्त लोग तुझे धन्य कहा करेंगे वे तेरे राज्य की महिमा की चर्चा करेंगे और तेरे प्राकरम के विश्य में बाते करेंगे कि वे आदमियों पर तेरे प्राकर्म के काम और तेरे राज्य कर प्रताप की महिमा रगट करे तेरा राज्य युग युग का और तेरी प्रभुता सब पीडियों तक बनी रहेगी यहोवा सब गिरते हुऊं को संभालता है और सब जुके हुऊं को सीधा खड़ा करता है सभों की आखे तेरी ओर लगी रहती है और तू उनको आहार समय पर देता है तू अपनी मुठी खोलकर सब प्राणियों को आहार से त्रिप्त करता है यहोवा अपनी सब गती में धर्मी और अपने सब कामों में करुणा मैं है जितने यहोवा को पुकारते हैं और थात जितने उसको सच्चाई से पुकारते हैं उन सबों के वे निकट रहता है वे अपने डर्वईयों की इच्छा पूरी करता है और उनकी दोहाई सुनकर उनका उध्धार करता है यहोवा अपने सब प्रेमियों की तो रक्षा करता प्रंतु सब दुष्टों को सत्यनाश करता है मैं यहोवा की स्तूति करूंगा और सारे प्राणी उसके पवित्र नाम को सदा सर्वदा धन्या कहते रहें भजन 146, कुलपद 10 वे भी मिट्टी में मिल जाएगा, उसी दिन उसकी सब कलपनाई नाश हो जाएगी, क्या ही धन्य है वे, जिसका सहायक याकूब का ईश्वर है, और जिसका भरोसा अपने परमेश्वर यहोवा पर है, वे आकाश और प्रित्वी और समुंद्र, और उन में जो कुछ है, सब का करता है, और वे अपना वचन सदा के लिए पूरा करता रहेगा, वे पिसे हुऊं का न्याय चुकाता है, और भूखों को रोटी देता है, यहोवा बंधों को चुडाता है, यहोवा अंधों को आँखे देता है, यहोवा जुके हुऊं को सीधा कड़ा करता है, यहोवा धर सदा के लिए तेरा परमेश्वर पीड़ी पीड़ी राज्य करता रहेगा यह की स्थूति करूँ भजन 147 कुलपध 20 यह की स्थूति करूँ क्योंकि अपने परमेश्वर का भजन गाना अच्छा है क्योंकि वे मनभाबना है उसकी स्थूति करनी मनभाबनी है यहोवा यरुशलम को बसा रहा है वे निकाले हुए इस्रैलियों को इकठा कर रहा है वे खेदित मनवालों को जंगा करता है और उनके शोग पर मरहम पट्टी बानता है वे तारों को गिनता और उन में से एक-एक का नाम रखता है हमारा प्रभु महान और अतिसा मरती है उसकी बुधिय अप्रमपार है यहुवा नम्र लोगों को संभालता है और दुष्टों को भूमी पर गिरा देता है धन्यवाद करते हुए यहुवा का गीत गाओ वीना बजाते हुए हमारे परमेश्वर का भजन गाओ वे आकाश को मेगों से चा देता है और पृत्वी के लिए मेग की तैयारी करता है और पहाडों पर घास उगाता है वे पश्वों को और कोवों के बच्चों को जो पुकारते हैं आहार देता है ना तो वे घोडे के बल को चाहता है और ना पुरुष के पैरों से प्रसन होता है यहुवा अपने डर्वईयों ही से प्रसन होता है अर्थात उन से जो उसकी करुणा की आशा लगाए रहते हैं हे यरुशलम यहोवा की प्रशंसा कर हे सियान अपने परमेश्वर की स्तूती कर क्योंकि उसने तेरे फाटकों के खंबों को द्रड किया है और तेरे लड़के वालों को आशीश दी है वे तेरे सिवानों में शान्ती देता है और तुझको उत्तम से उत्तम गेहूं से त्रिप्त करता है वे प्रिथ्वी पर अपनी आग्या का प्रचार करता है उसका वचन अतिवेक से दौडता है वे उन के समान हिम को गिराता है और राख की नाई पाला भी खेरता है वे बर्फ के टुकडे गिराता है उसकी की हुई ठंड को कौन से सकता है वे आग्या देकर उन्हें गलाता है वे वायू बहाता है तब जल बहने लगता है वे याकूब को अपना वचन और इस्राइल को अपनी विधिया और नियम बताता है किसी और जाती से उसने ऐसा वर्ताव नहीं किया और उसके नियमों को औरोंने नहीं जाना या किस तूती करूँ भजन 148 कुलपद या किस तूती करो यहोवा किस तूती स्वर्ग में से करो उसकी स्थूती उंचे स्थानों में करो हे उसके सब दूतों उसकी स्थूती करो हे उसकी सब सेना उसकी स्थूती कर हे सूरे और चंद्रमा उसकी स्थूती करो हे सब जोती में तारगंड उसकी स्तूती करो हे सबसे उंचे आकाश और हे आकाश के उपर वाले जल तुम दोनों उसकी स्तूती करो वे यहवा के नाम की स्तूती करे क्योंकि उसी ने आग्या दी और वे सिर्जे गए और उसने उनको सदा सर्दा के लिए स्थेर किया है और ऐसी विधी ठहराई है जो टलने की नहीं पृत्वी में से यहोवा की स्थूती करो हे मगर मच्छो और गहरे सागर हे अगनी और ओलो हे हिम और गोहरे हे उसका वचन मानने वाली प्रचंड वैयार हे पहाडो और सब तीलो हे फल्दाई व्रिक्षो और सब देवदारो हे वनपश्यो और सब घरेलो पश्यो हे रेंगने वाले जन्तू और हे पक्ष्यो हे पृत्वी के राजाओ और राज्य राज्य के सब लोगो हे हाकिमो और पृत्वी के सब ने आयो हे जवानों और कुमारियों हे पुर्णियों और बालको यहोवा के नाम की स्तूति करो क्योंकि केवल उसी का नाम महान है उसका एश्वर्य पृत्वी और आकाश के उपर है और उसने अपनी प्रजा के लिए एक सींग उंजा किया है यह उसके सब भक्तों के लिए अर्थात इस्राइलियों के लिए और उसके समीप रहने वाली प्रजा के लिए स्तूति करने का विशे है या कि स्तूति करो भजन 149 कुलपद 9 या कि स्तूति करो यहोवा के लिए नया गीत काओ भक्तों की सभा में उसकी स्तूति करो इस्राइल अपने करता के कारण आनन्दित हो सियौन के निवासी अपने प्रजा के कारण मगन हो वे नाचते हुए उसके नाम की स्तूति करें और डफ और वीना बजाते हुए उसका भजन गाए क्योंकि यहोवा अपनी प्रजा से प्रसन रहता है वे नम्र लोगों का उध्धार करके उन्हें शुभायमान करेगा भक्त लोग महिमा के कारण प्रफुलित हो और अपने बिछोने पर भी पड़े पड़े जैजेकार करें उनके कंठ से इश्वर की प्रशंसा हो और उनके हाथों में दो धारी तलवारे रहें कि वे अन्यजातियों से पल्टा ले सकें और राजयराजय के लोगों को ताड़ना दें और उनके राजाओं को सांकलों से और उनके प्रतिष्टित पुर्शों को लोहे की बेडियों से जकड रखें और उनको ठेराया हुआ दंड दें उसके सब भक्तों की ऐसी ही प्रतिष्ठा होगी या किस तूती करो भजन 150, कुलपद 6 या किस तूती करो इश्वर के पवित्र स्थान में उसकी स्थूती करो उसकी सामर्च से भरे हुए आकाश मंडल में उसी की स्थूती करो उसके प्राक्रम के कामों के कारण उसकी स्थूती करो उसकी अत्यंत बढ़ाई के अनुसार उसकी स्थूती करो नसिंगा फूंगते हुए उसकी स्तूती करो सारंगी और वीना बजाते हुए उसकी स्तूती करो डफ बजाते और नाचते हुए उसकी स्तूती करो तारवाले बाजे और बासुरी बजाते हुए उसकी स्तूती करो उंचे शब्द वाली जांज बजाते हुए उसकी स्तूती करो आनन के महा शब्द वाली जांज बजाते हुए उसकी स्तूती करो जितने प्राणी है सब के सब या किस्तूती करें या किस्तूती करो